जय माता दी। Hi guys, good afternoon everyone, क्या हालचाल, कैसे हैं आप लोग? We are live. Audio video अगर क्लियर है तो एक बार प्लीज चैट पर आ जाइए, चैट पर बताइए ऑडियो वीडियो क्लियर है कि नहीं। आज हम मैराथन सेशन शुरू कर रहे हैं Ind AS 103 110 business combination consolidation, और उसके साथ साथ एक छोटा सा Ind AS होता है Ind AS 27 separate financial statements में हमेशा उसको पहले करवाता हूं। ये चीज करने से पहले 10 से 15 मिनट लगेगा, हम उसको भी करेंगे साथ में, और सबसे पहले हम उसी के से ही स्टार्ट करेंगे। तो हमारे अभी इस पर्टिकुलर सेशन में हमारे तीन स्टेटमेंट, तीन चीजें होने वाली हैं, तीन चीजें हमारे होने वाली हैं। पहला है फाइनेंशियल, ये आपका सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, दूसरा है आपका Ind AS 103 business combination, और तीसरा है आपका Ind AS 110 consolidated financial statements. ठीक है, तो शुरू करेंगे अपन Ind AS 27 separate financial statement से। गाइस एक छोटा सा DISCLAIMER देना चाहता हूं ये सेशन स्टार्ट करने से पहले। मेरे माउथ में थोड़ा सा अल्सर है, हल्का सा रिलीफ मिला है कल रात से, इसीलिए मैंने आज का सेशन थोड़ा सा लेट रखा। बट बीच बीच में हो सकता है मुझे थोड़ा सा ब्रेक बीच बीच में थोड़ा ज़्यादा लेना पड़े, मतलब ब्रेक ज़्यादा लेना पड़े, मतलब बस पानी पीने का ब्रेक, बार बार मुझे थोड़ा सा पॉज करना पड़ेगा अपने आप को, क्योंकि थोड़ा माउथ अल्सर है तो मुझे हल्का सा पेन हो रहा है एक्चुअली। चलिए शुरू करते हैं Ind AS 27 separate financial statements. Ind AS 27 किस एंटिटी के लिए एप्लीकेबल होता है? अगर आप होल्डिंग कंपनी हो, आप पेरेंट कंपनी हो, आप इन्वेस्टर हो जिसका इन्वेस्टमेंट ज्वाइंट वेंचर में है, आपका इन्वेस्टर हो जिसका इन्वेस्टमेंट एसोसिएट में है, होल्डिंग कंपनी हो जिसका इन्वेस्टमेंट सब्सिडरी में है, उन कंपनीज के ऊपर Ind AS 27 applicable होता है। और ये कंपनीज जो होती हैं ये अपने इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी को, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट को, इन्वेस्टमेंट इन ज्वाइंट वेंचर को अपने सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कैसे दिखाएंगी, उसके लिए हम ये Ind AS पढ़ते हैं। सबसे पहले तो ये बताता है कि हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, एक होते हैं consolidated financial statements. Consolidated financial statements तब बनाए जाते हैं जब हमारे पास कोई सब्सिडरी है, तो हम कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बना रहे हैं, ठीक है। और उन्हीं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में हम अपने इन्वेस्टमेंट इन ज्वाइंट वेंचर और एसोसिएट को इक्विटी मेथड पे दिखाते हैं। बट अगर हमारे पास सब्सिडरी नहीं है तो क्या हम कंसोलिडेशन नहीं करेंगे? ऑफकोर्स हम कंसोलिडेशन नहीं करेंगे। अगर हमारे पास इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी नहीं है तो कंसोलिडेशन तो नहीं करेंगे, बट हमारे पास इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट है, ज्वाइंट वेंचर है, तो उसको हम इक्विटी मेथड में कैसे दिखाएंगे, क्योंकि हम तो कंसोलिडेशन कर नहीं रहे। तो स्पेशली हमें एक अलग से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने पड़ेंगे which will be other than separate financial statements, जिसमें हम अपने इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट्स और इन्वेस्टमेंट इन ज्वाइंट वेंचर को इक्विटी मेथड पे दिखाएंगे।
तो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अलावा या फिर वो वाले फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जिसमें हम सब्सिडरी का तो कंसोलिडेशन नहीं कर रहे हैं पर इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट और ज्वाइंट वेंचर को इक्विटी मेथड पे दिखा रहे हैं, उन दोनों फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अलावा जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनता है वो होता है separate financial statements. Separate financial statements के अंदर हम अपने investment in associate, joint venture और इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी को आइदर कॉस्ट मेथड पे दिखा सकते हैं, कॉस्ट मॉडल पे दिखा सकते हैं, या फिर हम एज पर Ind AS 109 मतलब फेयर वैल्यू पे दिखा सकते हैं। चाहे हम fair value through profit and loss करें, चाहे हम फेयर वैल्यू थ्रू ओसीआई करें, कुल मिला के हम अपने investment in subsidiary, joint venture, associate को आइदर कॉस्ट मॉडल पे दिखाते हैं या फिर फेयर वैल्यू मॉडल पे दिखाते हैं। ठीक है, अगर फेयर वैल्यू मॉडल पे दिखाएंगे तो हम हमेशा हर बैलेंस शीट डेट पर fair value gain, fair value loss book करेंगे। अब ये हमारी चॉइस है, ये इन्वेस्टर की चॉइस है कि वो Ind AS 27 में क्या करना चाहता है। ठीक है, उसके बाद ये Ind AS 27 बोलता है कि अगर आपको कोई भी इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट्स मिलती है, अगर आपको कोई भी इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट्स होती है तो उस इन्वेस्टमेंट इनकम को आप हमेशा अपने प्रॉफिट एंड लॉस में लेके जाओगे और आप उसको कब रिकॉर्ड करोगे, when the right to receive the income is establish. मतलब कुल मिला के जब डिविडेंड सामने वाला डिक्लेयर कर दे, आपकी सब्सिडरी, आपका एसोसिएट, आपका ज्वाइंट वेंचर जब आपका डिविडेंड डिक्लेयर कर दे तो वो डिविडेंड आप अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जिस दिन डिक्लेयर हुआ उस दिन आप अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में इनकम इनकम रिकॉर्ड कर सकते हो, तो इन्वेस्टर को वो इनकम मानना पड़ेगा। फिर उसके बाद हमने देखा कि जो हमें चॉइस दिया गया है, जो हमें ऑप्शन दिया गया है कि हम अपने investment in subsidiary, associate, joint venture को कॉस्ट मॉडल पे दिखा सकते हैं या फेयर वैल्यू मॉडल पे दिखा सकते हैं, तो वो कैसे दिखा सकते हैं, वो कैटेगरी वाइज हो सकता है। मतलब अगर तुम चाहते हो कॉस्ट मॉडल अप्लाई करना तो तुम्हें सब अभी तुम्हें सारे के सारे सब्सिडरीज के ऊपर, चाहे तुम्हारे पास दो सब्सिडरी है, तीन सब्सिडरी है, तुम्हें सारे के सारे सब्सिडरीज के ऊपर कॉस्ट मॉडल फॉलो करना पड़ेगा, या तुम्हें सारे के सारे सब्सिडरीज के ऊपर फेयर वैल्यू मॉडल फॉलो करना पड़ेगा। तुम्हें सारे के अब तुम ये भी कर सकते हो कि सब्सिडरीज के ऊपर कॉस्ट मॉडल और एसोसिएट के ऊपर फेयर वैल्यू मॉडल, ये भी कर सकते हो। मतलब इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरीज एक अलग कैटेगरी हो गई, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट एक अलग कैटेगरी हो गई, इन्वेस्टमेंट इन ज्वाइंट वेंचर एक अलग कैटेगरी हो गई। कैटेगरी वाइज तुम कॉस्ट मॉडल या फेयर वैल्यू मॉडल फॉलो करोगे। उसके बाद हमने देखा कि कैटेगरी क्या चेंज कर सकते हैं, आगे चल के डेफिनेटली कैटेगरी चेंज कर सकते हैं। पहले कॉस्ट मॉडल कर रहे थे, उसके बाद फेयर वैल्यू मॉडल कर सकते हैं, ये पॉसिबल है। एक ही कैटेगरी के अंदर मल्टीपल इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरीज है, अलग अलग कॉस्ट या फेयर वैल्यू नहीं हो सकता। उसके बाद हमने देखा कि अगर आपका कोई इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी है, इन्वेस्टमेंट इन ज्वाइंट वेंचर है, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट है, पर वो हेल्ड फॉर कैटेगरी में है, कौन सा है, हेल्ड फॉर सेल कैटेगरी में, अगर वो हेल्ड फॉर सेल कैटेगरी में है तो फिर ऐसे केस में क्या करोगे, तो यहां पर क्या बोल रहा है, investment accounted for at cost shall be accounted for in accordance with 105 non current asset held for sale when they are classified as held for sale. The measurement of investment accounted for in accordance with 109 is not changed. तो कुल मिला के अगर तुमने अपने इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी, एसोसिएट या ज्वाइंट वेंचर को कॉस्ट मॉडल चूज करके रखा है और वो हेल्ड फॉर सेल है, मतलब तुम उनको बेचने वाले हो, फिर तुम उसके ऊपर 105 भी लगाओगे। अब मतलब ध्यान रखना, ये बोला गया है कि अगर तुमने ऊपर में से ये वाली कैटेगरी चूज की, कॉस्ट मॉडल वाली कैटेगरी चूज की और these are held for sale, तो तुम्हें 105 भी साथ में लगाना पड़ेगा, कैरिंग अमाउंट और fair value less cost to dispose whichever is lower. पर अगर मान लो तुम फेयर वैल्यू वाली कैटेगरी चूज कर रहे हो इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट में and these investment in associate are held for sale, तो इसके ऊपर तुम 105 नहीं लगाओगे क्योंकि वो ऑलरेडी फेयर वैल्यू पर हैं। तुम 105 लगा के कुछ अच्छा काम नहीं कर रहे हो, तुम कोई एक्स्ट्रा चीज नहीं कर रहे हो। तो 105 लग सकता है अगर वो हेल्ड फॉर सेल है और उनका कैटेगरी कॉस्ट मॉडल है तो। यहां पर एग्जाम्पल मिल जाएगा, आप देख लेना। अब यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बता दूं इन्वेस्टमेंट एंटिटीज के बारे में। एक टर्म है इन्वेस्टमेंट एंटिटी या फिर वेंचर कैपिटल फंड्स। जो ये investment entities venture capital funds होती हैं, इनके रिगार्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट बातें आपको क्या-क्या ध्यान रखनी है। इनके रिगार्डिंग आपको it is always it always measure the investments at FVTPL as per Ind AS 109। जो इन्वेस्टमेंट एंटिटीज हैं, अगर इन्वेस्टमेंट एंटिटीज का कोई सब्सिडरी है, ज्वाइंट वेंचर है, एसोसिएट है, तो उनको कॉस्ट मॉडल अलाउ नहीं किया गया, इनको एफवीटीओसीआई भी अलाउ नहीं किया गया, इनको सिर्फ एफवीटीपीएल अलाउ किया गया है। मतलब तुम एक होल्डिंग कंपनी हो, तुम एक इन्वेस्टर कंपनी हो, तुम अपने सारे के सारे इन्वेस्टमेंट्स को, चाहे वो होल्डिंग हो, सब्सिडरी, चाहे वो सब्सिडरी हो, चाहे वो एसोसिएट हो, चाहे वो ज्वाइंट वेंचर हो, चाहे वो नॉर्मल इन्वेस्टमेंट हो, तुम हमेशा अपने इन्वेस्टमेंट को एफवीटीपीएल करोगे। Next, it is exempt from the preparation of consolidated financial statements. Consolidated financial statements तुम्हें बनाने की जरूरत नहीं है। If the investment entity or similar entity is having investment in subsidiary, associate, joint venture, then such investment shall be measured at FVTPL. तो इनको भी तुम FVTPL पे करोगे, मतलब Ind AS 27 के हिसाब से तुम्हें कॉस्ट मॉडल अलाउड नहीं है। ये था इन्वेस्टमेंट एंटिटी का। फिर हमने देखा कि अगर तुम अपने इन्वेस्टमेंट्स को, अगर तुम अपने इन्वेस्टमेंट्स को कॉस्ट मॉडल पे मेजर करते हो तो they are subject to impairment under Ind AS 36। पर अगर तुम उनको फेयर वैल्यू कर रहे हो तो उनका अलग से इंपेयरमेंट Ind AS 36 में नहीं होगा, क्योंकि इंपेयरमेंट टेक्निक फिर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट 109 में ही बताई गई है। तो अगर कॉस्ट मॉडल पे करते हो तो इंपेयरमेंट टेक्निक आएगी उसके ऊपर। उसके बाद अब आते हैं when the parent ceases to become the investment entity, ceases to become the investment entity और become the investment entity. मतलब तुम एक इन्वेस्टर हो, तुम पहले इन्वेस्टमेंट एंटिटी थे और तुम अपना एफवीटीपीएल करते थे अपने इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर, पर अब तुम इन्वेस्टमेंट एंटिटी खत्म हो चुके हो, अब तुम्हारा स्टेटस बदल गया, अब तुम इन्वेस्टमेंट एंटिटी नहीं हो। अब जब तुम इन्वेस्टमेंट एंटिटी नहीं हो तो तुम्हें तो चॉइस आ गया, तुम कॉस्ट मॉडल भी कर सकते हो, फेयर वैल्यू मॉडल भी कर सकते हो, और इसका जस्ट उल्टा तो क्या होगा, इसमें बताया गया है कि when the entity becomes investment entity, मतलब तुम पहले इन्वेस्टमेंट एंटिटी नहीं थे तो तुम कॉस्ट मॉडल भी करते थे, फेयर वैल्यू मॉडल भी करते थे, अब तुम इन्वेस्टमेंट एंटिटी बन गए तो क्या करना पड़ेगा, Recognize the investment as per FVTPL। अब तुम्हें सिर्फ FVTPL लगाना पड़ेगा। Any difference between carrying amount of investment and fair value of investment is gain or loss and transfer to profit and loss. ठीक है, तो मान लो तुम पहले इन्वेस्टमेंट एंटिटी नहीं थे और तुम पहले भी फेयर वैल्यू मॉडल लगाते थे, अब भी तुम फेयर वैल्यू मॉडल लगा रहे हो, बढ़िया है, बहुत अच्छी बात है, कुछ करने की जरूरत नहीं। पहले तुम कॉस्ट मॉडल लगाते थे, अब तुम्हें फेयर वैल्यू मॉडल लगाना पड़ेगा, तो तुम्हें फेयर वैल्यू के हिसाब से अपने इन्वेस्टमेंट्स को रीमेजर करना पड़ेगा, जो भी डिफरेंस आएगा वो पीएनएल में जाएगा। पहले तुम एफवीटी ओसीआई करते थे, पर अब तो तुम्हें सिर्फ एफवीटीपीएल ही करना पड़ेगा, तो तुम्हारे पास जो भी एक्यूमुलेटेड ओसीआई का बैलेंस रखा है वो तुम रिसाइकिल करके रिक्लासीफाई करके तुम पीएनएल में लेके जाओगे। उसके बाद when the entity ceases to be the investment entity, पहले तुम इन्वेस्टमेंट एंटिटी थे, अब तुम नॉर्मल एंटिटी बन गए। तो पहले तुम इन्वेस्टमेंट एंटिटी थे तो तुम क्या करते थे, फेयर वैल्यू मॉडल। अब तुम नॉन नॉन इन्वेस्टमेंट एंटिटी बन गए, तो अब भी तुम मान लो फेयर वैल्यू मॉडल ही लगाना चाहते हो, एफवीटीपीएल, तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है ना, कुछ करने की जरूरत नहीं। पर पहले तुम इन्वेस्टमेंट एंटिटी थे, तुम फेयर वैल्यू मॉडल लगा रहे थे, एफवीटीपीएल लगा रहे थे, पर अब तुम नॉन इन्वेस्टमेंट एंटिटी बन गए हो और तुम अब कॉस्ट मॉडल पे जाना चाहते हो, तो तुम कॉस्ट मॉडल पे जाना चाहते हो तो fair value on the date of change of status is taken as a deemed cost. तुम्हें कोई भी रीवैल्यूएशन करने की जरूरत नहीं है। जिस दिन तुम अपना स्टेटस चेंज कर रहे हो उस दिन जो भी कैरिंग अमाउंट है, उस दिन जो भी कैरिंग अमाउंट मतलब फेयर वैल्यू है तुम्हारे इन्वेस्टमेंट्स की, उसी को डीम्ड कॉस्ट माना जाएगा। उसको लास्ट टाइम फेयर वैल्यू करो और उसको डीम, डीम्ड कॉस्ट माना जाएगा। ठीक है, आई मेरी बात समझ में कि नहीं? ये दोनों के दोनों एग्जाम्पल्स उसी के बेसिस पर हैं, आपको समझ में आ जाएगी। ये आपको दोनों के दोनों उसी के एग्जाम्पल्स हैं। A limited was an investment entity पहले था, measuring investment in subsidiary at fair value. A ceases to be the investment entity on the date fair value of the investment was 1 lakh. Now A ceases to be the investment entity, it can it can measure the investment in X limited either cost या कंटिन्यू। अगर वो कॉस्ट करेगा तो 1 lakh will be the deemed cost, 1 lakh को डीम्ड कॉस्ट माना जाएगा। चलिए, तो और ये वाला क्वेश्चन आपके ऊपर वाले इस तरीके से है। आगे बढ़ते हैं, reorganisation of the group structure. ये पहले कभी आया नहीं है एग्जाम में, हो सकता है शायद पहले क्यों नहीं, कभी नहीं आया तो हो सकता है इसका एक छोटा सा पॉइंट एमसीक्यू में डाल दिया जाए, हो सकता है इसका पॉइंट एमसीक्यू में डाल दिया जाए। पॉइंट सिंपल सा ये है कि तुम पहले पेरेंट कंपनी थे, तुम्हारे बहुत सारी सब्सिडरीज थी, अब तुमने अपने, अपने पेरेंट कंपनी का स्टेटस छोड़ दिया, तुमने अपनी पेरेंट कंपनी का स्टेटस छोड़ दिया। मतलब पहले ऐसा था कि ए लिमिटेड, ए के अंदर तीन कंपनीज थी, बी सी डी। अब ए ने अपने शेयर्स पूरे के पूरे एक्स लिमिटेड को बेच दिए। एक्स लिमिटेड की कंपनी सब्सिडरी कंपनी हो गई ए। पहले जो थी ए थी पेरेंट, ये तो ओल्ड पेरेंट, अब ये हो गई न्यू पेरेंट, ठीक है। और ए के अंदर तो वैसे ही तीन कंपनीज हैं, बी सी डी। तो अगर ऐसा स्टेटस हो रहा है, स्ट्रक्चर में चेंज हो रहा है, जहां पर ओल्ड पेरेंट ने अपना स्टेटस खो दिया, अब न्यू पेरेंट आ गया, तो ऐसे केस में इसने अपने इन्वेस्टमेंट किसको बेचे होंगे, एक्स को बेचे होंगे। एक्स कंपनी ने इन्वेस्टमेंट खरीदे होंगे। तो एक्स कंपनी अगर इन्वेस्टमेंट खरीद रही है तो अपने इन्वेस्टमेंट को अगर वो कॉस्ट मॉडल पे मेजर कर रही है, अगर वो कॉस्ट मॉडल पे मेजर कर रही है तो कॉस्ट क्या होगी? तो आइए देखिए, A parent reorganize the structure of its group by establishing a new entity as the parent. वो नया पेरेंट खड़ा कर रही है। Cost of the investment, cost of the investment for new parent company will be the carrying amount of equity items of the old parent company. अगर ये कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रही है, एक्स लिमिटेड अपने इन्वेस्टमेंट के ऊपर अगर कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रही है तो इसके लिए कॉस्ट क्या होगी? Cost will be the equity items of this company. Cost will be the equity items, मतलब equity share capital plus other equity of this company on the date of transfer will be the cost. तो क्या बोला गया है कि will be the carrying amount of the equity items of old parent subject to the below condition. तीन कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए तो cost will be the carrying amount of equity items of old parent हो जाएगा। तीन कंडीशन क्या? पहला, new parent company must issue its equity shares as a consideration for acquiring shares of old parent.
जब न्यू कंपनी ने ओल्ड पेरेंट से उसके शेयर खरीदे तो PC must be given in the form of equity shares only. PC सिर्फ और सिर्फ इक्विटी के फॉर्म में देना पड़ेगा। दूसरा, there must be no change in the net worth of the whole group. पूरे ग्रुप के, पूरे ग्रुप के नेटवर्थ में कोई चेंज नहीं। मतलब इस ग्रुप का जो भी नेटवर्थ अगर मान लो 500 करोड़ था, तो ये इस रीस्ट्रक्चर होने के बाद इस ग्रुप का भी net worth immediately after restructuring net worth 500 crore ही होना चाहिए। और तीसरा, owners position in new group must be same as position existent in the old group. मान लो ए लिमिटेड के अंदर दो लोग थे, मिस्टर जय और मिसेस, मिसेस चा-, मिस्टर चावला, मिसेस चावला, दो लोग शेयर होल्डर थे। सेम टू सेम ये दो लोग शेयर होल्डर एक्स लिमिटेड में चले जाने चाहिए, उसी प्रपोर्शन में कोई भी नया नहीं आना चाहिए। तो अगर ये तीनों की तीनों कंडीशन फुलफिल हो जाती हैं तो ऐसे केस में जो न्यू पेरेंट कंपनी है उसने जो इन्वेस्टमेंट किया है, अ, ओल्ड पेरेंट में, ऐसे केस में अगर वो कॉस्ट मॉडल फॉलो करती है तो cost will be the carrying amount of equity items of old parent company. ये फंडा है आपका, अ, रीस्ट्रक्चरिंग का। That's all for this. Ind AS 27 आपका खत्म हो गया। अब चलते हैं अपन Ind AS 103 एंड 110 पे। मुझे बताइए यहां पर आपको कोई डाउट है क्या? मुझे बताइए आपको यहां पर कोई डाउट है क्या? अब आगे बढ़ते हैं, Ind AS 103 एंड 110। नोट्स वगैरह बेटा सारे के सारे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। नोट्स के लिए आप बिल्कुल टेंशन मत लेना। ये जितने भी मैं नोट्स रेफर कर रहा हूँ या फिर जो भी मैं मास्टर क्वेश्चंस रेफर करूंगा अभी बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन के, वो सारे के सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन से, आप देख लेना, ठीक है। आइए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, 103 और 110। अब 103 बिजनेस कॉम्बिनेशन है, 110 कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है। ये दोनों के दोनों कहीं ना कहीं एक साथ पढ़े जाते हैं और इनको एक साथ समझा जाता है। जो कंसोलिडेशन का प्रोसेस होता है वो 110 में जाता है और 103 के अंदर डेट ऑफ एक्विजिशन पर क्या अकाउंटिंग फॉलो होनी चाहिए, गुडविल कैपिटल रिजर्व कैसे निकलना चाहिए और भी अदर आइटम्स होते हैं वो 103 में फॉलो होते हैं। अभी हम जो चीजें पढ़ रहे हैं वो मिला के पढ़ रहे हैं ताकि हमारा एक साथ ये सब चीजें कवर हो जाए। सबसे पहले अगर 103 की बात करें तो 103 टॉक अबाउट कि भाई आइडेंटिफाइबल असेट्स जो भी हम, अ, टेक ओवर करेंगे, एक्विजिशन करेंगे, उनके असेट्स को रिक्वायर, उनके आइडेंटिफाइबल असेट्स को जब लेके आएंगे तो उनको मेजर कैसे करेंगे और रिकॉर्ड कैसे करेंगे, लायबिलिटीज को जब एक्वायर करके लाएंगे तो उसको मेजर और रिकॉर्ड कैसे करेंगे।
और जो नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट है उसको मेजर कैसे करेंगे और रिकॉर्ड कैसे करेंगे। उसके बाद गुडविल के मेजरमेंट और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज के मेजरमेंट पर बात करता है और रिकॉर्ड पर बात करता है, और कौन कौन से इंपॉर्टेंट डिस्क्लोजर देने चाहिए उस पर बात करता है। ये हो गया आपका बेसिक सा स्कोप जो भी 103 में कवर होता है। अब कुल मिला के 103 की अगर बात करें बिजनेस कॉम्बिनेशन की, तो बिजनेस कॉम्बिनेशन का मतलब होता है यहां पर आप बिजनेस एक्विजिशंस कर रहे हो। बिजनेस एक्विजिशंस आपके दो टाइप के होते हैं। एक, आप किसी कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्ट कर लो, मतलब सब्सिडरी कंपनी बना लो, ठीक है, वो कंपनी चलती रहेगी। दूसरा होता है कि आप सामने वाली कंपनी को फिजिकली टेक ओवर कर दो और सामने वाली कंपनी लिक्विडेट हो जाएगी, ठीक है। तो बिजनेस एक्विजिशन किसी भी टाइप से हो सकता है, वो सारे के सारे बिजनेस एक्विजिशन 103 में कवर होते हैं। यहां पर word holding subsidiary word use नहीं किया जाता 103 में, यहां पर वर्ड यूज किया जाता है एक्विजिशंस। और जो खरीदने वाली कंपनी होती है उसको बोलते हैं एक्वायरर, और जिस कंपनी को हम खरीद रहे हैं उसको बोलते हैं एक्वायरी। अब यहां पर 103 की अकाउंटिंग अगर करनी है तो अकाउंटिंग का जो मेथड बताया गया है वो मेथड का नाम है एक्विजिशन मेथड। और 103 बोलता है जो एक्वायरर होता है, एक्वायरर को ये चार स्टेप फॉलो करनी पड़ती है एक्विजिशन मेथड में। 103 कहता है कि आपको चार स्टेप फॉलो करनी पड़ेंगी। सबसे पहले सबसे पहले एक्विजिशन मेथड बोलता है identify the acquirer. Identify the acquirer मतलब सबसे पहले आपको देखना है कि एक्वायरर कौन है। भाई सिंपल सी बात है, एक्वायरर वो पार्टी है जिसने कंट्रोल ऑब्टेन किया है, जिसको ultimate control decision making rights मिले हैं अदर कंपनी के, अदर कंपनी के बिजनेस को चलाने के डिसीजन मेकिंग राइट्स मिले हैं। तो कंट्रोल जिसको मिला है, कंट्रोल आइडेंटिफाई करने के लिए आप पोटेंशियल वोटिंग राइट्स को भी कंसीडर कर सकते हो। पोटेंशियल वोटिंग राइट्स मतलब अगर मान लीजिए आपने सिर्फ इक्विटी इन्वेस्टमेंट किया है तो वो तो ऑर्डिनरी शेयर्स में इन्वेस्ट किया है, पर आपने इक्विटी शेयर्स के साथ साथ अगर आपने डिबेंचर्स में, कन्वर्टेबल डिबेंचर्स में, ईसॉप्स में अगर आपका उसमें भी इन्वेस्टमेंट है तो उसको भी कंसीडर कर सकते हैं, पोटेंशियल वोटिंग राइट उसको बोलते हैं, और वो कंट्रोल निकालने के लिए अपन कंसीडर कर सकते हैं। उसके बाद वो बोलता है उसके बाद बोलता है सेकंड स्टेप बोलता है, पहला हो गया आपका identify the acquirer, second step बोलता है कि आपको एक्विजिशन डेट फाइंड आउट करनी है, DOA, डेट ऑफ एक्विजिशन, मतलब आपको कंट्रोल किस दिन मिला, आपको कंट्रोल किस दिन मिला, यहां पर आपको ये फाइंड आउट करना पड़ेगा, बिकॉज आपको ये डेट फाइंड आउट इसलिए करनी पड़ती है क्योंकि उसी डेट पर आपको गुडविल निकालना होता है, गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज निकालना होता है, उसी दिन पर आपको आइडेंटिफाइबल नेट असेट्स को मेजर करना होता है, उसी दिन पर आपको एनसीआई मेजर करना होता है। मतलब जब आप फर्स्ट टाइम गुडविल निकालते हो, जब आप फर्स्ट टाइम एनसीआई निकालते हो, नेट असेट्स निकालते हो, वो आपको डेट ऑफ एक्विजिशन पर निकालना होता है। डेट ऑफ एक्विजिशन के बारे में एक और बात इंपॉर्टेंट बोली गई है कि अगर आप किसी कंपनी को टेक ओवर कर रहे हो और टेक ओवर करने के बाद आपके कुछ रेगुलेटरी अप्रूवल्स आपको लेने पड़ेंगे, किसी रेगुलेटिंग अथॉरिटी से आपको कुछ अप्रूवल्स लेने पड़ेंगे कि ये टेक ओवर आपका वैलिड है कि नहीं, और वो अगर रेगुलेटरी अप्रूवल जरूरी है, नेसेसरी है आगे बढ़ने के लिए, बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, बिजनेस कंटिन्यू करने के लिए, तो जब तक आपको रेगुलेटरी अप्रूवल ना मिल जाए तब तक आप डेट ऑफ एक्विजिशन नहीं मानोगे कुछ भी। मतलब ऐसे केस में date of acquisition will be the date of obtaining approval, date of obtaining approval. अगर वो अप्रूवल लेना मैंडेटरी है तो उसके बिना अगर आगे नहीं बढ़ सकते तो date of obtaining approval will be the date of acquisition.
अगर आप ये एग्जांपल देखोगे तो इस एग्जांपल में उन्होंने अलग अलग डेट्स दिए हैं कि भाई date of share holder agreement कब हुआ, उसके बाद शेयर होल्डर एग्रीमेंट में अपॉइंटेड डेट क्या थी, ऑब्टेनिंग कंट्रोल क्या था, पीसी कब दिया, ट्रांसफर कब किए गए शेयर। तो आपको यहां पर देखना है ऑब्टेनिंग कंट्रोल जिस दिन हुआ, भले आपने पीसी बाद में दिया, भले आपके पास शेयर बाद में आए, भले आपने एग्रीमेंट पहले कर दिया, पर आपको कंट्रोल जिस दिन मिला उस दिन को बोलोगे आप डेट ऑफ एक्विजिशन। तो फर्स्ट स्टेप हो गई आपको आइडेंटिफाई एक्वायरर, सेकंड स्टेप हो गई आपकी determine the date of acquisition, और तीसरी आपकी स्टेप्स होती है, स्टेप होती है recognise and measure the assets, liabilities and NCI. आपको रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा डेट ऑफ एक्विजिशन पर असेट जो आपने एक्वायर किए, लायबिलिटी एक्वायर किए और आपको एनसीआई। आगे कैसे अपन इसको मेजर करते हैं अपन आगे इसको डिस्कस करेंगे। उसके बाद अपन बात करते हैं recognising and measuring the goodwill और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज। आपको ये सब आइडेंटिफाई हो गया तो अब आपको गुडविल और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज निकालना होता है। तो एक्विजिशन मेथड की होती है चार स्टेप्स। आगे बढ़ते हैं। अभी तक मैंने आपको जितना समझाया है कुल मिला के उसकी मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि डेट ऑफ एक्विजिशन पर हमें चार चीजें चाहिए होती हैं। डेट ऑफ एक्विजिशन पर चार चीजें चाहिए होती है। एक चाहिए होता है हमें पीसी, पीसी मतलब इन्वेस्टमेंट, कितना हमने इन्वेस्ट किया उस कंपनी को एक्वायर करने के लिए। अब या तो मैंने उसके शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया या तो मैंने उसको फिजिकली टेक ओवर कर लिया और उसको मैंने पेमेंट किया। तो मैंने जितना भी पीसी अमाउंट पे किया तो वो हो गया मेरा इन्वेस्टमेंट। अब कभी कभार क्या होगा कि अगर वो आपको होल्डिंग कंपनी का, अगर वो आपको इन्वेस्टर का, अगर वो आपको इन्वेस्टर का बैलेंस शीट दे रहा है और बैलेंस शीट में आपको बता रहा है कि इन्वेस्टमेंट अकाउंट इतना इतना है, इन्वेस्टमेंट वगैरह, तो ये हो गया आपका इन्वेस्टमेंट। तो जब आप एक्विजिशन अकाउंटिंग करोगे बिजनेस कॉम्बिनेशन में, जब आप उसके नेट असेट्स लेके आओगे, सब्सिडरी कंपनी के नेट असेट्स लेके आओगे, तो आप नेट असेट्स अकाउंट को डेबिट करते हो, उसके बाद आप टू एनसीआई करते हो, लायबिलिटी क्रिएट करते हो, फिर आप इन्वेस्टमेंट अकाउंट को क्या कर देते हो, यहां पर इन्वेस्टमेंट अकाउंट को आप क्रेडिट कर देते हो, टू इन्वेस्टमेंट कर देते हो। पर कभी कभार ये होता है कि मान लो आपके बैलेंस शीट में ये इन्वेस्टमेंट वगैरह नहीं दिया या फिर उन्होंने आपको कोई बैलेंस शीट दी ही नहीं है, तो कभी कभार क्या होता है, आप कभी कभार इंस्टीट्यूट के क्वेश्चंस में देखोगे कि वो टू इन्वेस्टमेंट नहीं करता है, वो टू बैंक करता है। मतलब जो भी वो पीसी पे कर रहा है वो इमीडिएटली टू बैंक कर रहा है। मतलब आप इसको आप उलझना मत, आपको बस ये बताया जाता है कि अगर पहले से ही इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिट हो रखा है तो वो क्रेडिट हो जाएगा, पर अगर पहले से ही कोई इन्वेस्टमेंट अकाउंट नहीं है और हम इमीडिएटली एंट्री कर रहे हैं तो ये वाली एंट्री हमारे कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर होगी और जो इन्वेस्टमेंट्स के लिए हम पेमेंट कर रहे हैं वो टू बैंक के फॉर्म में आएगा। टू बैंक हो सकता है, टू इक्विटी शेयर कैपिटल हो सकता है, सिक्योरिटी प्रीमियम हो सकता है, ये ओवरऑल आपका पीसी हो सकता है। तो कभी कभार आपको टू इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगा, कभी कभार आपको ऐसा देखने को मिलेगा। कुल मिला के डेट ऑफ एक्विजिशन पर हमें चार चीजें चाहिए होती हैं। पहली चीज हमें चाहिए होती है इन्वेस्टमेंट्स, दूसरी चीज हमें चाहिए होती है नेट असेट्स, तीसरी चीज हमें चाहिए होती है एनसीआई और चौथी चीज हमें चाहिए होती है गुडविल। तो एक होती है पीसी, एक होता है नेट असेट, एक होता है एनसीआई, एक होता है गुडविल और gain from bargain purchase. Date of acquisition पर हमें ये चार चीजें चाहिए होती है, ठीक है। तो जहां तक मैं बात करूं पीसी की, तो पीसी में क्या क्या आता है, पीसी के बारे में हम नीचे अपन आराम से डिस्कस करेंगे। कुल मिला के पीसी हमें चाहिए होता है ताकि आप उसको कंपेयर कर सकोगे अदर चीजों के साथ। कुल मिला के हम फॉर्मूला जो बनाते हैं गुडविल निकालने का, उसको हम बोलते हैं cost of control. Cost of control के अंदर हम बोलते हैं कि जो भी हमने पीसी दिया प्लस हमें जो एनसीआई आया डेट ऑफ एक्विजिशन पर एनसीआई आया, दोनों को मिलाकर minus hundred percent net assets on date of acquisition. Date of acquisition पर जो भी हंड्रेड परसेंट नेट असेट्स हमने एक्वायर की। इस तरीके से हम गुडविल और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज निकालते हैं। गुडविल या फिर कैपिटल रिजर्व मतलब गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज, इस तरीके से हम निकालते हैं। तो कॉस्ट ऑफ कंट्रोल मेरा बोलने का मतलब ये है कि आप डेट ऑफ एक्विजिशन पर बनाते हो और गुडविल आपका कैपिटल रिजर्व आपका डेट ऑफ एक्विजिशन पर निकलता है। अब हम इसके अगर आगे बढ़ें तो क्या नेट असेट्स हमें डेट ऑफ एक्विजिशन पर तो लगते ही लगते हैं, पर क्या डेट ऑफ एक्विजिशन के बाद अगर मान लो मैं बैलेंस शीट बना रहा हूं, मान लीजिए डेट ऑफ एक्विजिशन के बाद मैं बैलेंस शीट बना रहा हूं, मान लीजिए मेरा यहां पर ये डेट ऑफ एक्विजिशन है और ये मेरा बैलेंस शीट है, मुझे यहां पर कंसोलिडेशन करना है। तो भाई डेट ऑफ एक्विजिशन पर तो मैंने नेट असेट्स निकाल लिए, डेट ऑफ एक्विजिशन पर तो मैंने एनसीआई निकाल लिया, पर मैंने बैलेंस शीट के दिन पर क्या मैं सेम नेट असेट्स और एनसीआई लिखूंगा? नहीं। तो कहने का मतलब यहां पर मैं वापस से नेट असेट्स निकालूंगा, यहां पर मैं वापस से एनसीआई निकालूंगा। कहने का मतलब नेट असेट्स और एनसीआई ऐसी चीज है जो डेट ऑफ एक्विजिशन पर तो निकली निकली है गुडविल कैपिटल रिजर्व करने के लिए, पर कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट के दिन वही नेट असेट्स आपकी चेंज हो जाएगी और वही एनसीआई भी चेंज हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये कि नेट असेट्स और डेट ऑफ नेट असेट्स और एनसीआई आपके दो अलग अलग डेट पर निकलते हैं। नेट असेट्स आपका डीओए पर निकलता है और कंसोलिडेशन डेट पर निकलता है, एनसीआई भी आपका डीओए पर निकलता है और कंसोलिडेट डेट पर निकलता है। जहां तक हम बात करें नेट असेट्स की, जहां तक हम बात करें नेट असेट्स की, तो नेट असेट्स के केस में इक्विटी शेयर कैपिटल आता है, नेट असेट्स के केस में बैलेंस ऑफ अदर इक्विटी आता है। नेट असेट्स हम कैसे निकालते हैं? Equity capital plus other equity. Mostly net asset निकालने के दो तरीके होते हैं, एक होता है असेट माइनस लायबिलिटी, जो कि आपको बहुत कम या आ, काम आएगा क्वेश्चंस में, इक्का दुक्का क्वेश्चन में है ऐसा, पर मैक्सिमम क्वेश्चन में आपको काम आएगा equity capital plus reserves and surplus of subsidiary company on the date of acquisition. तो इसी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं आपको बोलूं कि अगर मान लीजिए मेरा डेट ऑफ एक्विजिशन बिगिनिंग का है, फर्स्ट अप्रैल का है, और फर्स्ट अप्रैल को मुझे चाहिए सब्सिडरी कंपनी का equity share capital, subsidiary company का मुझे उसका इक्विटी कैपिटल चाहिए और सब्सिडरी कंपनी के मुझे यहां रिजर्व्स एंड सरप्लस चाहिए, ये बन जाएगा मेरा नेट असेट्स। आई बात समझ में कि नहीं? इस नेट असेट्स में ऑफकोर्स बहुत सारी चीजें होंगी ताकि मैं इसको फेयर वैल्यू पे लेके आ सकूं, बट मेरा ये कहना है कि फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल मेरा डेट ऑफ एक्विजिशन है मिड का, मेरा डेट ऑफ एक्विजिशन है मिड का फर्स्ट अक्टूबर का, तो इसका मतलब क्या लगेगा मुझे थर्टी फर्स्ट मार्च का नहीं, मुझे फर्स्ट अप्रैल का नहीं, मुझे फर्स्ट अक्टूबर का नेट असेट चाहिए होगा। फर्स्ट अक्टूबर का नेट असेट चाहने के लिए मुझे क्या करना चाहिए? फर्स्ट असेट्स का नेट ऑफ नेट असेट्स निकालने के लिए मुझे इक्विटी शेयर कैपिटल लेना पड़ेगा। मान लीजिए यहां पर मुझे रिजर्व एंड सरप्लस दिए हुए हैं दस लाख, मुझे रिजर्व एंड सरप्लस ओपनिंग में दिए हुए हैं तीन लाख, तो तीन लाख और दस लाख बीच का डिफरेंस कितना आ गया? सेवन लाख। मुझे दिख रहा है कि साल भर में मेरा प्रॉफिट कितना कमाया गया है, सेवन लाख रुपीस का कमाया गया है। मेरे को रिजर्व एंड सरप्लस यहां पर चाहिए, यहां पर मेरा रिजर्व एंड सरप्लस कितना मुझे मिलेगा, उसके लिए मैं अपने प्रॉफिट का टाइम एडजस्टमेंट करूंगा। मैं ये देखूंगा कि थ्री लाख का प्रॉफिट तो मेरा बिफोर डेट ऑफ एक्विजिशन का है, उसमें अगर मैं सिक्स मंथ्स का प्रॉफिट जोड़ दूं तो मेरा रिजर्व एंड सरप्लस कितना आता है। तो उसके लिए हम अलग से एक वर्किंग करते हैं जिसको हम वर्किंग को बोलते हैं statement of changes in net assets, या कुछ लोग इसको बोलते हैं एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट। हम बेसिकली प्रॉफिट को इस पोजीशन पर लेके आएंगे तब हमें जाके अपना नेट असेट्स इस डेट पर मिलेगा। आई होप आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी। मैंने अपनी क्लास में उसको वर्ड यूज किया है statement of changes in net assets, मतलब नेट असेट्स मुझे इस दिन चाहिए। कभी कभार आप इसको एओपी के फॉर्म में भी बोलते हो, ठीक है। चलिए मुझे कमेंट करके बताइए आपको समझ में आ रहा है कि नहीं। तो नेट असेट्स आपको मिल गया, नेट असेट्स आपको इस तरीके से मिल गया। एनसीआई की बात करें तो एनसीआई दो तरीके से निकलता है, एनसीआई फेयर वैल्यू पे निकलता है, NCI proportion of net assets पे निकलता है। मैं नीचे आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे निकलेगा। अभी मैंने आपको इसका फॉर्मूला भी बता दिया कि कॉस्ट ऑफ कंट्रोल को फॉर्मूला निकालने के लिए PC plus NCI minus hundred percent net assets करते हैं, ठीक है। गाइस यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा कि डेट ऑफ एक्विजिशन पर हमें ये चार चीजें क्यों चाहिए होती हैं। अब अपन आगे बढ़ सकते हैं क्या? अब अपन एक एक बात को डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। अब अपन एक एक बात को डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले पीसी की बात करते हैं। तो पीसी में क्या क्या आता है? पीसी में सबसे पहले फेयर वैल्यू, पीसी हमेशा आपका फेयर वैल्यू पे आएगा। जो भी आपने असेट्स दिया है, मतलब हो सकता है आपने कैश वगैरह पे किया हो तो आपने जो कैश पे किया, उसके अलावा जो भी आपने लाइबिलिटी सामने वाले की इनकर की है, उसके बाद आपने इक्विटी शेयर आपने सामने वाले को इशू किए हैं, fair value of equity shares issued by the acquirer, fair value of deferred consideration. Deferred consideration मतलब मैं आपको पेमेंट दो साल बाद करूंगा, दो साल बाद मैं आपको टू लाख रुपीस का पेमेंट करूंगा, तो उसको मैं आज प्रेजेंट वैल्यू पे दिखाऊंगा, प्रेजेंट वैल्यू करके मैं आज उसको पीसी में जोड़ दूंगा। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दो साल बाद फाइव लाख रुपीस दूंगा, जिसकी प्रेजेंट वैल्यू आज है फोर लाख रुपीस, तो four lakh will be the PC. बाकी का जो वन लाख रुपीस हो जाएगा, one lakh rupees will be treated as the finance cost unwinding of discount next two years का। तो हर साल मैं फाइनेंस कॉस्ट का कुछ पार्ट पी एंड एल में चार्ज करूंगा और मैं उसको पीसी नहीं मानूंगा, मतलब इंटरेस्ट पार्ट को पीसी नहीं मानेंगे। इसके अलावा आता है fair value of contingent consideration. Contingent consideration का मतलब होता है कि अगर कुछ आ, कुछ कंडीशंस अगर फुलफिल हो गई फ्यूचर में तो मैं आपको एडिशनल पीसी दूंगा। ये भी आपको कभी कभार क्वेश्चन में इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालने का आपको डिस्काउंटिंग बोल दिया जाएगा, या तो आप उसको आपको इसका फेयर वैल्यू दे दिया जाएगा। अगर क्वेश्चन में आपको इसका फेयर वैल्यू नहीं दिया गया है, ना ही आपको इसका कोई डिस्काउंटिंग रेट दिया गया है, तो इसको इग्नोर कर लेना, इसको पीसी में मत लेना, ठीक है। तो कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन आपको लेना पड़ेगा। अगर आपको कुछ कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन बोला गया है कि फ्यूचर में हम पे करेंगे subject to the fulfilment of conditions, तो कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन भी आपको लेना पड़ेगा। Last but not the least, कई बार ऐसा होता है कि जो होल्डिंग कंपनी होती है, जो पेरेंट कंपनी होती है, वो सब्सिडरी कंपनी के ESOP, employee stock option plan या शेयर बेस्ड पेमेंट प्लान्स को रिप्लेस करके अपने प्लान देती है, तो उसको बोलते हैं रिप्लेसमेंट अवार्ड। जब होल्डिंग कंपनी अपने सब्सिडरी कंपनी के एम्प्लॉइज का ईसॉप रिप्लेस करती है अपने ईसॉप से, तो उसमें जो भी प्री कॉम्बिनेशन पीरियड का फेयर वैल्यू होता है वो मैं आपको सिखाऊंगा आगे चल के कि प्री कॉम्बिनेशन पीरियड का फेयर वैल्यू कितना होता है, उसको भी पीसी में लिया जाता है। तो पीसी के अंदर ये सारी चीजें आती हैं, कैश हो गया, उसके बाद आपने लाइबिलिटी इनकर किया, कोई दूसरा असेट दिया, आपने शेयर इशू किया फेयर वैल्यू पे, आपने डेफर्ड कंसिडरेशन किया, आपने कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन किया, और ईसॉप का प्री कॉम्बिनेशन पीरियड का फेयर वैल्यू, ये सारी की सारी चीजें आपके पीसी में आती हैं। अगर हम बात करें कि सर ये जो कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन है ये हर प्रकार का कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन आएगा, हर प्रकार की कंडीशन जो दी गई है उसके ऊपर जो अगर हम पे करेंगे तो आएगा नहीं। कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन में आपको ध्यान रखना है कि if contingent consideration is based on employment service then it is not a part of the PC. अगर कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन किसी एम्प्लॉयमेंट सर्विस के ऊपर बेस्ड है, जैसे मान लो मैं आपको बोल रहा हूं कि मैं आपको एडिशनल फाइव करोड़ रुपीस दूंगा अगर आपकी कंपनी के डायरेक्टर कम से कम पांच साल और कंटिन्यू करेंगे, कम से कम एक साल और कंटिन्यू करेंगे, मतलब अगर मैं एक्स्ट्रा पेमेंट कर रहा हूं based on the some employment services या तुम्हारे एम्प्लॉय को कंटिन्यू करके एडिशनल पेमेंट करूंगा फ्यूचर में, तो उसको मैं पीसी में नहीं लूंगा। अगर मुझे आगे वो पे करना भी पड़ा तो मैं उसको पी एंड एल में लेके जाऊंगा। तो कॉन्टिंजेंट कंसिडरेशन में एम्प्लॉयमेंट सर्विस वाला जो पेमेंट होगा वो नहीं आएगा। उसके बाद पीसी के अंदर स्टैम्प ड्यूटी का अगर आप कोई पेमेंट कर रहे हो, जैसे मान लो आपने सामने वाली कंपनी को टेक ओवर कर लिया फिजिकली, उसके लैंड अपने नाम पर कर रहे हो, उसके लैंड अपने नाम पे करने के लिए आपको स्टैम्प ड्यूटी रजिस्टर करनी पड़ेगी, स्टैम्प ड्यूटी पे करना पड़ेगा, तो आपने स्टैम्प ड्यूटी जो पे भी पे किया है, या फिर आप जो भी अमाउंट पे कर रहे हो आउटसाइड पार्टीज को, रेगुलेटर्स को, आउटसाइड पार्टीज को, to run the licence, to run the company, to run the business, जो भी आप पेमेंट कर रहे हो आउटसाइड पार्टीज को, वो सारे के सारे आपकी एक्विजिशन रिलेटेड कॉस्ट होती है और वो पूरी की पूरी आपकी पी एंड एल में जाती है। उसको ट्रांजेक्शन कॉस्ट बोलते हैं, एक्विजिशन रिलेटेड कॉस्ट बोलते हैं, वो पीसी का पार्ट नहीं बनती। आई होप आपको यहां तक समझ में आ गया होगा। बेटा बोलो बेटा, क्लियर हुआ कि नहीं? Sir subsidiary company held for different purpose to, तो फिर भी हमें सेम मॉडल फॉलो करना है, मतलब सेम कौन सा? तुम Ind AS 27 की बात कर रहे हो शायद, पर सेम मॉडल कौन सा फॉलो करना है मैं समझा नहीं। मतलब विनीत तुम सेम क्या सेम, वहां पर भी अगर हेल्ड फॉर डिफरेंट पर्पस है तो बेसिकली कॉस्ट मॉडल और रिवैल्यूएशन आपका फेयर वैल्यू मॉडल हो सकता है, बट आप इसमें स्पेसिफिकली क्लियर करिए कि आप पूछना क्या चाहते हो। चलिए, तो जो भी मैंने आपको अभी पीसी का बताया वो मैं आपको एक छोटा सा एक एग्जांपल के थ्रू करके देता हूं। बी लिमिटेड के वन लाख इक्विटी शेयर्स हैं, ए लिमिटेड ने seventy two thousand equity share acquire किए हैं, ठीक है, seventy two thousand equity share acquire किए हैं। बी लिमिटेड की इक्विटी शेयर की फेयर वैल्यू है थर्टी सिक्स रुपीज, फेयर वैल्यू है thirty six rupees. Consideration would be discharge in the form of cash, five lakh rupees का कैश देंगे तो फाइव लाख रुपीज का आपका कैश आ गया पीसी में। हम एक इक्विटी शेयर देंगे ए लिमिटेड का for every two shares acquired, दो शेयर के बदले हम एक इक्विटी शेयर देंगे, हमारे शेयर की वैल्यू है सिक्सटी रुपीज, तो हम कितने शेयर एक्वायर कर रहे हैं सेवेंटी टू, तो सेवेंटी टू डिवाइडेड बाय दो मतलब मल्टीप्लाई बाय एक, thirty six, thirty six multiply by sixty, मतलब ये आ गया twenty one lakh sixty thousand. हम इतना आपको शेयर्स देंगे फेयर वैल्यू पर।
इसके अलावा in addition to above A limited will pay six lakh rupees in cash. हम आपको सिक्स लाख रुपीज कैश में देंगे एक साल के बाद, टेन परसेंट का डिस्काउंटिंग, तो उसकी प्रेजेंट वैल्यू करोगे तो five lakh forty five thousand पे आ जाएगा। कुल मिला के आप इतना पीसी दोगे। आज आप अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में ये इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो एसएफएस में इतनी एंट्री पास करोगे। अगर आप अपने एसएफएस की बात करो, सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की, तो आप एंट्री पास करोगे investment account debit to cash मतलब bank, to equity share capital and security premium क्योंकि आप शेयर इशू कर रहे हो, और to deferred cash payable. Deferred cash payable के ऊपर आप हर बार अनवाइंडिंग ऑफ डिस्काउंट करते करते इसकी वैल्यू आप बढ़ाते जाओगे जब तक आप पे नहीं कर देते। ठीक है, आई मेरी बात समझ में कि नहीं? ये हो गया आपका PC, purchase consideration on the date of acquisition आपको निकालना है। आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा। ये जो आपने फाइव फोर्टी फाइव निकाला, इसका फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट आप जब बुक करोगे तो interest cost account debit to deferred cash payable आ जाएगा और आगे चल के आप इसका बाकी का पेमेंट कर दोगे, deferred cash payable account debit to bank. तो इस तरीके से आप पीसी निकालते हो। पीसी की अकाउंटिंग अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में करते हो। सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में अगर आपने इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिट कर दिया तो कंसोलिडेशन में जब आप एंट्री करोगे नेट असेट्स एक्वायर करने की, गुडविल रिकॉर्ड करने की, एनसीआई रिकॉर्ड करने की, तो आप नेट इन्वेस्टमेंट को आप क्रेडिट कर दोगे। ठीक है, आगे बात करते हैं एनसीआई की, non controlling interest. Non controlling interest मतलब जितने शेयर्स सब्सिडरी के होल्डिंग कंपनी ने अपने पास एक्वायर नहीं किए हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, मतलब जो भी सब्सिडरी के शेयर्स हैं वो होल्डिंग क्या होल्डिंग के किसी भी सब्सिडरी के पास नहीं है, उसको बोलते हैं एनसीआई। ठीक है, हमें एनसीआई को कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में निकालना पड़ता है। एनसीआई आपका नेगेटिव एनसीआई भी होता है, हमने ये डिस्कस किया है क्लासेस में और अभी मैं आपको बताऊंगा। अब एनसीआई निकालने के दो मेथड्स होते हैं, मेथड वन, मेथड टू। जो मेथड वन होता है एनसीआई निकालने का, वो बोलता है कि आप एनसीआई निकालो फेयर वैल्यू के बेसिस पर, जिसको आप फुल गुडविल मेथड बोलते हो। जब आप एनसीआई फेयर वैल्यू पर निकालते हो तो आप उसको बोलते हो फुल गुडविल मेथड, और आप जब NCI proportion of net assets method पर निकालते हो तो उसको बोलते हो पार्शियल गुडविल मेथड। तो दो, दो मेथड हो गए, full goodwill method, partial goodwill method, या फेयर वैल्यू मेथड और proportion of net asset method. जहां तक बात करें proportion of net asset method की, तो जो भी नेट असेट आपने डेट ऑफ एक्विजिशन पर निकाले हैं, जो भी नेट असेट आपने डेट ऑफ एक्विजिशन पर निकाले हैं, जैसा मैंने आपको यहां पर बताया था कि आपको डेट ऑफ एक्विजिशन पर नेट असेट चाहिए होते हैं, तो उसी के रिस्पेक्टिव प्रपोर्शन में आपका एनसीआई निकल आएगा। यहां पर जो भी आपके नेट असेट की फेयर वैल्यू आई, मल्टीप्लाई बाय एनसीआई का परसेंटेज, फॉर, फॉर एग्जांपल ट्वेंटी परसेंट, वो आपका एनसीआई आ जाएगा। फेयर वैल्यू पर जब आप अपन एनसीआई निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं? फेयर वैल्यू पर एनसीआई निकालने का एक तरीका होता है कि जितने भी शेयर्स सब्सिडरी कंपनी के हमने एक्वायर नहीं किए हैं, तो, तो ऐसे केस में जैसे मान लीजिए पुराने वाले क्वेश्चन में कुल मिला के सब्सिडरी के वन लाख शेयर्स थे, वन लाख में से सेवेंटी टू थाउजेंड शेयर्स हमने एक्वायर किए। तो कितने शेयर्स हमने एक्वायर नहीं किए? ट्वेंटी एट थाउजेंड शेयर्स हमने एक्वायर नहीं किए। तो ट्वेंटी एट थाउजेंड सब्सिडरी कंपनी के शेयर्स हैं जिनकी आज की मार्केट फेयर वैल्यू है थर्टी सिक्स रुपीज। तो हमने एनसीआई निकाला, twenty eight thousand shares multiply by thirty six rupees, मतलब ये आ गया एनसीआई। तो फेयर वैल्यू जब हम निकालते हैं तो फेयर वैल्यू में हम number of shares multiply by fair market value करते हैं, मार्केट प्राइस करते हैं। एक और तरीका होता है फेयर वैल्यू निकालने का। फेयर वैल्यू निकालने का एक दूसरा तरीका एक और होता है कि अगर सपोज आपको क्वेश्चन में फेयर वैल्यू नहीं दिया हुआ, fair value per share, fair value per share नहीं दिया हुआ, अब आप एनसीआई कैसे निकालोगे? फिर आप बोलोगे कि जो भी आपने इन्वेस्टमेंट किया है, जो भी आपने इन्वेस्टमेंट किया है thirty two zero five four fifty five, वो भी तो कहीं ना कहीं अपने आप में फेयर वैल्यू है, और वो इन्वेस्टमेंट आपने कितने परसेंटेज के लिए किया है, वो इन्वेस्टमेंट आपने सेवेंटी टू परसेंटेज के लिए किया है। तो बताइए कि ट्वेंटी एट परसेंटेज के लिए आपका कितना इन्वेस्टमेंट होगा। तो आप इस तरीके से एनसीआई का फेयर वैल्यू निकालते हो। तो फेयर वैल्यू निकालने के भी दो तरीके होते हैं, आइदर आपको directly market market value per share दिया होगा, या तो आप इस तरीके से निकालोगे। आपको ये तरीका फॉलो तभी करना है जब आपको क्वेश्चन में मार्केट प्राइस पर शेयर नहीं दिया है तो, अदरवाइज आप ये करोगे, ठीक है। आई मेरी बात समझ में? फिर अपन बात करते हैं, दो प्रकार के एनसीआई होते हैं, एक होता है क्वालिफाइंग एनसीआई, एक होता है non qualifying NCI. Qualifying NCI मतलब ऑर्डिनरी शेयर्स, ऐसे शेयर होल्डर्स इक्विटी, ऐसे शेयर होल्डर्स सब्सिडरी कंपनी के जिनके पास सब्सिडरी कंपनी के ऑर्डिनरी इक्विटी शेयर्स हैं। और नॉन क्वालिफाइंग एनसीआई मतलब सब्सिडरी कंपनी के वो शेयर होल्डर्स या वो अदर कंपोनेंट्स, वो डिबेंचर होल्डर्स जो कन्वर्टेबल डिबेंचर्स हैं, जो आगे चल के ऑर्डिनरी शेयर्स बन सकते हैं। मतलब सब्सिडरी कंपनी ने कुछ लोगों को कन्वर्टेबल डिबेंचर इशू करके रखे हैं, सब्सिडरी कंपनी ने कुछ लोगों के लिए शेयर वारंट इशू करके रखे हैं, कुछ लोगों को शेयर ऑप्शन दे रखे हैं, वो लोग भी आगे चल के ऑर्डिनरी इक्विटी शेयर बन सकते हैं, तो उसको बोला जाता है नॉन क्वालिफाइंग एनसीआई। कुछ खास पॉइंट नहीं है, आपको एग्जाम में हो सकता है एमसीक्यू के अंदर हल्का फुल्का कुछ पूछा जाए, या तो फिर ऐसे कोई पूछने के चांसेस ज्यादा लग नहीं रहे। अगर क्वालिफाइंग एनसी की बात करें तो हमने देखा कि दो मेथड्स होते हैं। नॉन क्वालिफाइंग एनसीआई के लिए proportion of net asset method नहीं होता। नॉन क्वालिफाइंग एनसीआई आपका किसी न किसी Ind AS में फॉलो हो रहा होगा, जैसे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में फॉलो हो रहा होगा, शेयर बेस्ड पेमेंट वाला वन जीरो टू में फॉलो हो रहा होगा, तो आप उनके रिस्पेक्टिव Ind AS के हिसाब से आप उनकी फेयर वैल्यूएशन करते हो, और अगर वो नहीं कर सकते हो तो आप उनका फेयर वैल्यू करते हो नॉर्मली, उनके ऊपर आप proportion of net assets method नहीं लगाते हो, ठीक है। Qualifying NCI, when fair value per share of acquiree is given in the question then use fair value method. अब बहुत, बहुत सारे बच्चे ये बोलते हैं कि सर हम फेयर वैल्यू मेथड पे एनसीआई निकालें कि proportion of net asset method पे लगाएं। अगर आपको फेयर वैल्यू पर शेयर दिया हुआ है तो आप फेयर वैल्यू मेथड लगाओगे। अगर आपको फेयर वैल्यू पर शेयर नहीं दिया है पर क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि आप एनसीआई फेयर वैल्यू पे ही निकालो, तो भी आप फेयर वैल्यू के हिसाब से ही सॉल्व करोगे इस तरीके से जो मैंने आपको बोला इन्वेस्टमेंट्स के प्रपोर्शन में। पर ना ही क्वेश्चन में आपको कहा गया है कि आप फेयर वैल्यू मेथड फॉलो करो, ना ही आपको क्वेश्चन में फेयर वैल्यू पर शेयर दिया हुआ है, तो ऐसे केस में उसके बाद आप proportion of net asset method लगाओगे, ठीक है।
When fair value is not given, question doesn't require to calculate any fair value, then use the proportion of share, proportionate share of net assets. Negative NCI, negative NCI, uh, NCI can be negative also when the net assets acquired are negative. अगर आप net assets को negative कर रहे हो, net assets आपके negative कब हो सकते हैं? जब आपका reserve and surplus negative में हो, और अगर आपने NCI को proportion of net asset method पे, uh, calculate किया है तो आपका NCI भी नेगेटिव आ जाएगा। उसके बाद हम गुडविल और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज कैसे निकालते हैं, उसके लिए हमने पढ़ा था कॉस्ट ऑफ कंट्रोल की वर्किंग होती है। Cost of control, cost of control की वर्किंग में आप क्या करते हो, कॉस्ट ऑफ कंट्रोल की वर्किंग आप डेट ऑफ एक्विजिशन पर करते हो। एक्विजिशन डेट पर आप सबसे पहले क्या करते हो, आपको सबसे पहले कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट लेना पड़ता है। आज आपने कितना इन्वेस्टमेंट किया, डेफिनेटली आपने फेयर वैल्यू पे इन्वेस्टमेंट किया। इसमें आप ऐड करते हो कि क्या आपने पहले भी कोई प्रीवियस इन्वेस्टमेंट करके रखा था सब्सिडरी कंपनी में, पर वो आपकी तब सब्सिडरी नहीं थी। फॉर एग्जांपल आपने पहले कभी टेन परसेंट का इन्वेस्टमेंट करके रखा था, पर उस टाइम पे वो आपकी सब्सिडरी थी नहीं, तो आपने ऐसा कोई कॉस्ट ऑफ कंट्रोल की वर्किंग बनाई नहीं थी। अब आपने फर्दर सेवेंटी परसेंट एक्वाजिशन किया, तो जो आज के दिन आपने सेवेंटी परसेंट एक्वायर किया उसका कंसिडरेशन प्लस जो आपने पहले टेन परसेंट एक्वायर किया था, क्योंकि आप एनसीआई ट्वेंटी परसेंट निकालोगे, एनसीआई बेसिकली आप ट्वेंटी परसेंट निकालोगे, तो जो पहले आपने टेन परसेंट एक्वायर किया था उसकी आज की फेयर वैल्यू, उसकी आज की फेयर वैल्यू, हाँ जी उसकी आज की फेयर वैल्यू। तो आपने कंसिडरेशन में क्या क्या ले लिया, करंट जो भी आपने कंसिडरेशन पे किया, प्रीवियस कंसिडरेशन जो आपने पे किया उसकी आज की फेयर वैल्यू, प्लस आप करोगे इसमें एनसीआई, प्लस करोगे आप एनसीआई। एनसीआई आप दोनों मेथड से निकाल सकते हो, चाहे फेयर वैल्यू मेथड हो चाहे proportion of net asset method हो। इन तीनों को जब आप ऐड करोगे तो ऐड करने के बाद आप माइनस करते हो hundred percent net assets of the acquiring company as on date of acquisition. hundred percent net assets आपको कहां से मिलेंगे, जैसा मैंने आपको बताया था कि हम एक वर्किंग करते हैं, जिस वर्किंग के अनुसार हम बेसिकली डेट ऑफ एक्विजिशन पर यह कोशिश करते हैं कि सब्सिडरी कंपनी का इक्विटी शेयर कैपिटल मिल जाए और उसके रिजर्व एंड सरप्लस मिल जाए और उसके बाकी के कुछ एडजस्टमेंट होंगे जो नेट असेट के लिए जरूरी है फेयर वैल्यू करने के लिए। इस दिन का नेट असेट हम निकालते हैं और वो नेट असेट हम यहां पर रख देते हैं, जिससे हमें आ जाता है गुडविल और gain from bargain purchase. Goodwill और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज की अगर मैं बात करूं तो gain from bargain purchase, gain from bargain purchase आपका ओसीआई में जाएगा। जिस साल आपका गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज निकला उस साल आपका सबसे पहले वो ओसीआई में जाएगा, उसके बाद वहां से कैरी फॉरवर्ड होके वो statement of changes in equity में वहां जाके अलग से सेपरेटली दिखेगा, ठीक है ना, कैपिटल रिजर्व के फॉर्म में दिखेगा। मतलब जिस साल आपका, अ, अ, गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज निकला वो ओसीआई में जाएगा और एक्यूमुलेट होके वो सोकी के अंदर कैपिटल रिजर्व में दिखेगा। If there is no clear evidence for underlying reason or for the underlying reason for classification of business combination as a bargain purchase, it should be directly recognized in equity as capital reserve. अब यहां बोला गया है कि आमतौर पर जनरल रूल ये होता है कि कहीं ना कहीं आपने बार्गेनिंग की होगा तभी आपको फायदा हुआ है, तो इसीलिए आप उसको ओसीआई में ले जाओ और फिर एक्यूमुलेट करके कैपिटल रिजर्व में ले जाओ। पर आपका gain from bargain purchase calculation करने में निकल रहा है, पर आपको लग रहा है कि यार ये कैसे हो गया, मतलब मैंने कोई बार्गेनिंग तो की नहीं, मुझे फायदा कैसे हो गया। तो अगर एक्चुअल में आपको दिख रहा है कि मैंने कोई बार्गेनिंग नहीं की, ये कोई मेरा बार्गेनिंग से गेन नहीं हुआ है, तो आप उस गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज को डायरेक्टली ओसीआई में नहीं लोगे, आप उसको डायरेक्टली कैपिटल रिजर्व में लेके जाओगे। सोकी में आप उसको बिना ओसीआई के ही डायरेक्टली कैपिटल रिजर्व में दिखाओगे। Goodwill shall be presented in the consolidated balance sheet separately from the other intangible asset. Other intangible asset के अलावा दिखेगा गुडविल को। IFRS 3 requires entity to recognize gain from bargain purchase to profit and loss account, not through OCI. अगर ये आपका कार्व आउट है, वो जो IFRS 3 है वो बोलता है कि आप उसको P&L में लेके जाओगे, OCI में नहीं लेके जाओगे। सो ये था आपका ओसीआई का फंडा, गुडविल गेन फ्रॉम बार्गेन का परचेज का फंडा, परचेज कंसिडरेशन का फंडा। अब सबसे इंपॉर्टेंट फंडा बच गया जो मैंने आपको बोला था कि भाई डेट ऑफ एक्विजिशन पर मोटा मोटी अगर देखें तो डेट ऑफ एक्विजिशन पर आपको चार चीजें निकालनी होती है। उनमें से हमने परचेज कंसिडरेशन के बारे में समझ लिया, हमने एनसीआई के बारे में समझ लिया, goodwill gain from bargain purchase कैसे निकलता है हमने समझ लिया। अब हमारा जो मेजर ध्यान होगा वो होगा नेट असेट्स के ऊपर, और नेट असेट्स निकालने के लिए हम अलग से एक वर्किंग करते, नेट असेट्स की निकालने के लिए हम अलग से एक हमें वर्किंग करनी होती है, जिस वर्किंग को हम statement of changes in net assets के नाम से पुकारते हैं। कुछ लोग इसको एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट भी कहते हैं। मैंने आपको बताया था कि एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट इसलिए बनता है क्योंकि हमने जिस दिन पर एक्वायर किया है उस दिन का हमें रिजर्व्स एंड सरप्लस का बैलेंस चाहिए सब्सिडरी कंपनी का। अब ध्यान से देखिए, मैं इसको statement of changes in net asset इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैं यहां पर पहले पहले पॉइंट में ही शेयर कैपिटल रख रहा हूं। अगर आप मान लो एओपी बनाते हो तो ये भी कर सकते हो कि आपने यहां पर इस स्टेटमेंट में शेयर कैपिटल रखा ही नहीं, आपने सिर्फ उनके अदर इक्विटी के बैलेंसेस, प्रॉफिट एंड लॉस के बैलेंसेस का प्रॉपर कैलकुलेशन किया, डेट ऑफ एक्विजिशन का कितना है और date of acquisition. And second is for the long term purpose. So in CSFS, both subsidiary need to account under cost or yes, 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 both. आपको दोनों, ये शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म का कोई फंडा नहीं है, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म का फंडा नहीं है कि भाई एक शॉर्ट टर्म की एक लॉन्ग टर्म की, मैं एक के ऊपर फेयर वैल्यू एक के ऊपर कॉस्ट रखूं, नहीं, पॉसिबल नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया, statement of changes in net assets हम बनाते हैं profit and loss subsidiary company के रिजर्व्स एंड सरप्लस का एनालिसिस करने के लिए, ताकि हमें डेट ऑफ एक्विजिशन पर मिल सके क्या पोजीशन है। उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम देखते हैं कि भाई नेट असेट्स डीओए पर कितने होने चाहिए, डीओए पर कितने होने चाहिए, जिसको आप प्री एक्विजिशन बैलेंसेस बोलते हो, और नेट असेट्स आपके डीओए के बाद कितने होने चाहिए, जिसको आप पोस्ट एक्विजिशन बोलते हो, ठीक है। और ये होती है आपकी बैलेंस शीट डेट के बैलेंसेस। तो यहां पर आप सबसे पहले लिख देते हो आपके शेयर कैपिटल आप लिख देते हो, उसके बाद उसके सब्सिडी कंपनी के जितने भी अदर इक्विटी के बैलेंसेस हैं, पी एंड है, जनरल रिजर्व है, जो भी रिजर्व्स हैं, आप उनका पोजीशन लिख देते हो। अब आप एक एक करके एडजस्टमेंट्स करना शुरू करते हो। एडजस्टमेंट्स में अगर हम बात करें तो जैसा मैंने आपको बताया था, मैं यहां पर वापस से बोलना चाहूंगा कि अगर मैं आपको बोलूं कि मेरा डेट ऑफ एक्विजिशन ये है फर्स्ट अक्टूबर का, फर्स्ट अप्रैल पे इक्विटी कैपिटल फाइव लाख है, यहां पर भी इक्विटी कैपिटल फाइव लाख है थर्टी फर्स्ट मार्च को, यहां रिजर्व एंड सरप्लस थ्री लाख है, यहां रिजर्व एंड सरप्लस सेवन लाख है।
मुझे चाहिए डेट ऑफ एक्विजिशन की पोजीशन। तो मैं अगर आपको बोलूं तो जब मैं बनाऊंगा तो मैं यहां पर प्री और यहां पर पोस्ट, मतलब ये डीओए कॉलम का बनाऊंगा। तो इसका मैं यहां पर लिखूंगा इक्विटी कैपिटल 5 लाख। मैं बोलूंगा भाई इक्विटी कैपिटल मेरा फर्स्ट अप्रैल को भी 5 लाख है, थर्टी फर्स्ट मार्च को भी 5 लाख है, तो डीओए पे भी तो मेरा इक्विटी कैपिटल 5 लाख ही होगा ना, ठीक है। तो बैलेंस शीट डेट पर भी मेरा 5 लाख। फिर जब मैं रिजर्व एंड सरप्लस लिखूंगा तो मैं बोलूंगा रिजर्व एंड सरप्लस मेरा बैलेंस शीट डेट पर तो 7 लाख है और मेरा बिगिनिंग में 3 लाख है, 3 लाख मेरा बिगिनिंग में फर्स्ट अप्रैल को, और साल भर का मेरा प्रॉफिट हो गया 4 लाख का। पर मुझे तो पोजीशन चाहिए यहां की, मुझे चाहिए रिजर्व एंड सरप्लस यहां का, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे अल्टीमेटली देखना पड़ेगा कि यार मेरा जो 4 लाख का प्रॉफिट है वो पूरे 12 महीने का है, जबकि मेरा डेट ऑफ एक्विजिशन किस दिन का है, मेरा डेट ऑफ एक्विजिशन फर्स्ट अक्टूबर का है, तो डेफिनेटली 6 मंथ्स का प्रॉफिट पोस्ट एक्विजिशन पीरियड का है और 6 मंथ्स का प्रॉफिट प्री एक्विजिशन पीरियड का है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इस 4 लाख रुपीस का टाइम एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, मुझे इस 4 लाख रुपीस का टाइम एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। टाइम एडजस्टमेंट जब मैं करूंगा तो मैं बोलूंगा कि भाई 4 लाख रुपीस में से मैं 2 लाख रुपीस 6 मंथ्स का प्रॉफिट यहां से हटा के, क्योंकि ये जो है पीरियड पोस्ट एक्विजिशन पीरियड है, यहां से हटा के मैं प्री एक्विजिशन पीरियड में जाके ऐड कर दूंगा ताकि मुझे रिजर्व्स की पोजीशन मेरी 3 प्लस 2 मिल जाए, ताकि मेरी रिजर्व्स की पोजीशन मुझे 3 प्लस 2 मिल जाए। आई बात समझ में कि नहीं? तो इस तरीके से हम टाइम एडजस्टमेंट करते हैं। बट अब यहां पर आपको मुझे आपको यहां पर बताना बहुत जरूरी है कि जब आप टाइम एडजस्टमेंट करते हो, जब आप यहां पर टाइम एडजस्टमेंट करते हो 4 लाख रुपीस का, तो 4 लाख रुपीस का टाइम एडजस्टमेंट करने के लिए you have to make sure कि ये आपका नॉर्मल प्रॉफिट होना चाहिए, normal profit before, before dividend, ये आपका नॉर्मल प्रॉफिट होना चाहिए before dividend, before bonus issue. अगर आपने कोई डिविडेंड इशू किया है, डिविडेंड पे किया है, बोनस इशू किया है और आपने माइनस कर दिया करंट ईयर के प्रॉफिट में से, तो ये आपका नॉर्मल प्रॉफिट बिफोर डिविडेंड होना चाहिए, बिफोर बोनस इशू होना चाहिए। कुल मिला के आप इस पहले प्रॉफिट को ठीक करोगे। इसीलिए मैंने यहां पर आप देखोगे कि अगर मेरे प्रॉफिट्स में कोई एबनॉर्मल आइटम जुड़ा हुआ है तो मैंने सबसे पहले उस एबनॉर्मल आइटम को हटाया है, एबनॉर्मल आइटम को हटाया है। अगर मेरे प्रॉफिट में कोई एरर है तो मैंने उसको ठीक किया है, तो मैं यहां पर उसको ठीक कर रहा हूं ताकि मैं सही टाइम एडजस्टमेंट कर सकूं। फिर मैं डिविडेंड को भी हटा रहा हूं, क्योंकि जो मेरे को करंट ईयर में अगर मैंने कोई डिविडेंड पे किया होगा, करंट ईयर में मैंने कोई डिविडेंड डिक्लेयर किया होगा, उसकी मैंने एंट्री पास कर दी होगी, तो मैंने एंट्री क्या पास की होगी, P and L account debit to dividend payable, तो वो मेरे करंट ईयर के पी एंड एल से माइनस हो गया होगा, तो मैं डेफिनेटली उसको भी यहां पर एड बैक करूंगा, क्योंकि मुझे नॉर्मल प्रॉफिट बिफोर डिविडेंड चाहिए ताकि मैं उसका टाइम एडजस्टमेंट कर सकूं। अब मैं करूंगा टाइम एडजस्टमेंट, और टाइम एडजस्टमेंट करते वक्त हमारा अजम्पशन ये होता है कि जो भी हमारा प्रॉफिट साल भर का हुआ है वो हर महीने सेम सेम हुआ होगा, और यही अजम्पशन के कारण मैं एबनॉर्मल आइटम को हटा रहा हूं, मैं डिविडेंड को हटा रहा हूं, क्योंकि डिविडेंड एक एक्सपेंस नहीं है, डिविडेंड एक अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट है। तो मुझे टाइम एडजस्टमेंट उस प्रॉफिट का करना है जो बिफोर डिविडेंड होगा, जो एक्चुअली में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स होगा। तो टाइम एडजस्टमेंट करते वक्त हम हमेशा ये अज्यूम करते हैं कि हर महीने का प्रॉफिट, हर महीने का normal profit after tax should be same, ठीक है।
तो profit after tax should be same होना चाहिए, इसीलिए हमने दोनों चीजों को ऐड कर दिया। अब यहां पर हमने जो एबनॉर्मल आइटम को ऐड किया था, अब हम उस एबनॉर्मल आइटम को वापस से रीस्टेट कर देंगे। एबनॉर्मल आइटम को रीस्टेट कर देंगे। एबनॉर्मल आइटम मतलब पूरे साल भर में आ, कोई भी अगर एबनॉर्मल गेन और एबनॉर्मल लॉस हुआ था तो उसको हम यहां पर रीस्टेट कर देंगे। हम यहां पर उसको रीस्टेट वगैरह कर देंगे प्लस माइनस करने के लिए कि वो जिस डेट पर हुआ था, ठीक है। डिविडेंड जो अपन ने उसको एड बैक किया था, डिविडेंड यहां पर जो मैंने एड बैक किया था उसको मैं यहां पर यहां से डायरेक्टली लेस ना करके मैं डायरेक्टली डिविडेंड में बोलूंगा यार सब्सिडी कंपनी ने डिविडेंड दिया वन लाख रुपीस का, उसका ट्वेंटी परसेंट किसको मिलना चाहिए था, माइनॉरिटी इंटरेस्ट को, तो डायरेक्टली मैं वो माइनॉरिटी के अमाउंट से माइनस करूंगा। और वो 80% किसको मिल गया होगा, 80% मिल गया होगा आपके होल्डिंग कंपनी को, तो मैं होल्डिंग कंपनी के कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस से माइनस कर दूंगा। मतलब यहां पर मैं डिविडेंड एड बैक तो कर रहा हूं, पर डिविडेंड जब मैं लेस करना होगा तो मैं लेस यहां से ना करके मैं डायरेक्टली होल्डिंग का शेयर ऑफ डिविडेंड मैं होल्डिंग के रिजर्व एंड सरप्लस से माइनस करूंगा और माइनॉरिटी का माइनॉरिटी से माइनस करूंगा, ठीक है। आई बात समझ में कि नहीं? वो तो बात थी इक्विटी डिविडेंड की, पर अगर मान लो preference dividend during the year दिया गया है तो प्रेफरेंस डिविडेंड यहां तो मैंने सारे के सारे डिविडेंड प्लस किए होंगे, यहां तो मैंने डिविडेंड जो दिए होंगे प्लस किए होंगे वो सारे के सारे होंगे, मतलब इक्विटी हो चाहे प्रेफरेंस हो। पर यहां नीचे देखिए मैं प्रेफरेंस डिविडेंड वापस से माइनस कर रहा हूं बिकॉज मुझे जो एंड में प्रॉफिट लगेगा वो मुझे चाहिए होगा profit available for equity share holders. तो मैं प्रेफरेंस डिविडेंड मैं वापस से माइनस कर रहा हूं, डिपेंड करता है कि प्रेफरेंस डिविडेंड कहां से माइनस होगा, depending upon the period to which belongs. अगर प्रेफरेंस डिविडेंड करंट ईयर का है तो छह महीने का प्री हो गया, छह महीने का पोस्ट हो गया, तो वो दोनों में से माइनस होगा आधा आधा। इसके अलावा मैं असेट्स लाइबिलिटीज का रिवैल्यूएशन करूंगा क्योंकि मुझे नेट असेट्स फेयर वैल्यू पे चाहिए, तो फेयर वैल्यू पे नेट असेट्स करने के लिए मुझे क्वेश्चन में पीपीई का, इन्वेंट्री का, डेटर्स का, लैंड एंड बिल्डिंग का, इन सबका फेयर वैल्यू दिया होगा, तो मैं अपना फेयर वैल्यू एडजस्टमेंट्स करूंगा, उसके ऊपर रिस्पेक्टिव डेप्रिसिएशन की बातें करेंगे। मैं अभी आपको फर्दर अभी बताऊंगा क्वेश्चंस में भी, और अभी आपको उसका एडजस्टमेंट अलग से बताऊंगा। रिवैल्यूएशन करने के बाद जो भी रिवैल्यूएशन करने के कारण अब हमारे हम हम असेट्स को कितने पे लेके आ रहे हैं, फेयर वैल्यू पे लेके आ रहे हैं, क्योंकि हम उसका रिवैल्यूएशन कर रहे हैं। पर सब्सिडरी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स में carrying amount of assets liabilities कुछ और होंगी, उस वजह से हम निकालेंगे डीटीए डीटीएल। तो वो डीटीए डीटीएल भी हम रिकॉर्ड करेंगे एट द सेम टाइम. और अगर मैं डीटीए रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आज मेरी नेट असेट की वैल्यू बढ़ जाएगी, और अगर मैं डीटीएल रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आज मेरी डीटीएल नेट असेट की वैल्यू गिर जाएगी। इसके कारण मैं डीटीए डीटीएल का भी इफेक्ट अपने नेट असेट्स के अंदर दे रहा हूं। Net assets as on the date of acquisition. Date of acquisition पर मेरे नेट असेट्स क्यों क्यों बढ़ सकते हैं, गिर सकते हैं। शेयर कैपिटल के कारण मेरा नेट असेट्स आएगा, रिजर्व्स एंड सरप्लस के कारण मेरा नेट असेट्स आएगा। फिर सही दिन का रिजर्व एंड सरप्लस चाहिए तो मुझे टाइम एडजस्टमेंट करना है। फिर उसके बाद रीवैल्यूएशन के कारण मेरे नेट असेट बढ़ सकते हैं, गिर सकते हैं। फिर उसके ऊपर डीटीए डीटीएल बनाने के कारण मेरे नेट असेट बढ़ सकते हैं, गिर सकते हैं। और उसके अलावा लास्ट एडजस्टमेंट मेरा आएगा elimination of unrealised profit. Unrealised profit का एलिमिनेशन करेगा, करना पड़ेगा अगर अपस्ट्रीम ट्रांजैक्शन होगा तो वो हम यहां से हटाएंगे, यहां नहीं हटाएंगे। अगर अपस्ट्रीम ट्रांजैक्शन होगा तो अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का एलिमिनेशन हम यहां से माइनस करेंगे। अपस्ट्रीम ट्रांजैक्शन मतलब सब्सिडरी ने होल्डिंग को गुड्स बेचा तो होल्डिंग के पास अनसोल्ड स्टॉक है जिसमें सब्सिडरी का प्रॉफिट है, सब्सिडरी का जो प्रॉफिट है वो हम डायरेक्टली सब्सिडरी के पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट से माइनस करेंगे। इस तरीके से हम ये वाला स्टेटमेंट बनाते हैं, ठीक है। Take net assets on date of acquisition as 100%। यहां पर जो हमें नेट असेट्स मिलेगी, यहां पर 100% नेट असेट्स जो हमें मिलेगी, ये 100% नेट असेट्स को हम कॉस्ट ऑफ कंट्रोल की वर्किंग में ले जाएंगे टू कैलकुलेट द गुडविल और gain from bargain purchase. Apportion the change column, और यहां का जो हमें बैलेंस मिलेगा इसके दो हिस्से होंगे, एक हिस्सा आपका होल्डिंग का होगा, एक हिस्सा आपका माइनॉरिटी का होगा। और ये होल्डिंग का पोस्ट वाला हिस्सा होगा पोस्ट एक्विजिशन पीरियड का, और माइनॉरिटी का भी ये पोस्ट एक्विजिशन पीरियड का हिस्सा होगा, ठीक है। डिविडेंड का मैंने आपको जस्ट अभी समझाया, डिविडेंड का मैंने आपको जस्ट अभी समझाया कि डिविडेंड जो है अगर subsidiary company during the year dividend दे रही है तो क्या क्या होगा। तो आइए अपन स्टेप्स देखते हैं directly. Add back in the statement of net assets, जो अभी मैंने आपको दिखाया स्टेटमेंट ऑफ नेट असेट्स, तो उसमें मैंने यहां पर सबसे पहले एड बैक किया क्योंकि मुझे टाइम एडजस्टमेंट करना है बिफोर डिविडेंड का, तो मैंने यहां पर एड बैक किया just to make the proper time adjustment. फिर मैंने टाइम एडजस्टमेंट किया, मैंने अप्लाई किया टाइम एडजस्टमेंट, और क्योंकि मैं एड बैक कर चुका हूं तो मुझे वापस से लेस करना पड़ेगा। तो लेस करने के लिए मैं डायरेक्टली उसको लेस कहां से करूंगा, होल्डिंग के कंसोलिडेटेड रिजर्व सरप्लस से और माइनॉरिटी के वर्किंग से। माइनॉरिटी मतलब NCI. Calculate the proportionate dividend directly from parent company के P and L and remaining dividend directly from NCI के वर्किंग से। तो एनसीआई की वर्किंग से और होल्डिंग की वर्किंग से अपन प्रोपोर्शनेट डिविडेंड माइनस करेंगे। When the dividend is paid before date of acquisition, then deduct the dividend directly from DOA. हाँ, अब यहां पर अगर मान लीजिए, मान लीजिए ये आपका डीओए है, पर डिविडेंड मान लो सब्सिडरी कंपनी ने यहीं पर पे कर दिया था, तो फिर ऐसे केस में आपने यहां डिविडेंड एड बैक तो किया क्योंकि आपको टाइम एडजस्टमेंट करना है, फिर आपने टाइम एडजस्टमेंट किया, पर वही डिविडेंड आप क्योंकि ये डीओए के पहले ही दे दिया गया है तो वही डिविडेंड आप डायरेक्टली यहां से माइनस कर दोगे। ये डिविडेंड पेड बिफोर डीओए, तो ये डिविडेंड आप डायरेक्टली यहां से माइनस कर दोगे अगर डिविडेंड डेट ऑफ एक्विजिशन से पहले ही पे किया गया है। फिर आपको माइनस करने के लिए रिस्पेक्टिव होल्डिंग कंपनी के पी एंड एल और माइनॉरिटी में जाने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि होल्डिंग कंपनी को वो डिविडेंड मिला ही नहीं होगा। जब मिला ही नहीं होगा तो उसके पी एंड एल में वो डिविडेंड होगा ही नहीं, फिर आपको माइनस करने की कोई मतलब ही नहीं है। आई मेरी बात समझ में?
क्लियर? चलिए, तो कुल मिला के ऐसा है कि अगर डिविडेंड डेट ऑफ एक्विजिशन के बाद पे किया गया है, जो कि आपको मोस्टली क्वेश्चन में वही दिखेगा, तो आपको डायरेक्टली डिविडेंड माइनस करना है होल्डिंग और एनसीआई के वर्किंग से, होल्डिंग के कंसोलिडेटेड रिजर्व सरप्लस और एनसीआई के वर्किंग से। पर अगर डिविडेंड पे किया गया है डेट ऑफ एक्विजिशन से पहले ही, तो आप यही इसी स्टेटमेंट में ही आप डिविडेंड को माइनस कर दो प्री वाले कॉलम से, मतलब इस कॉलम से आप माइनस कर दोगे, ठीक है। ये हो गया आपका डिविडेंड का फंडा, ये हो गया आपका डिविडेंड का फंडा। डिविडेंड के ऊपर एक एग्जाम्पल है, अगर आप चाहो तो करके जा सकते हो। उस एग्जाम्पल में प्रेफरेंशियल कैपिटल भी है और प्रेफरेंस डिविडेंड भी है। तो अगर आप देखोगे तो आपको प्रेफरेंशियल कैपिटल, प्रेफरेंस डिविडेंड भी आपको समझ में समझा दूंगा मैं। आप देखिए ध्यान से, सब्सिडरी कंपनी का प्रेफरेंशियल कैपिटल भी है, ठीक है, और हमने जो इन्वेस्टमेंट किया है, इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी शेयर्स किया है, इन्वेस्टमेंट इन प्रेफरेंस शेयर्स किया है। अब ये वाला पॉइंट पर मैं थोड़ा सा स्लो हो जाऊंगा क्योंकि ये एक नया पॉइंट है और आपको पता है कि नवंबर 23, वो सारे बच्चे जो नवंबर 23 का एग्जाम देके आए थे उनको पता है कि नवंबर 23 में इंस्टीट्यूट ने नई नई चीजें पूछी थी। तो ये भी एक न्यू चीज है। न्यू चीज में ये क्या है कि अगर मान लो सब्सिडरी कंपनी के पास प्रेफरेंशियल कैपिटल रखा है, सब्सिडरी कंपनी के पास प्रेफरेंस डिविडेंड उसने दिया है, तो उसका क्या ट्रीटमेंट होगा। प्रेफरेंस डिविडेंड का तो मैंने आपको बता दिया कि यहां पर आप डिविडेंड जब एड बैक करोगे तो सारे के सारे डिविडेंड एड बैक करोगे अगर प्रेफरेंस डिविडेंड की एंट्री पास हो चुकी है तो, और फिर ला, लास्ट में लेस भी कर दोगे। पर अगर मान लो प्रेफरेंस डिविडेंड करंट ईयर के एंड में दिया गया और डिक्लेयर किया गया पर उसकी एंट्री पास नहीं हुई है, तो आपको यहां पर एड बैक करने की जरूरत नहीं है। यहां पर क्या लिखा है, if declared in the current year and entry is passed, ठीक है। अब आप प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और प्रेफरेंस डिविडेंड को देखिए क्या क्या होगा। होल्डिंग कंपनी ने सब्सिडरी कंपनी के इक्विटी में इन्वेस्टमेंट किया है और प्रेफरेंस में भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। Both the investments were acquired on 1st April. Preference dividend is declared by subsidiary on 31st March, but no entry is yet passed by the board. तो कुल मिला के प्रेफरेंस डिविडेंड डिक्लेयर तो किया गया पर उसकी कोई एंट्री पास नहीं हुई है, इसीलिए हम यहां पर प्रेफरेंस डिविडेंड को देखो एड बैक नहीं कर रहे हैं। प्रेफरेंस डिविडेंड को हम यहां पर एड बैक नहीं कर रहे हैं, ये जो हमने स्टेटमेंट बनाया। Equity dividend is paid by subsidiary on first October. First October को इक्विटी डिविडेंड ने, इक्विटी डिविडेंड सब्सिडरी ने पे किया 12% का। जब उसने पे कर दिया होगा तो उसने एंट्री भी पास कर ली होगी, इसीलिए हम इक्विटी डिविडेंड को देखिए यहां पर एड बैक कर रहे हैं सबसे पहले। अब हमने इक्विटी डिविडेंड को एड बैक कर लिया, प्रेफरेंस डिविडेंड को एड बैक करने की जरूरत नहीं क्योंकि एंट्री पास नहीं हुई है, ठीक है। फिर हमने टाइम एडजस्टमेंट वगैरह रिक्वायर्ड तो है नहीं वैसे, क्योंकि डेट ऑफ एक्विजिशन फर्स्ट अप्रैल की है, फर्स्ट अप्रैल की डेट है मतलब पहले दिन ही एक्वायर किया है, तो हमें टाइम एडजस्टमेंट करने की जरूरत नहीं। अब हम फाइनल बैलेंसेस जब निकालेंगे तो फाइनल बैलेंसेस हम निकालेंगे प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस करने के बाद। भले प्रेफरेंस डिविडेंड की एंट्री हुई नहीं थी इसलिए हमने एड बैक नहीं किया, पर अब हमें प्रेफरेंस डिविडेंड को अकाउंट फॉर तो करना पड़ेगा, इसीलिए हम उसको लेस करेंगे। तो प्रेफरेंस डिविडेंड जो पे किया गया वो कितना पे किया गया, प्रेफरेंस डिविडेंड नाइन परसेंट, फाइव लाख का नाइन परसेंट आप करोगे तो आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड आएगा। फोर्टी फाइव थाउजेंड का प्रेफरेंस डिविडेंड आपने माइनस किया पोस्ट एक्विजिशन कॉलम से। क्यों? क्योंकि आपका जो प्रेफरेंस डिविडेंड है वो पूरा का पूरा करंट ईयर है और करंट ईयर पूरा का पूरा आपका पोस्ट पीरियड है, पोस्ट एक्विजिशन पीरियड है, तो आपने पूरा का पूरा यहां से माइनस किया। हो सकता है आपका डेट ऑफ एक्विजिशन मिड का आ गया हो तो आधा आप यहां से माइनस करोगे, आधा यहां से माइनस करोगे।
आई बात समझ में कि नहीं? तो इस तरीके से आपने ये statement of changes in net assets निकाल लिया, आपको यहां पर नेट असेट्स आ गए। यहां पर आपने equity share capital nine lakh rupees रख दिया था, पर क्योंकि सब्सिडरी का प्रेफरेंस भी है तो आपने यहां पर नहीं रखा है, यहां पर आपने फिलहाल नहीं रखा है, आप इसको अलग से ले जाओगे। जब आप एनसीआई की वर्किंग करोगे, जब आप एनसीआई की वर्किंग करोगे तो ध्यान से देखिए कि ये आपका नेट एसेट्स आया 14 लाख रुपीस और इसमें आपका एनसीआई होगा 40%, क्योंकि इक्विटी में इन्वेस्टमेंट आपने किया 60%, तो एनसीआई हो गया 40%, तो 40% ऑफ नेट एसेट्स आपका ये आ गया। पर प्रेफरेंस में आपका इन्वेस्टमेंट 30% का है, प्रेफरेंस में आपका इन्वेस्टमेंट 30% का है, तो एनसीआई वालों का होगा 70%। इसी वजह से हमने यहां पर statement of changes in net assets में हमने प्रेफरेंस कैपिटल हमने यहां नहीं लिया, हमने उसको अलग से उसका 70% करवाया एनसीआई के लिए, और 30% चला जाएगा कॉस्ट ऑफ कंट्रोल की वर्किंग में, 30% वाला पार्ट चला जाएगा कॉस्ट ऑफ कंट्रोल की वर्किंग में। मतलब ये जो इन्वेस्टमेंट हमने 30% किया था नाइन लाख टेन थाउजेंड का, और प्रेफरेंशियल कैपिटल में भी हमारा पूरा का पूरा जो 100% हम नेट असेट्स कंपेयर करते हैं उसमें हमने 100% प्रेफरेंशियल कैपिटल ले गए, तो अल्टीमेटली वो रिस्पेक्टिव प्रपोर्शन में आ जाएगा। गाइस अंडरस्टूड और नॉट? तो इस तरीके से हम गुडविल और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज निकालते हैं और कोई इफेक्ट नहीं आएगा। तो कुल मिला के करना क्या है, करना यह है कि अगर क्वेश्चन में सब्सिडरी, अगर सब्सिडरी के बैलेंस शीट में आपको प्रेफरेंशियल कैपिटल दिया हुआ है और होल्डिंग ने भी कुछ इन्वेस्टमेंट किया है प्रेफरेंस में, तो आप एनसीआई निकालते वक्त आप प्रेफरेंस कैपिटल का जो भी एनसीआई का शेयर है वो अलग से यहां पर लिखोगे, और goodwill gain from bargain purchase करते वक्त आप 100% नेट असेट्स लेते हो तो प्रेफरेंस कैपिटल भी आप 100% लोगे ताकि वो अपने आप नेट ऑफ हो जाए। बात बची डिविडेंड की, तो अगर डिविडेंड भी है, प्रेफरेंस डिविडेंड भी है, तो आपको यह देख के चलना है कि उसकी एंट्री पास हुई है कि नहीं। अगर आप सब्सिडरी की बैलेंस शीट देखोगे तो उसकी बैलेंस शीट में डिविडेंड पेबल कहीं नहीं दिख रहा है, मतलब एंट्री पास नहीं हुई है। इसका मतलब हमें पोस्ट एक्विजिशन कॉलम में उसको एडबैक नहीं किया। अगर एंट्री पास हो चुकी होती तो बैलेंस शीट में दिख रहा होता डिविडेंड पेबल, तो हम पहले उसकी एंट्री करते, हम उसको पहले एडबैक करते, टाइम एडजस्टमेंट करने के बाद वापस से उसको रिस्पेक्टिव कॉलम प्री या पोस्ट कॉलम से लेस करते थे। ठीक है, अब बात बची बैलेंस शीट में इसका क्या इंपैक्ट जाएगा। तो बैलेंस शीट में ये जो ये जो प्रेफरेंस डिविडेंड है पेबल, ये जो प्रेफरेंस डिविडेंड पेबल है nine percent forty five thousand, तो फोर्टी फाइव थाउजेंड का नाइन पर, फाइव लाख का नाइन परसेंट फोर्टी फाइव थाउजेंड, जिसमें होल्डिंग का शेयर थर्टी परसेंट है, उसको छोड़कर बाकी जो हमें नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट वालों को देना है सेवेंटी परसेंट, मतलब फोर्टी फाइव थाउजेंड का सेवेंटी परसेंट, वो हमारे बैलेंस शीट में भी दिखेगा dividend payable, dividend payable thirty one thousand five hundred, जो कि पेबल है पेबल टू एनसीआई, क्योंकि होल्डिंग बोलेगा कि थर्टी परसेंट मुझे मिलेगा, सब्सिडी बोलेगा मुझे थर्टी परसेंट होल्डिंग को देना है, तो वो तो कट हो जाएगा, मतलब वो कॉमन डेट बन के सेट ऑफ हो जाएगा, तो रिमेनिंग सिर्फ एनसीआई का प्रेफरेंस डिविडेंड पेबल दिखेगा। मुझे बताइए यहां तक आपको सबको क्लियर है कि नहीं? तो ये डिविडेंड का इंपॉर्टेंट पॉइंट था। डिविडेंड के अंदर प्रेफरेंस कैपिटल और प्रेफरेंस डिविडेंड भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया, ये बहुत जरूरी पॉइंट था, आप इसको ध्यान अच्छे से ध्यान रखिएगा।
मैंने आपको कहा था मुझे माउथ अल्सर्स है तो थोड़ा दर्द भी हो रहा है, इसलिए मैं बीच में जब पॉज लूँगा तो मैं बहुत दर्द से बोल रहा हूँ तो इसलिए बस पॉज ले रहा हूँ, ठीक है गाइस। बस इतनी रिक्वेस्ट है आप सबसे कि मुझे यहाँ दर्द होने के बावजूद भी मैं आपके साथ मेहनत कर रहा हूँ, आपके ऊपर लगा हुआ हूँ, तो मेरी अपेक्षा आपसे यही है कि आप अपने लिए डेफिनेटली मुझसे भी डबल मेहनत कर रहे होगे, और मुझे पूरा यकीन है कि अगर आपने ये मेहनत की है और आपकी ये मेहनत चलती रही तो आपको सीए बनने से कोई और नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं रोक सकता, सीए बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो बस मेहनत करते रहो, लगे रहो, कुछ भी हो जाए, कैसा भी हो जाए, हमें अंत तक भिड़े रहना है और लगे रहना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ सकते हैं साहब। अब आते हैं fair value of identifiable net assets revaluation. जो अभी हमने रीवैल्यूएशन का एक एडजस्टमेंट देखा था कि यहां पर हम रीवैल्यूएशन करते हैं, अपनी असेट्स लायबिलिटीज का रीवैल्यूएशन करते हैं। फंडा सिंपल है, फंडा ये है, फंडा ये है कि आप, आप फर्स्ट अप्रैल और थर्टी फर्स्ट मार्च का आपको पूरे साल भर का डेटा दिया हुआ है और आपका डेट ऑफ एक्विजिशन फर्स्ट अक्टूबर का है। आपको इस दिन नेट असेट्स चाहिए, इस दिन आपको fair value of net assets चाहिए। Fair value of net assets इस दिन के आपको चाहिए, तो आप क्या करोगे, आप इक्विटी कैपिटल आप, आपने ले लिया स्टेटमेंट से, फिर उसके बाद आपने अदर इक्विटी के बैलेंसेस भी ले लिए after time adjustment, time adjustment करके। आप जानते हो स्टिल जो आपका ये नेट असेट्स आया है ना, ये नेट असेट्स आपका बुक वैल्यू पर है, ये स्टिल आपका नेट असेट क्या है, बुक वैल्यू पर आपका ये नेट असेट है। आप इसमें क्या, जब तक आप इसमें अपनी असेट के रीवैल्यूएशन गेन और लॉस बुक नहीं कर लेते, जो कि असेट आपकी मार्केट में आपकी किस वैल्यू पर है, आप अपने असेट का रीवैल्यूएशन गेन लॉस बुक नहीं कर लेते, तब तक आपको नेट असेट्स फेयर वैल्यू पर नहीं मिल पाएगी। तो कहने का मतलब मोरल ऑफ द स्टोरी कि डेट ऑफ एक्विजिशन पर आपको रीवैल्यूएशन गेन लॉस निकालना पड़ेगा। डेट ऑफ एक्विजिशन पर जब आप रीवैल्यूएशन गेन और लॉस निकालोगे तो इस दिन आप fair value of assets liabilities को कंपेयर करोगे, book value of assets liabilities को कंपेयर करोगे सेम डीओए के दिन।
और जो भी यहां पर आपको कंपैरिजन में मिलेगा वो आपका रिवैल्यूएशन गेन लॉस होगा, जिसके कारण आपकी नेट असेट बढ़ सकती है तो नेट असेट गिर सकती है, गेन है तो नेट असेट बढ़ेगी, लॉस है तो नेट असेट गिरेगी। तो ये आपको करना होता है। अब ये करने के लिए आपको डेट ऑफ एक्विजिशन का आपको फेयर वैल्यू क्वेश्चन में दिया होगा, क्वेश्चन में आपको ये दिया होगा, पर आपको बुक वैल्यू हो सकता है ये ना दिया जाए, हो सकता है आपको बुक वैल्यू सिर्फ क्लोजिंग दिया जाए और डेप्रिसिएशन का रेट दे दिया जाए। बहुत ही ईजी है, अगर आपको क्लोजिंग बैलेंस बुक वैल्यू दिया है, डेप्रिसिएशन का रेट दिया है, तो आप इसकी रिवर्स वर्किंग करके ओपनिंग बैलेंस लेके आ, लेके आ सकते हो। और अगर आपको ओपनिंग बैलेंस मिल गया तो फर्दर डेप्रिसिएशन का यूज करके, रेट का यूज करके फर्दर टिल डीओए तक का डेप्रिसिएशन माइनस करके आप यहां पर बुक वैल्यू ला सकते हो। तो वही बोला गया है कि जब आप ऐसा कोई एडजस्टमेंट करोगे तो आपको करना क्या पड़ेगा, आपको करना क्या पड़ेगा, आपको रिवैल्यूएशन प्रॉफिट लॉस निकालना है, ठीक है ना, रिवैल्यूएशन प्रॉफिट लॉस निकालना है आपको। रिवैल्यूएशन प्रॉफिट लॉस निकालने के लिए आपको बुक वैल्यू डीओए का चाहिए प्लस माइनस आपको फेयर वैल्यू डीओए का होगा। आई बात समझ में कि नहीं? जो भी आपका रिवैल्यूएशन गेन लॉस आपको मिला, जो भी आपको रिवैल्यूएशन गेन लॉस मिला वो आपका प्री एक्विजिशन कॉलम में जाएगा। प्री एक्विजिशन कॉलम मतलब ये वाला कॉलम आपका, जब आप स्टेटमेंट बनाओगे तो आपके इस वाले प्री एक्विजिशन कॉलम में जाएगा, ताकि वो आपके net asset as on DOA की पोजीशन को जाके और स्ट्रॉन्ग कर दे, आपका नेट असेट आपका निकाल ले फेयर वैल्यू का। अब आपने अपनी असेट लायबिलिटी का फेयर वैल्यू तो कर लिया, अगर आपकी कोई पीपीई है तो उसके ऊपर आप एडिशनल डेप्रिसिएशन या सेविंग इन डेप्रिसिएशन निकालोगे, क्योंकि डेप्रिसिएशन भी कहीं ना कहीं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में फेयर वैल्यू पे लगना चाहिए। तो डेप्रिसिएशन भी कहीं ना कहीं फेयर वैल्यू पे लगना चाहिए, तो उसके हिसाब से आप डेप्रिसिएशन का भी एडजस्टमेंट करोगे। कितना डेप्रिसिएशन लगना चाहिए था should be charge on the fair value, कितना डेप्रिसिएशन लगना चाहिए था should be charge on the fair value for the post acquisition period, और कितना डेप्रिसिएशन लगा गया है for the post acquisition period. जो भी आप डेप्रिसिएशन का इफेक्ट दोगे वो आप पोस्ट एक्विजिशन पीरियड का दोगे, और ये इफेक्ट आपका सेकंड नंबर कॉलम, जो ये चेंजेस वाला कॉलम है, पोस्ट एक्विजिशन वाला कॉलम है, पोस्ट एक्विजिशन वाला कॉलम है, यहां पर जाएगा। ये जो आप रिवैल्यूएशन गेन और लॉस आप निकाल के डेप्रिसिएशन का एडजस्टमेंट करते हो, ये आप हमेशा टाइम एडजस्टमेंट के पहले, टाइम एडजस्टमेंट के बाद करोगे, ठीक है। अब ये सब करने की वजह से आपका defer tax asset, defer tax liability भी अफेक्ट करेगा, प्री वाले पीरियड में भी, पोस्ट वाले पीरियड में भी, बिकॉज ऑफ द डेप्रिसिएशन, ठीक है। आई मेरी बात समझ में? जैसे अगर आप देखोगे तो आपके पास यहां पर पीपी दिख रहा है थर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड का, ये पीपी थर्टी फर्स्ट मार्च का है और टेन परसेंट डेप्रिसिएशन है। तो बताइए पीपी आपका ओपनिंग बैलेंस कितना आ जाएगा, फिफ्टीन लाख का। अब आपका डेट ऑफ एक्विजिशन क्या है, डेट ऑफ एक्विजिशन आपका फर्स्ट जुलाई का है, तो फर्स्ट जुलाई का आपका डेट ऑफ एक्विजिशन है, तो आपको फर्स्ट जुलाई तक वापस से ओपनिंग में से डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ेगा, तो आपका मिल गया आपको fourteen lakh sixty two thousand five hundred. अब आप इसको कंपेयर करोगे फेयर वैल्यू के साथ, फेयर वैल्यू आपका है फेयर वैल्यू आपका है 16 लाख का, तो 16 लाख की फेयर वैल्यू के साथ कंपेयर किया तो आपका फेयर वैल्यू गेन आ गया और फेयर वैल्यू गेन आपका ये चला जाएगा प्री एक्विजिशन कॉलम में, प्री एक्विजिशन कॉलम में। अब इसके ऊपर आप टैक्स का इफेक्ट भी निकालोगे क्योंकि आपका गेन हुआ है, आप अपने असेट की बुक आप अपने असेट की बुक वैल्यू बढ़ा रहे बढ़ा रहे हो, जबकि टैक्स बेस आप अज्यूम करके चलोगे कि भाई टैक्स बेस तो वही होगा 1350, तो टैक्स बेस कम है, आपने अपनी बुक वैल्यू बढ़ाई है असेट में, असेट की बुक्स में अपनी कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में बुक वैल्यू आपने 16 लाख लिखी है, तो इसके चक्कर में आपका डीटीएल क्रिएट होगा और डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी बनेगा 25% का rate of interest, rate of tax दिया हुआ है, इसके हिसाब से इस फिगर के ऊपर आपका डीटीएल निकलेगा 34,375। डीटीएल भी आप इसी दिन बनाओगे तो आपके नेट असेट इससे गिर जाएंगे, इससे आपके अल्टीमेटली नेट असेट गिर जाएंगे। आया समझ में कि नहीं? फिर आगे चल के आप डेप्रिसिएशन की वर्किंग करोगे। मैंने कहा था कि डेप्रिसिएशन की वर्किंग सिर्फ पोस्ट पीरियड की होती है और आपके इस क्वेश्चन में पोस्ट पीरियड जो है वो 1 जुलाई के बाद का है, मतलब 9 मंथ्स का है। तो 9 मंथ्स के पीरियड का डेप्रिसिएशन का चार्ज कैसे निकालोगे कि डेप्रिसिएशन कितना लगना चाहिए फेयर वैल्यू पर, तो 16 लाख के ऊपर 9 मंथ्स का डेप्रिसिएशन कितना लगना चाहिए, 16 लाख के ऊपर 9 लाख का डेप्रिसिएशन, 9 मंथ्स का डेप्रिसिएशन 10% पे लगना चाहिए 1,20,000। और सिक्स, और एक्चुअली सब्सिडरी कंपनी ने डेप्रिसिएशन लगाया होगा, क्लोजिंग है 1350 और 1 जुलाई को वैल्यू है 1462,500, इन दोनों का डिफरेंस, तो डेप्रिसिएशन लगा होगा 112,500। तो हमें एक्सेस डेप्रिसिएशन लगाना पड़ेगा 7500 का। हम अगर एक्सेस डेप्रिसिएशन 7500 का लगा रहे हैं तो हम अपनी पीपी की वैल्यू आज गिरा रहे हैं बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, जबकि टैक्स बेस ज्यादा होगा, तो यहां पर अल्टीमेटली आपका डीटीएल रिवर्स होगा। जो डीटीएल आपने यहां क्रिएट किया था वो डीटीएल आपका रिवर्स हो जाएगा, तो वो डीटीएल आपका रिवर्सल हो जाएगा 1875, वो आप 1875 पोस्ट एक्विजिशन कॉलम में दिखाओगे और जो ऊपर आपको गेन हुआ था 34,375 वो आप अपने प्री कॉलम में दिखाओगे, ठीक है, डीटीएल वाला। आई बात समझ में? जब आप कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की बैलेंस शीट बनाओगे तो बैलेंस शीट बनाते वक्त भी आप पीपीई के अंदर उनकी रिस्पेक्टिव बुक वैल्यूज तो जैसे लेते हो वो ले गए, आप फेयर वैल्यू गेन का इफेक्ट सेकंड इफेक्ट यहां लेके आओगे और आप एडिशनल डेप्रिसिएशन का भी सेकंड इफेक्ट लेके आओगे। इसके अलावा आप डीटीए डीटीएल भी अलग से दिखाओगे। ये देखिए आपका डीटीए डीटीएल 32,500 दिखेगा क्योंकि आपने इतना डीटीएल बनाया और आपने इतना डीटीएल रिवर्स कर दिया, तो नेट डीटीएल आपका बाकी का दिखता रहेगा 32,500 का। ये हो गया आपका रीवैल्यूएशन का एडजस्टमेंट, ये हो गया आपका रीवैल्यूएशन का एडजस्टमेंट। यहां तक अगर आपको समझ में आ रहा है तो मुझे बताइए सब क्लियर है कि नहीं।
फिर उसके बाद हम बात करेंगे स्टेप एक्विजिशंस। स्टेप एक्विजिशन मतलब आपने फर्स्ट टाइम अक्वायर किया ट्वेंटी परसेंट, फिर आपने सेकेंड टाइम एक्वायर किया सिक्सटी परसेंट, इसको बोलते हैं स्टेप एक्विजिशन। कुल मिला के आपका एक्विजिशन एटी परसेंट हो गया, पर आपकी जो डेट ऑफ एक्विजिशन मानी जाएगी वो सेकंड एक्विजिशन के टाइम पर मानी जाएगी, और जो आपका फर्स्ट एक्विजिशन है, जो आपका फर्स्ट एक्विजिशन है उसको आप डेट ऑफ एक्विजिशन पर फेयर वैल्यू करोगे, डेट ऑफ एक्विजिशन पर आप उसको फेयर वैल्यू करोगे। आई बात समझ में कि नहीं? तो स्टेप एक्विजिशन का फंडा क्या होता है? स्टेप एक्विजिशन का फंडा ये होता है कि आपको दो जगह एडजस्टमेंट देने पड़ते हैं स्टेप एक्विजिशन के। जो आपने प्रीवियस एक्विजिशन किया है उसको आपको फेयर वैल्यू करना पड़ेगा और कॉस्ट ऑफ कंट्रोल की वर्किंग में आपको फेयर वैल्यू दिखानी पड़ेगी। अब मान लीजिए प्रीवियस, प्रीवियस इन्वेस्टमेंट का कैरिंग अमाउंट फाइव लाख था, आपने उसको फेयर वैल्यू करके सिक्स लाख कर दिया, तो आपने वन लाख रुपीस से आपने उसकी वैल्यू बढ़ा के आपने गुडविल और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज में इन्वेस्टमेंट सिक्स लाख रुपीस रखे, पर इसका सेकंड इफेक्ट भी तो आप दोगे। तो वन लाख रुपीस का, वन लाख रुपीस का सेकंड इफेक्ट आपके कंसोलिडेटेड पी एंड एल में जाएगा होल्डिंग कंपनी के, कहीं ना कहीं वन लाख रुपीस का प्रॉफिट बुक होगा पी एंड एल में। ठीक है, आई मेरी बात समझ में कि नहीं? तो अगर आप एंट्री के हिसाब से समझें तो आपने इन्वेस्टमेंट्स जब रीवैल्यू किए, आपने जब इन्वेस्टमेंट्स अपने आज फेयर वैल्यू पे ले रहे हो तो आपको गेन हो रहा है, तो उसका इफेक्ट एक इन्वेस्टमेंट में चला गया, एक पी एंड एल में चला गया, और डाउनवर्ड कर रहे हो तो पी एंड एल में डेबिट चला गया, इन्वेस्टमेंट क्रेडिट चला गया। क्लियर हुआ कि नहीं? तो इस तरीके से आपका पी एंड एल में भी उसका दूसरा इफेक्ट जाता है। जब आप goodwill gain from bargain purchase निकालते हो तो उसमें आप अपने इन्वेस्टमेंट्स में प्रीवियस इन्वेस्टमेंट की फेयर वैल्यू करते हो, मतलब मेरे एग्जांपल के अकॉर्डिंग आप सिक्स लाख रुपीस करोगे, आपने वन लाख रुपीस बढ़ा के कर दिया और वन लाख रुपीस का दूसरा इफेक्ट आप होल्डिंग कंपनी के कंसोलिडेटेड पी एंड एल में ले, लेके जाते हो। ये होता है। क्लियर? अब यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, investments in associate converted into subsidiary, investment in subsidiary. मतलब पहले आपका इन्वेस्टमेंट था थर्टी परसेंट और आपने फर्दर फिफ्टी परसेंट खरीदा, तो अब आपकी वो इन्वेस्टमेंट सब्सिडरी में बन गई। पहले जब आपका, आपका थर्टी परसेंट था तो आपका इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट था और आप इक्विटी मेथड लगा रहे थे। तो जब आपने पहले इक्विटी मेथड लगाया होगा तो आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स में आपने अपने इन्वेस्टमेंट्स को हर बार इक्विटी मेथड के हिसाब से रिवैल्यू किया होगा। जब आपने रिवैल्यू किया होगा तो रिवैल्यू करते वक्त आपने अपने इन्वेस्टमेंट्स की वैल्यू बढ़ाई होगी और सब्सिडरी के प्रॉफिट में आपका शेयर आप अपने पी एंड एल में लेके गए होगे। सब्सिडरी के ओसीआई में आपका जितना शेयर बनता है थर्टी परसेंट वो आप अपने ओसीआई में बुक करके लेके गए होगे। मतलब जब आपने इन्वेस्टमेंट को इक्विटी मेथड लगाया होगा तो आप अपने इन्वेस्टमेंट को, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ाई होगी। आपका मान लो एसोसिएट कंपनी प्रॉफिट कमा रहा है तो उस प्रॉफिट में आपका शेयर होगा।
आपके एसोसिएट कंपनी ने कोई प्रॉफिट ओसीआई में बुक किया है तो उसमें ओसीआई में भी आपका ओसीआई का जो शेयर होगा वो आप अपने ओसीआई में बुक करोगे। तो इक्विटी मेथड फॉलो करते वक्त आपने रिस्पेक्टिव इन्वेस्टमेंट की वैल्यू तो बढ़ाई होगी, पर उसका क्रेडिट इफेक्ट आपने अपने पी एंड एल और ओसीआई में डेफिनेटली डाला होगा। इस तरीके से आपने अपने इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ाई होगी। इक्विटी मेथड में डिटेल में आपको अभी नहीं समझा रहा हूं क्योंकि वो Ind AS 28 की बातें हैं, वो मैं बाद में आपको Marathon में समझाऊंगा। पर अभी मैं आपको यह कहना चाह रहा हूं कि आपने इक्विटी मेथड पहले से ही फॉलो करके रखा होगा 30% वाला। अब जब आपकी इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट कन्वर्ट हो रही है इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी में, तो अब आप क्या करने वाले हो? अब आप क्या करने वाले हो? अब आप क्योंकि इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी में कन्वर्ट कर रहे हो तो आप अभी तक सिर्फ इन्वेस्टमेंट शो कर रहे थे, पर अब आप कंसोलिडेशन में उस सब्सिडरी के जो कि पहले आपकी एसोसिएट थी उसके नेट असेट्स लेके आओगे। आप उसका, आप उसका आ, क्या बोलते हैं, नेट असेट लेके लेके आने के साथ साथ आप एनसीआई लेके आओगे। आप नेट असेट्स लेके आने के साथ साथ क्या करोगे, एनसीआई लेके आओगे। यहां मैंने एनसीआई लिखा नहीं है, टू एनसीआई। आप एनसीआई रिकॉर्ड करोगे, आप गुडविल रिकॉर्ड करोगे, ठीक है, आप गुडविल रिकॉर्ड करोगे, आप gain from bargain purchase record करोगे, मतलब कैपिटल रिजर्व रिकॉर्ड करोगे, ये कैपिटल रिजर्व, ठीक है, ये भी आपने कर लिया। सर ये आपने टू बैंक क्यों किया है? टू बैंक मतलब क्योंकि आपने जो अभी अभी जस्ट एक नया नया इन्वेस्टमेंट किया, इसीलिए टू बैंक, ये 50% वाला इन्वेस्टमेंट। टू इन्वेस्टमेंट क्यों किया है? टू इन्वेस्टमेंट मतलब जो ये पुराना वाला इन्वेस्टमेंट जो आपने इक्विटी मेथड पे रखा था, आपने उसको 30% वाला इन्वेस्टमेंट जो आपने इक्विटी मेथड पे मेंटेन किया था वो कर दिया, ठीक है। ऐसे केस में जो भी आपने पहले ओसीआई के बैलेंसेस एक्यूमुलेट करके रखे थे इक्विटी मेथड फॉलो करते वक्त, एसोसिएट कंपनी के ओसीआई के शेयर, ओसीआई के अंदर जो आपके शेयर थे वो आपने अपने ओसीआई में रखे थे, उन ओसीआई को भी आप रिक्लासीफाई करके पी एंड एल में लेके जाओगे अगर आपको Ind AS के हिसाब से अलाउड है तो। और अगर आपको Ind AS के हिसाब से अलाउड नहीं है तो आप उन ओसीआई के बैलेंसेस को डायरेक्टली रिटेन्ड अर्निंग में लेके जाओगे। तो कहने का मतलब मुद्दा यह है कि जब आप अपनी एसोसिएट को सब्सिडरी में कन्वर्ट करते हो तो पहले क्योंकि वो एसोसिएट थी तो आपने इक्विटी मेथड लगाया था, तो आपने अपने इन्वेस्टमेंट्स की वैल्यू बढ़ाई थी because of the profits in the associate, तो आपने रिस्पेक्टिव प्रॉफिट्स के फिगर भी अपने पी एंड एल में डाले थे या उसके ओसीआई के इनकम के फिगर अपने ओसीआई में डाले थे। अब आपके पास वो वाला ओसीआई का बैलेंस बढ़ा है जो आपको उस एसोसिएट कंपनी से शेयर मिला। जब आप अपनी कंसोलिडेशन करोगे, सब्सिडरी में कन्वर्ट करोगे, तो इक्विटी मेथड को डिसकंटिन्यू कर दोगे। तो इक्विटी मेथड को डिसकंटिन्यू करते वक्त ये जो ओसीआई के बैलेंसेस हैं आप इनको भी रिक्लासीफाई करके आइदर पी एंड एल में लेके जाओगे या फिर रिटेन्ड अर्निंग में लेके जाओगे। अगर पी एंड एल में लेके जाना अलाउड है रिस्पेक्टिव Ind AS के हिसाब से, जैसे आपके पास एफसीटीआर के बैलेंसेस थे, एक्सचेंज गेन, तो वो अलाउड है पी एंड एल में लेके जाना, तो वो आप पी एंड एल में लेके जाओगे। पर अगर आपके पास अलाउड नहीं है तो आप उसको डायरेक्टली रिटेन्ड अर्निंग में लेके जाओगे। जैसे मान लो रिवैल्यूएशन रिजर्व है तो रिवैल्यूएशन रिजर्व आपका रिटेन्ड अर्निंग में चला जाएगा। ये क्वेश्चन मैं आपको अभी करवा देता हूं, आपको क्वेश्चन करवाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं आपको क्या बोल रहा हूं। एग्जाम्पल तो आपके पास है ही सही, पर मैं अभी आपको क्वेश्चन करवा देता हूं।
वेट, हम्म, ये देखिए क्वेश्चन नंबर 117 है मास्टर प्रॉब्लम का। नोट्स आपको डाउनलोड से डाउनलोड करके मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन से। फर्स्ट अप्रैल को पी क्यू आर का 30% का इन्वेस्टमेंट था, उसने इन्वेस्टमेंट किया 8000 करोड़ में, तो ये हो गया कॉस्ट ऑफ 30% इन्वेस्टमेंट्स। पी क्यू आर अपने इन्वेस्टमेंट को अकाउंट फॉर कर रहा है इक्विटी मेथड के हिसाब से। थर्टी फर्स्ट मार्च 2012, मतलब एक साल कंप्लीट हुआ, एक साल कंप्लीट हुआ तो पी क्यू आर ने अपने इन्वेस्टमेंट को इक्विटी मेथड पे रिकॉग्नाइज करने के लिए क्या क्या किया, उसका शेयर ऑफ प्रॉफिट उसको मिला 30% के बराबर का 700। एक्सचेंज डिफरेंस, जो एसोसिएट में एक्सचेंज डिफरेंस पड़ा है ओसीआई में, उसने उसमें अपना शेयर लिया और एसोसिएट के रिवैल्यूएशन रिजर्व में ओसीआई में जो, अ, शेयर पड़ा, जो उसका शेयर है वो उसने लिया। कुल मिला के 850 से उसने अपने इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ा दी। तो उसने एंट्री की होगी investment account debit 850 to consolidated P and L to consolidated OCI. OCI में ले गया होगा वो 150 और बाकी यहां पर ले गया होगा वो 700। उसने इक्विटी मेथड फॉलो किया होगा। अब उसके इन्वेस्टमेंट आज बैलेंस शीट डेट पर हो गए होंगे 8850 के। अब उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद वो फर्दर द कैरिंग ये हो गया फर्स्ट अप्रैल 2012 नेक्स्ट ईयर के बिगनिंग में पी लिमिटेड ने अनदर 70% एक्वायर कर दिया। तो जो अनदर 70% एक्वायर किया 25,000 में, तो ये हमारा फर्दर इन्वेस्टमेंट आ गया। तो फर्दर इन्वेस्टमेंट 25,000 हो गया, ठीक है, फर्दर इन्वेस्टमेंट 25,000 हमारा हो गया। जो हमारा प्रीवियस इन्वेस्टमेंट था आज उसका बैलेंस इक्विटी के हिसाब से कितना है 8850, हम उसको डी रिकॉग्नाइज करेंगे। तो देखिए हमने आज पेमेंट किया टू कैश, हमने फर्दर इन्वेस्टमेंट किया 70% का। जो हमारा प्रीवियस इन्वेस्टमेंट था 30% का इक्विटी मेथड का, तो हमने वो डी रिकॉग्नाइज कर दिया 8850, क्योंकि हमने अपने इन्वेस्टमेंट्स को 8850 पे दिखा दिया होगा। ओसीआई में हमारा जितना बैलेंस पड़ा था 150, वो हमने रिवर्स कर दिया। ओसीआई का बैलेंस हमने देखिए ये 100 और ये 50, ये ओसीआई के बैलेंसेस हमने रिवर्स कर दिए 150। उसके बाद हमने सामने वाली कंपनी के नेट एसेट्स हम लेके आए। नेट एसेट्स हमारे फेयर वैल्यू के उसके 30,000 के, तो 30,000 के हमने नेट एसेट्स लेके आए हम उसके नेट एसेट्स हम 30,000 लेके आए। उसके साथ साथ fair value of 30% interest already owned, जिसका फेयर वैल्यू कितना था 9,000, fair value of 30% interest already owned 9,000 था। इससे हमने goodwill gain from bargain purchase की निकाला होगा। ये goodwill gain from bargain purchase के लिए हमने सीओसी निकाला होगा। सीओसी में हमने, आ, करंटली हमने कितना इन्वेस्टमेंट किया 25,000, करंट फेयर वैल्यू आपका 9,000 है और एनसीआई, एनसीआई नेट आइडेंटिफाइबल एसेट के प्रपोर्शन में हमने निकाला होगा। नहीं, हमने तो 100% खरीदा ना, तो एनसीआई निकालने की जरूरत ही नहीं है, सॉरी, हमने 100% खरीदा है, 30 और अभी हो गया हमारा 70, तो हंड्रेड, 100% है, तो एनसीआई हमारा कुछ नहीं हुआ होगा। टोटल कंसिडरेशन को हमने fair value of identifiable asset से कंपेयर किया तो हमारा गुडविल आ गया 4000, हमने 4000 का गुडविल रिकॉर्ड किया।
ये सब होने के बाद हमने देखा कि ये ओसीआई के बैलेंसेस को हम रिक्लासीफाई करके पी एंड एल में लेके जाएं क्या? भाई एफसीटीआर की बात करें तो वो अलाउड है, पर पीपी रिवैल्यूएशन रिजर्व अलाउड नहीं है, तो हमने पीपी रिवैल्यूएशन रिजर्व 50 को डायरेक्टली रिटेन्ड अर्निंग में ले गए। तो देखिए हम 50 को डायरेक्टली रिटेन्ड अर्निंग में ले गए और बाकी का पूरा बैलेंस हमारा पी एंड एल में चला जाएगा। जब हम ऐसा करेंगे तो जितना भी रिमेनिंग बैलेंस बचा, ये हमारा बैलेंसिंग फिगर, ये हमारा रिमेनिंग बैलेंसिंग फिगर जो भी बचा वो आपका पी एंड एल में चला गया। ये बैलेंसिंग फिगर 250 कैसे आया ये भी मैं आपको बताता हूं। एक तो जो प्रीवियसली हमने एक्सचेंज डिफरेंस का 100 रुपए बुक करके रखा था, हमने उसको रिक्लासीफाई किया, और इसके अलावा हमारे जो इन्वेस्टमेंट थे 8850 पे दिख रहे थे, हमने उसको आज जब फेयर वैल्यू किया 9000 पे, तो कहीं ना कहीं हमें 150 का और भी फायदा हुआ। तो 150 वो और 100 रुपीज का एक्सचेंज गेन जो हमने पी एंड एल में लेके गए, कुल मिला के 250 हम पी एंड एल में लेके गए। तो ये क्वेश्चन इस तरीके से हुआ। आई बात समझ में कि नहीं, क्लियर हुआ कि नहीं? तो इस तरीके से आपका जब एसोसिएट कंपनी सब्सिडरी में कन्वर्ट होता है तो ऐसा होता है। दो मिनट दीजिए बेटा, पानी पीना है मुझे, दो मिनट दीजिए। यस डियर ओमकार, मैं करवाऊंगा वो क्वेश्चन। ऑलराइट, आगे बढ़ रहा हूं मैं। Unrealised profit loss on assets stocks transferred within the group. Holding ने सब्सिडरी को स्टॉक सेल किया प्रॉफिट मार्जिन पर, वो स्टॉक सब्सिडरी के पास आज भी अनसोल्ड है कंसोलिडेशन डेट पर, तो उस स्टॉक के अंदर होल्डिंग कंपनी का प्रॉफिट शामिल होगा। तो क्या करेंगे, जिसने प्रॉफिट कमाया उसके पीएनएल से हटाओ। प्रॉफिट किसने कमाया, होल्डिंग ने, तो होल्डिंग के पीएनएल से हटाओ। वाइजा वर्सा उल्टा, सब्सिडरी कंपनी ने होल्डिंग कंपनी को गुड्स बेचे ड्यूरिंग द ईयर, और होल्डिंग कंपनी के पास वो गुड्स आज भी अनसोल्ड स्टॉक की तरह रखे हैं as on consolidation balance sheet date. Profit किसने कमाया, सब्सिडरी ने, जिसने प्रॉफिट कमाया उसके प्रॉफिट से हटाओ। तो प्रॉफिट सब्सिडरी ने कमाया तो सब्सिडरी के प्रॉफिट से हटाओ। तो इसी, इसीलिए सब्सिडी के प्रॉफिट से जब हम हटाएंगे, तो जब मैं आपको ये स्टेटमेंट करवा रहा था उसमें मैंने आपको यहां से elimination of unrealised profit upstream ये हटवाया था। तो सिंपल सा फंडा है, जो प्रॉफिट कमाएगा उसके प्रॉफिट उसके रिजर्व से हटेगा, जो प्रॉफिट कमाएगा उसके रिजर्व से हटेगा। अगर सब्सिडी कमाएगा तो हम, हम इस वाली वर्किंग से हटाएंगे, और अगर होल्डिंग कमाएगा तो होल्डिंग के directly consolidated reserve and surplus से हटेंगे। रिस्पेक्टिवली बैलेंस शीट के अंदर स्टॉक की वैल्यू में से भी प्रॉफिट हटाया जाएगा। ये वाला एक पॉइंट तो क्लियर हो गया। तो अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का तो सिंपल सा फंडा है, अनरियलाइज्ड का प्रॉफिट का सिंपल सा फंडा है। बट हाँ, इसमें भी यह है कि इसमें भी आपका डीटीए डीटीएल का इंपैक्ट आएगा, क्योंकि आप अपने स्टॉक की वैल्यू में से प्रॉफिट हटा रहे हो, मतलब कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में आप स्टॉक की वैल्यू चेंज कर रहे हो, पर उसका टैक्स बेस सब्सिडरी के अंदर तो कुछ और होगा, तो उस पर भी उसका डीटीए डीटीएल का इफेक्ट आएगा। तो ये वाली वाली सारी बातें की हुई हैं कि उसका डीटीए डीटीएल का भी effect definitely on the date of balance sheet आएगा। जब मैं आपको पूरा एक फुल फ्लैज कंसोलिडेटेड कंसोलिडेशन का क्वेश्चन करवाऊंगा इस मैराथन के लास्ट लास्ट में, तो आपको सब समझ आएगा। सारे एडजस्टमेंट्स मैं इकट्ठे करके आपको दिखाऊंगा, सारे के सारे एडजस्टमेंट्स आपको इकट्ठे करके दिखाऊंगा, ठीक है। यहां पर एक मुझे आपको दिखाना है, एक और इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है इसी के रिगार्डिंग, वो मैं आपको जरूर बताना चाहूंगा। अनरियलाइज्ड प्रॉफिट ऑन पीपीई, आइए ये वाला पॉइंट आपको दिखाता हूं। A limited which is involved in the business of selling capital equipment, a parent company, parent company ने sold a capital equipment costing rupees hundred. अब यहां पर गुड्स ना बेच के उसने कैपिटल इक्विपमेंट बेचा है, मतलब सामने वाली कंपनी उसको पीपीई रिकॉर्ड करेगी, पीपीई रिकॉर्ड करेगी तो उसको वो डेप्रिसिएशन भी क्लेम करेगी। तो ध्यान से सोचना, एक आपको ए का पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है और एक आपको सब्सिडरी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है। तो ए ने 100 लाख का इक्विपमेंट अपनी सब्सिडरी को सेल किया 120 में, तो मुझे बताओ प्रॉफिट किसने कमाया 20 लाख का, ए ने। तो हटाएगा कौन, ए हटाएगा। प्रॉफिट हटाएगा कौन, ए हटाएगा, प्रॉफिट इसने कमाया।
ठीक है, तो हटाने के लिए कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हटाने के लिए एंट्री क्या करेगा, consolidated P and L to PPE, consolidated P and L to PPE, वो हटाएगा 2020, पीपी की वैल्यू कम कर देगा उससे, ठीक है। The capital equipment is recorded as PP, useful life of the PP on the date of transfer was 10 year. अब सब्सिडरी कंपनी ने उस पीपी के ऊपर डेप्रिसिएशन लगाया होगा 10 इयर्स के हिसाब से 120 के ऊपर, जबकि डेप्रिसिएशन उसने कितना लगाया होगा 12 का, जबकि डेप्रिसिएशन कितना लगाना चाहिए 10 का। तो एक्सेस डेप्रिसिएशन सब्सिडरी ने अपने पी एंड एल में डाला होगा, तो सब्सिडरी ने ज्यादा डेप्रि-, ज्यादा डेप्रिसिएशन लगा लिया, तो डेप्रिसिएशन को रिवर्स करेंगे, रिवर्सल होगा। जब डेप्रिसिएशन को रिवर्स करेंगे तो पीपी की वैल्यू बढ़ेगी, तो सब्सिडरी के पॉइंट ऑफ व्यू से पीपी की वैल्यू वापस से हम 2 रुपीज से बढ़ाएंगे और डेप्रिसिएशन को रिवर्स करेंगे। डेप्रिसिएशन कहां चला गया होगा, सब्सिडरी के पी एंड एल में, और अगर सब्सिडरी के पी एंड एल में डेप्रिसिएशन चला गया होगा तो सब्सिडरी का पी एंड एल का 80% हिस्सा कहां जाता है, होल्डिंग के पास, और 20% हिस्सा कहां जाता है, एनसीआई के पास। तो होल्डिंग को उसका 80% मिलेगा 1.6 और बाकी एनसीआई को मिलेगा 0.4। तो अल्टीमेटली होल्डिंग के पी एंड एल में क्या क्या असर पड़ेगा, 20 रुपीज से अगर होल्डिंग का पी एंड एल माइनस हुआ है तो 1.6 से होल्डिंग का पी एंड एल ऐड हो रहा है। तो इस बेसिस पर अगर आप ये दोनों एंट्रीज को कंबाइन करोगे तो आपको ये एक सिंगल एंट्री समझ में आ जाएगी। इस तरीके से आपके कंसोलिडेशन में उसका इफेक्ट आएगा, ठीक है। फिर आगे की बात कर रहे हैं। अब ओवरऑल हम मेजर मेजर एडजस्टमेंट्स देख चुके हैं, रिवैल्यूएशन का देख लिया, डिविडेंड का देख लिया, प्रेफरेंशियल कैपिटल प्रेफरेंशियल डिविडेंड का देख लिया, स्टेप एक्विजिशंस देख लिया, सब्सिडरी कंपनी बन गई, हो पहले वो, अ, एसोसिएट कंपनी थी, अब वो सब्सिडरी कंपनी बन गई, वो देख लिया, अनरियलाइज्ड प्रॉफिट्स लॉसेस वगैरह देख लिए। अब हम कुछ चीज़ों को ये देख रहे हैं समराइज करते वक्त कि जब हम डेट ऑफ एक्विजिशन पर सामने वाली कंपनी के नेट असेट्स लेके आएंगे तो उन नेट असेट्स में डिफरेंट डिफरेंट असेट्स होंगी तो उसको कैसे कैसे वैल्यू करेंगे, लाइबिलिटीज होंगी तो कैसे कैसे वैल्यू करेंगे, और कुछ असेट लाइबिलिटी की वैल्यू अगर हमें एग्जैक्ट नहीं मिल रही तो हम एस्टिमेशन कर पाएंगे कि नहीं, उसके बारे में अभी हम बात करेंगे। आइए, तो सबसे पहले रिकॉग्निशन डेट पर, रिकॉग्निशन डेट पर हम सारे असेट्स लाइबिलिटीज को लेके आएंगे, ठीक है, ठीक है, लेके आएंगे। सर किस वैल्यू पे लेके आएंगे? ऑफकोर्स फेयर वैल्यू पे लेके आएंगे। Assets liabilities which are not recorded by acquiree, subsidiary company की बुक्स में जो असेट लाइबिलिटी नहीं है पर जो हमारे लिए वो असेट लाइबिलिटी की डेफिनेशन में आ रहा है, ठीक है ना, हमारे लिए shall also be recorded if they meet the recognition criteria as per acquirer. Acquirer के लिए अगर वो रिकॉग्निशन क्राइटेरिया मीट आउट कर रहा है तो वो रिकॉर्ड करेगा, मतलब अनरिकॉर्डेड असेट लाइबिलिटीज, ठीक है। कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटीज की बात करें तो कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी में बस इतना आपको याद रखना है कि अगर प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है, क्या है? प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है, not probable that outflow of economic resources will occur. अगर प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है, इवन दो आउटफ्लो का प्रोबेबिलिटी कम है, तो भी हम बिजनेस कॉम्बिनेशन के अंदर कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी को रिकॉर्ड करेंगे। ये एक इंपॉर्टेंट एक्सेप्शन है। कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी को कभी भी रिकॉर्ड नहीं किया जाता, कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी तो डिस्क्लोज किया जाता है, बट बिजनेस कॉम्बिनेशन की अकाउंटिंग में हम कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी को रिकॉर्ड करेंगे अगर वो क्या है, अगर वो प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है, even though outflow is not, outflow of economic benefits will occur, उसकी प्रोबेबिलिटी भले कम है, ठीक है। पर अगर आउटफ्लो रिलायबली मेजर नहीं हो पा रहा है तो एक अलग बात है। आउटफ्लो रिलायबली मेजर हो पा रहा है, आउटफ्लो होगा कि नहीं होगा उसके चांसेस कम है, तो भी आप रिकॉर्ड करोगे बिजनेस कॉम्बिनेशन की अकाउंटिंग में। इंडेमनिफिकेशन असेट, अगर एक्वायरी कंपनी एक्वायरर को, सब्सिडरी कंपनी होल्डिंग कंपनी को इंडेमनीफाई कर रही है फॉर एनी लायबिलिटी के लिए कि आगे चल के अगर कुछ हुआ तो हम आपको कॉम्पनसेट करेंगे, तो एक्वायरर कंपनी उस इंडेमनिफिकेशन असेट को भी रिकॉर्ड करेगा, सब्जेक्ट टू द कंडीशन की उसके रिस्पेक्ट में लायबिलिटी को हमने रिकॉर्ड किया होगा। अब अगर, अगर हम रिस्पेक्टिव लायबिलिटी रिकॉर्ड नहीं कर रहे तो हम इंडेमनिफिकेशन असेट को भी रिकॉर्ड नहीं करेंगे, ठीक है। ये वाली बात तो हो गई। अब आते हैं मेजरमेंट पर। एक्वायरर कंपनी मेजरमेंट कैसे करेगा? जनरल रूल ये कहता है कि आप मेजर करोगे फेयर वैल्यू पर, सारे असेट्स लायबिलिटीज को मेजर करोगे फेयर वैल्यू पर। पर और अच्छा, इसके अलावा एनसीआई को आप मेजर करोगे आइदर फेयर वैल्यू मेथड या तो proportion of net assets method पर, ये भी ठीक है, ठीक है। ये हो गया आपका एनसीआई का। Income tax related assets subsidiary company के डीटीए डीटीएल कैसे मेजर करोगे? उसके Ind AS 12 लगाकर, respective Ind AS. DBO related employee benefit वाली लायबिलिटीज को कैसे मेजर करोगे? Ind AS 19 लगाकर। शेयर बेस्ड पेमेंट्स को कैसे मेजर करोगे? Ind AS 102 लगाकर। असेट्स हेल्ड फॉर सेल, अगर उसके सब्सिडरी की बुक्स में कुछ असेट्स हेल्ड फॉर सेल रखी हैं तो आप उसके ऊपर 105 लगाओगे। तो कुछ स्पेशल असेट्स हैं, लायबिलिटीज हैं, जिनको आप स्पेशल उनके रिस्पेक्टिव Ind AS के हिसाब से ही मेजर करोगे। बाकी जनरल रूल क्या है? Fair value. Date of acquisition पर, जिस दिन आप डेट ऑफ एक्विजिशन पर नेट असेट्स को मेजर कर रहे हो, अगर उस दिन किसी असेट लायबिलिटी को आप मेजर नहीं कर पा रहे हो, नॉट मेजरेबल, आप मेजर नहीं कर पा रहे हो, तो आप उसको सिर्फ एस्टिमेट कर लो या फिर आप उसको इग्नोर करके बाकी के नेट असेट निकाल लो। अब आपको 12 मंथ्स का पीरियड का टाइम दिया गया है, जिसको मेजरमेंट पीरियड विंडो बोला जाता है। 12 मंथ्स के अंदर अंदर अगर आपको लगता है कि वो असेट लायबिलिटी जिसको आप मेजर नहीं कर पा रहे थे, जिसको आप एस्टिमेट नहीं कर पा रहे थे, या जिसका आपने प्रीवियस कोई दूसरा एस्टिमेट लिया था, अब उसका वैल्यू कुछ और होना चाहिए। विद इन 12 मंथ्स अगर आपको इंफॉर्मेशन ऐसी मिली है जिससे आपको यह समझ में आ रहा है कि नाउ यू आर श्योर कि इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, तो ऐसे केस में आप अपनी असेट लायबिलिटीज में रिस्पेक्टिवली उस पॉइंट पर चेंज कर सकते हो और उसका इफेक्ट आप goodwill gain from bargain purchase में दोगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपको बोलूं कि डेट ऑफ एक्विजिशन पर मैंने नेट असेट्स को एस्टिमेट किया है because of some missing information, और मैंने नेट असेट्स को एस्टिमेट किया है फाइव करोड़ रुपीस का, ठीक है, और मेरा जो परचेज कंसिडरेशन है, परचेज कंसिडरेशन है वो फोर पॉइंट एट का है, और जो एनसीआई है वो ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से फाइव करोड़ का ट्वेंटी परसेंट वो मेरा वन करोड़ है, ठीक है। तो आप यहां पर क्या एंट्री पास करोगे, आप यहां पर एंट्री क्या पास की होगी आपने डेट ऑफ एक्विजिशन पर, आपने एंट्री पास की होगी net assets account debit five crore to investments four point eight to NCI one crore, तो ये फाइव पॉइंट एट ये आपका आ गया गुडविल, ये आपने गुडविल निकाल लिया पॉइंट एट। कहीं ना कहीं गुडविल भी आपका क्या है, ये एस्टिमेटेड गुडविल है, क्योंकि आपने नेट असेट को एस्टिमेट किया था। विद इन वन ईयर अगर आपको कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन मिल रही है और उसके हिसाब से आपको लग रहा है कि नेट असेट्स की वैल्यू तो फाइव करोड़ नहीं होनी चाहिए थी, नेट असेट्स की वैल्यू सिक्स करोड़ होनी चाहिए थी, तो आप यहां पर सिक्स करोड़ नेट असेट होनी चाहिए, तो आप बोलोगे कि ठीक है, अगर यही सिक्स करोड़, सिक्स करोड़ की वैल्यू अगर मुझे यहां मिल जाती तो मेरा एनसीआई कुछ और होता, मेरा गुडविल कुछ और होता, तो मैं उतने से चेंजेस कर लूंगा। आप यहां पर अलग से एंट्री पास करोगे, नेट असेट्स अकाउंट डेबिट, आपने वन करोड़ से वैल्यू बढ़ा दी, उसके कारण आपके एनसीआई भी पॉइंट टू से बढ़ गए, तो आप बोलोगे कि कोई बात नहीं, ऐसे केस में मैं एनसी नेट असेट्स बढ़ा रहा हूं, एनसीआई कर रहा हूं, और जो भी मेरा डिफरेंस आएगा वो गुडविल में जाएगा, क्योंकि मेरा अल्टीमेटली अगर मैं यही वर्किंग यही सिक्स करोड़ में वहां कंसिडर करता तो मेरा गुडविल जीरो होता, तो आज मैं गुडविल को रिवर्स कर रहा हूं। तो इसको बोलते हैं मेजरमेंट पीरियड। इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपको विद इन ट्वेल्व मंथ्स में इंफॉर्मेशन मिल गई, जिस इंफॉर्मेशन के बेसिस पर अब आपके नेट असेट्स की वैल्यू चेंज हो रही है, तो आप रिस्पेक्टिव चेंजेस एनसीआई और गुडविल कैपिटल में करोगे। पर अगर आपको बैलेंस ट्वेल्व मंथ्स के बाद अगर आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन मिलती है तो आप नेट असेट्स में चेंजेस तो करोगे, आप एनसीआई में चेंजेस तो करोगे, पर आप इसको एरर मानोगे, आप इसको Ind AS एट के हिसाब से एरर मानते हुए रिट्रोस्पेक्टिव चेंजेस करोगे, ठीक है। आप इसको Ind AS एट के हिसाब से रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट आपका इसको दोगे और ओपनिंग बैलेंस शीट आपको थर्ड बैलेंस शीट बनानी पड़ेगी। गाइस अंडरस्टूड और नॉट? ये आपको करना पड़ता है। चलिए उसके बाद ये खास ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, control obtained over a subsidiary without the transfer of consideration. हमने सब्सिडरी को टेक ओवर किया, कंसिडरेशन पे किया, पर कुछ तीन केसेस ऐसे हैं जहां पर बिना कंसिडरेशन पे किए हुए हमारा कंट्रोल हमें प्राप्त हो सकता है। पहला केस, पहला केस ये हो सकता है कि the acquiree repurchase sufficient number of own shares of existing investor. मान लो सब्सिडरी कंपनी ने अपने अदर शेयर होल्डर्स का बायबैक कर लिया, अदर शेयर होल्डर्स का बायबैक कर लिया, मेरे पास पहले से ही फोर्टी परसेंट शेयर था सब्सिडरी में, उसने अपने कुछ शेयर होल्डर्स का बायबैक कर लिया, जिससे मेरे पास अपने आप परसेंटेज बढ़ गया, फिफ्टी परसेंट से अबव हो गया। मतलब मैंने प्रीवियसली तो इन्वेस्टमेंट करके रखा था, पर अभी मुझे फर्दर इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ी, मेरा अपने आप इन्वेस्टमेंट बढ़ गया, अब मेरा इन्वेस्टमेंट परसेंटेज चेंज हो गया बायबैक के कारण, अदर शेयर होल्डर्स के बायबैक के कारण। Minority veto rights, minority share holders जो हैं, जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं, उन्होंने अपना वीटो राइट्स कर लिया, मतलब वो अपना आ, उनका उनका जो वोटिंग राइट्स है वो मान लो खत्म हो गया, कुछ शेयर होल्डर्स का वोटिंग राइट खत्म हो गया, जिसके कारण एग्जिस्टिंग जो हमारी होल्डिंग, जो हम इन्वेस्टर हैं, हमारा वोटिंग राइट बढ़ने से हमारा 50% से ऊपर चला गया। तीसरा स्पेशल केस है कि एग्रीमेंट के थ्रू, कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू हमने सब्सिडरी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, उसके बेसिस पर सब्सिडरी ने पूरा पूरा कंट्रोल हमें हमारे हाथ में दे दिया बिना कोई परसेंटेज ऑफ इन्वेस्टमेंट किए हुए, 0% पे इन्वेस्टमेंट किए हुए। तो कभी कभार कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पर, एग्रीमेंट के बेसिस पर हमें कंट्रोल दे दिया गया, जिसमें जब हम कंसोलिडेशन करेंगे तो एनसीआई हम 100% दिखाएंगे, 100% नेट एसेट्स लेके आएंगे पर एनसीआई भी 100% दिखाएंगे। Acquirer shall remeasure its existing equity interest, equity और ये अपना हम रीमेजर करेंगे अपने एनसीआई को, एनसीआई हम 100% दिखाएंगे, ठीक है। A Limited obtained control over B by contract alone. There is no stake of B held, uh, in B held by A. So while preparing consolidated financial statements, A will attribute 100% of net assets to the NCI of B. आई बात समझ में? ये हमने चीजें करी। Guys, understood or not? Goodwill का इंपेयरमेंट, जो गुडविल आप निकालते हो कॉस्ट ऑफ कंट्रोल से, आपको क्वेश्चन में बोलेगा कि आप गुडविल का इंपेयरमेंट करिए, गुडविल को इंपेयर करिए, गुडविल को राइट ऑफ करिए। तो जब आप गुडविल का इंपेयरमेंट करोगे तो आपको पहले ये चेक करना है कि आपकी फुल गुडविल मेथड वाली गुडविल है या फिर आपकी पार्शियल गुडविल मेथड वाली गुडविल है। मतलब आपने एनसीआई को फेयर वैल्यू के हिसाब से निकाला था या फिर आपने एनसीआई को प्रोपोर्शनेट नेट असेट मेथड से निकाला था। अगर आपने एनसीआई को फेयर वैल्यू मेथड से निकाला था, अगर आपने एनसीआई को फेयर वैल्यू मेथड से निकाला था, तो ऐसे केस में जब आप गुडविल को राइट ऑफ करोगे तो गुडविल को राइट ऑफ करने से जो भी आपका लॉस आएगा उस लॉस में रिस्पेक्टिव शेयर एनसीआई का भी होगा, रिस्पेक्टिव शेयर एनसीआई का भी होगा। तो अगर मान लीजिए गुडविल 1 लाख रुपीस से गिर रही है और एनसीआई 20% है तो 20,000 एनसीआई में जाएगा और 80,000 लॉस चला जाएगा consolidated profit and loss of holding company, और गुडविल आपकी गिर जाएगी। पर यहीं पर अगर आपकी गुडविल पार्शियल गुडविल मेथड है, अगर आपकी गुडविल पार्शियल गुडविल मेथड है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो भी गुडविल अभी आपका, आपका जो इंपेयरमेंट हो रहा है वो गुडविल सिर्फ और सिर्फ होल्डिंग कंपनी को बिलोंग करता है। तो पार्शियल गुडविल मेथड में जब भी आप गुडविल को, गुडविल का लॉस, इंपेयरमेंट लॉस बुक करोगे, वो पूरा का पूरा इंपेयरमेंट लॉस आपके होल्डिंग कंपनी के कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस में जाएगा, एनसीआई उसको बियर नहीं करेगा। बस इतनी सी बात आपको समझनी पड़ेगी। तो गुडविल को राइट ऑफ कर रहे हो, इंपेयरमेंट लॉस आ रहा है, इंपेयरमेंट लॉस का ट्रीटमेंट करने से पहले देख, देख लो कि गुडविल कौन सी वाली है, फुल गुडविल की पार्शियल गुडविल। पार्शियल गुडविल है तो पूरा पूरा लॉस होल्डिंग के रिजर्व एंड सरप्लस में लेके जाओ, और अगर फुल गुडविल है तो उस लॉस का दो हिस्सा करो, एनसीआई और, अ, होल्डिंग का शेयर और रिस्पेक्टिव में लेके जाओ।
इतना समझ में आया कि नहीं? आगे बढ़ते हैं। Change in the percentage of holding of parent company. Holding और पेरेंट कंपनी के परसेंटेज ऑफ होल्डिंग कंपनी या पेरेंट कंपनी में परसेंटेज चेंजेस हुए हैं। होल्डिंग कंपनी पेरेंट कंपनी के परसेंटेज चेंज हुए, मतलब पहले मेरे पास 80% शेयर था, अब मेरे पास 60% शेयर है, मैंने 20% शेयर बेच दिया। या पहले मेरे पास 60% शेयर था, अब मेरे पास 70% शेयर है, मैंने 10% खरीद लिया, मैंने 10% खरीद लिया। तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है, अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो इसको बोलते हैं change in percentage of holding company और पेरेंट कंपनी। होल्डिंग कंपनी या पेरेंट कंपनी के परसेंटेज में चेंजेस हो रहे हैं। तो यहां पर आपको दो बातें ध्यान देनी है कि हम सेल कर रहे हैं या फिर परचेज कर रहे हैं। परचेज करने वाली बातें बाद में करेंगे, पहले हम बात कर रहे हैं सेल करने की। सेल करने की बात कर रहे हैं, मतलब, मतलब ये हुआ कि मेरे पास पहले 80% था, मैंने सेल कर दिया 20%, या मेरे पास 80% था, मैंने सेल कर दिया 70%। अब दोनों में आपको क्या फर्क दिख रहा है? दोनों में आपको यह फर्क दिखना चाहिए कि 80% से 20% आपने सेल कर दिया, मतलब आपका कंट्रोल अभी भी आज है क्योंकि आपके पास 60% इन्वेस्टमेंट है। आपने यहां पर 80 में से 70% सेल कर दिया तो आपने पूरा कंट्रोल खो दिया, आपका ये लॉस ऑफ कंट्रोल हो गया। तो ये हो गया आपका विदाउट लॉस ऑफ कंट्रोल, ये हो गया आपका लॉस ऑफ कंट्रोल। दोनों में ट्रीटमेंट अलग-अलग होता है। यहां जब आप अपना सिर्फ 20% सेल कर रहे हो तो आप कंटिन्यू कंसोलिडेशन करते जाओगे, गुडविल आपका रखा रहेगा, आपका नेट असेट्स रखा रहेगा, आपका गेन फ्रॉम बार्गेन रखा रहेगा, वगैरह वगैरह। बस आप, आप जो आपने, आपने 20% बेच दिया है उतने से आपका एनसीआई बढ़ जाएगा। और यहां जब आप मैक्सिमम शेयर बेच रहे हो, आपका लॉस ऑफ कंट्रोल हो गया, तो आपको नेट असेट्स डी रिकॉग्नाइज करने पड़ेंगे, असेट लायबिलिटी सारे के सारे डी रिकॉग्नाइज करने पड़ेंगे, goodwill gain from bargain de recognise करना पड़ेगा, और ऐसे केस में जो भी प्रॉफिट लॉस होगा वो आपके पी एंड एल में जाएगा। यहां पर प्रॉफिट लॉस पी एंड एल में न जाके अदर इक्विटी में जाता है। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम इसमें एक पॉइंट, पहला पॉइंट है फुल और पार्शियल डिस्पोजल, जिसमें आपका विथ लॉस ऑफ कंट्रोल हो रहा है। अगर आपका लॉस ऑफ कंट्रोल हो रहा है, मतलब आपने major part of the investment sale कर दिया, तो आप क्या करोगे? आप बेसिकली आपने सेल कर दिया तो bank account debit, sale proceeds आपको आ गई। आपने सेल कर दिया एटी परसेंट में से आपने सेवेंटी परसेंट सेल कर दिया, तो आपके पास जो रिमेनिंग टेन परसेंट रिटेन्ड है वो आप वापस से रिकॉग्नाइज करोगे अपने कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर इन्वेस्टमेंट में डेबिट क्यों कर रहा हूं, इन्वेस्टमेंट तो मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में पहले से ही डेबिटेड होंगे। बेटा वो आपके एसएफएस में डेबिटेड होंगे, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में तो आपने इन्वेस्टमेंट्स दिखाई नहीं है सब्सिडरी के, आप तो नेट असेट्स दिखा रहे हो। तो नेट असेट्स को आपने डी रिकॉग्नाइज कर दिया, आपने गुडविल को डी रिकॉग्नाइज कर दिया, आप एनसीआई को डी रिकॉग्नाइज कर दिया, और ये सब डी रिकॉग्नाइज करने के बाद जो आपका रिटेन्ड इन्वेस्टमेंट है, जो कि जिसमें कंट्रोल नहीं है, वो आप वापस से रिकॉग्नाइज कर रहे हो आज के फेयर वैल्यू पर।
और इसमें कैपिटल रिजर्व को डी रिकॉग्नाइज कर दिया, इसमें जो भी डिफरेंस आया वो डिफरेंस आपका पी एंड एल में जाएगा। कुल मिला के कंसोलिडेशन करते वक्त जो आपने असेट लायबिलिटी बुक की थी सब्सिडरी की वो डी रिकॉग्नाइज करोगे, goodwill gain from bargain purchase de recognise करोगे, बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा और इन्वेस्टमेंट जो रिटेन पोर्शन है वो वापस से दिखेंगे फेयर वैल्यू पर, आपका प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा बैलेंस। बट यहीं पर अगर आपने सिर्फ थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट बेचा है जिसमें आपका कंट्रोल आज भी एग्जिस्ट करता है तो आप कुछ भी डी रिकॉग्नाइज नहीं करोगे, उल्टा एनसीआई बढ़ा दोगे। आप उल्टा क्या करोगे, एनसीआई आप बढ़ा दोगे। यहां पे देखिए, if some holding is disposed control not lost, आप एनसीआई इतने से बढ़ा दोगे। आपने आपने सेल किया तो cash account debit to NCI और जो भी डिफरेंस आएगा वो डिफरेंस आपका अदर इक्विटी में जाएगा। सर एनसीआई कितने अमाउंट से बढ़ाएंगे? एनसीआई आपको बढ़ाना पड़ेगा जो भी जिस दिन आपने सेल किया उस दिन नेट असेट्स और गुडविल की वैल्यू क्या थी उसके प्रपोर्शन में। मतलब अगर आपने ट्वेंटी परसेंट पोर्शन बेचा है तो twenty percent of net assets plus goodwill आप उतने से एनसीआई बढ़ा दोगे। अब इसका उल्टा, हमने मान लो फर्दर शेयर खरीदे, पहले से ही हमारे पास सेवेंटी परसेंट था, हमने टेन परसेंट और खरीदे, कंट्रोल तो हमारे पास पहले से ही था, नेट असेट तो हम हंड्रेड परसेंट पहले से ही दिखा रहे थे, goodwill gain from bargain purchase हम पहले से ही दिखाते थे, एनसीआई हम पहले थर्टी परसेंट दिखा रहे थे, अब एनसीआई को कम करना पड़ेगा, एनसीआई अब ट्वेंटी परसेंट दिखेगा तो टेन परसेंट से एनसीआई कम हो जाएगा और एनसीआई प्रोराटा बेसिस पर कम होगा। मतलब अगर आपका एनसीआई नाइन हंड्रेड था बेस्ड ऑन थर्टी परसेंट, तो अब आपका एनसीआई टेन परसेंट मुझे कम करना है तो आपका इतने से कम हो जाएगा प्रोराटा बेसिस पर, और टू कैश, टू कैश क्योंकि मैंने परचेज किया, जो भी डिफरेंस आएगा वो डिफरेंस वंस अगेन आपका अदर इक्विटी में जाएगा। तो कुल मिला के अगर आपका लॉस ऑफ कंट्रोल नहीं हो रहा है तो इस तरीके से एनसीआई में चेंजेस होंगे और अदर इक्विटी में जाएगा। एनसीआई में अगर एनसीआई कम हो रहा है तो प्रोपोर्शनेटली कम हो रहा है, एनसीआई बढ़ रहा है तो नेट असेट्स और गुडविल के प्रोपोर्शन में बढ़ रहा है। ठीक है, एक छोटा सा पॉइंट है, loss of control of a subsidiary in two or more transactions. मान लीजिए आज मैंने ट्वेंटी परसेंट सेल किया, मेरे पास कुल मिला के एटी परसेंट है, आज मैंने ट्वेंटी परसेंट सेल किया, मैंने पंद्रह दिन बाद फिफ्टी परसेंट और सेल कर दिया, आज मैंने ट्वेंटी परसेंट सेल किया, मैंने फिफ्टीन डेज बाद फिफ्टी परसेंट और सेल कर दिया, तो मेरा कंट्रोल तो लॉस हो गया। पर जब मैंने स्टार्टिंग में सिर्फ ट्वेंटी परसेंट सेल किया था तब मेरा कंट्रोल लॉस नहीं हुआ था। तो क्या मैं दो बार अलग अलग अकाउंटिंग फॉलो करूंगा? मैं मतलब आज बिना लॉस ऑफ कंट्रोल वाली अकाउंटिंग फॉलो करूं और मैं पंद्रह दिन बाद फिर लॉस ऑफ कंट्रोल वाली अकाउंटिंग फॉलो करूं? देखा जाएगा कि क्या ये दोनों ट्रांजेक्शन कहीं ना कहीं पहले से ही प्री प्लान थे, क्या ये कंडीशंस फुलफिल हो रही हैं, प्री प्लान थे, एक ही कस्टमर को बेचे गए, एक ही एक ही परचेजर को दिए गए, अगर हाँ तो आप इसको फिर पूरी तरीके से एक ही ट्रांजेक्शन मानते हुए आप बोलोगे फुल लॉस ऑफ कंट्रोल और आप फुल लॉस ऑफ कंट्रोल की अकाउंटिंग करोगे। अब आप अकाउंटिंग कब करोगे वो डिपेंड करता है कि आपने कंट्रोल लूज कब किया। जिस दिन आपने ट्वेंटी परसेंट बेच दिया था उसी दिन आपने कंट्रोल लूज कर दिया था कि आपने फॉर एग्जांपल आपने पंद्रह दिन बाद कंट्रोल लूज किया, तो जिस दिन आपने कंट्रोल लूज किया उस दिन आप अकाउंटिंग करोगे। गाइस अंडरस्टूड और नॉट?
देखिए, MN Limited was holding 80% stake in UV. Now MN wants to dispose of its entire holding in UV. It can do in the following ways. Option 1, sell entire 180%. पहला ऑप्शन तो क्लियर है, मैं पढ़ूंगा नहीं। Option 2, sell 25% stake in a transaction and the remaining 50% in another transaction. In this case, gain or loss on sale of 25% would be recognized directly in the equity since it will be sale of stake without loss of control. When the remaining 50% stake is sold, then the gain of pertaining to that stake will be recognized in P&L. ये नॉर्मली होता है कि भाई जब आपने पहली बार बेचा तो आपका अदर इक्विटी में चला गया, जब आपने दूसरी बार बेचा तो आपका लॉस ऑफ कंट्रोल हो गया तो पी एंड एल में चला गया। बट इसका एक्सेप्शन क्या है? इसका एक्सेप्शन ये है कि आप अगर इसको एक ही सिंगल ट्रांजेक्शन मान रहे हो तो सिंगल ट्रांजेक्शन मानते वक्त आप इसको क्या करोगे, आप पूरा गेन पी एंड एल में लेके जाओगे। तो जब आपका, जब आपका फर्स्ट ट्रांजेक्शन हुआ, जब आपका पहला ट्रांजेक्शन हुआ, मान लो आपका कंट्रोल उस टाइम पे लूज नहीं हुआ था, तो आपने सिर्फ एंट्री पास कर दी कि bank account debit to advance collected, to advance collected, मतलब आपने पहला ट्रांजेक्शन जब किया ट्वेंटी, आपने अपना 25% स्टेक बेचा तो आपको पैसे मिले, आपने उस टाइम पर बस एंट्री कर दी bank account debit to advance collected. जब आपने सेकंड ट्रांजेक्शन किया तो सेकंड ट्रांजेक्शन के टाइम पर आपने बोला भाई बैंक अकाउंट डेबिट, जब आपने सेकंड ट्रांजेक्शन किया बैंक अकाउंट डेबिट वो 55% वाला, यहाँ 25% वाला। अब आप एडवांस कलेक्टेड को रिवर्स कर दो, एडवांस कलेक्टेड को रिवर्स कर दो, आपने लाइबिलिटी को रिवर्स कर दिया, आपने असेट को रिवर्स कर दिया, आपने गुडविल को रिवर्स कर दिया, और जो भी इसमें डिफरेंस आया वो डिफरेंस आपने पी एंड एल में डाल दिया, आपने डिफरेंस पी एंड एल में डाल दिया। उल्टा भी हो सकता है, आपने बोला मुझे जब मैंने फर्स्ट ट्रांजेक्शन किया तभी मैं कंट्रोल लूज कर बैठा था, तो जब आपने फर्स्ट ट्रांजेक्शन किया तभी आप कंट्रोल लूज कर बैठे थे, पर आपको मिले तो 25% है, बाकी 55% नहीं मिले, तो यहां पर आप ये वाली पूरी एंट्री करोगे, साथ साथ 55% का रिसीवेबल वाला एंट्री कर लोगे। ऐसा होता है गाइस, अंडरस्टूड और नॉट? और ये कब करोगे, ये कंडीशन फुलफिल हो जाने पर, मतलब कुल मिला के ये कंडीशन जब आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि बेसिकली हमारा इंटेंशन है इकट्ठा सेल करने का, पर कुछ रीजंस की वजह से हम पार्ट्स पार्ट्स में सेल कर रहे हैं, ठीक है गाइस। टेल मी, यहां तक आपको समझ में आया कि नहीं? बोलो बच्चों, यहां तक समझ में आया कि नहीं? अब हम चलेंगे चेन होल्डिंग में। चेन होल्डिंग बचा है, चेन होल्डिंग में मुझे बहुत ही छोटा सा एडजस्टमेंट होता है। चेन होल्डिंग पता नहीं क्यों कुछ बच्चे डरते हैं, पर चेन होल्डिंग में बहुत छोटा सा एडजस्टमेंट होता है। फिर शेयर बेस्ड पेमेंट अवार्ड्स, ये भी बहुत छोटा सा है। उसके बाद कुछ कुछ चीज़ें बड़ी बची हैं, कुछ कुछ चीज़ें छोटी बची हैं। रिवर्स एक्विजिशन और सीसीबीसी में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, बाकी की छोटी छोटी चीज़ें बची हुई हैं वो अपन करेंगे, ठीक है। चलिए तो अब हम चेन होल्डिंग में चलेंगे। चेन होल्डिंग करने से पहले मुझे 2 मिनट का टाइम दीजिए, just give me 2 minutes, just give me 2 minutes. आप भी 2 मिनट का टाइम ले लो, फिर अपन कंटिन्यू करते हैं।
हेलो, यस, अब चलते हैं चेन होल्डिंग पे। चेन होल्डिंग क्या होती है? होल्डिंग कंपनी ने सब्सिडरी में 80% का इन्वेस्टमेंट किया, ये हो गया आपका डायरेक्ट सब्सिडरी। फिर सब्सिडरी कंपनी ने सब सब्सिडरी में मान लीजिए 70% का इन्वेस्टमेंट किया, ठीक है। तो जो सब सब्सिडरी कंपनी है वो इस एच लिमिटेड की इनडायरेक्ट सब्सिडरी हो गई, और वो उसका परसेंटेज कैसे निकालेंगे? हम निकालेंगे होल्डिंग का इन्वेस्टमेंट, होल्डिंग का इन्वेस्टमेंट एसएस में इनडायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कैसे कैसे निकलेगा? 70 का 80%, 70 का 80% मतलब 56% इस तरीके से। और इसका मतलब एसएस लिमिटेड के एनसीआई कितने हो गए? 44%। अब पूरे चेन होल्डिंग में जैसे नॉर्मल क्वेश्चन सॉल्व करते हो वैसे सॉल्व करना, सिर्फ एक छोटी सी बात को ध्यान देना, सिर्फ छोटी सी बात को ध्यान देना, सुनो ध्यान से। जब तुम कॉस्ट ऑफ कंट्रोल की वर्किंग करोगे तो कॉस्ट ऑफ कंट्रोल की वर्किंग तुम होल्डिंग कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से करना, होल्डिंग कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तुम एक तो अपनी डायरेक्ट सब्सिडरी का कॉस्ट ऑफ कंट्रोल निकालोगे और एक तुम अपनी इनडायरेक्ट सब्सिडरी का कॉस्ट ऑफ कंट्रोल निकालोगे। यहां जब तुम अपना इन्वेस्टमेंट करोगे, यहां जब तुम अपना इन्वेस्टमेंट दिखाओगे तो इन्वेस्टमेंट तुम्हारा ये तो बिल्कुल डायरेक्ट जो है ठीक है, पर यहां पर जो इन्वेस्टमेंट है उसको तुम थोड़ा सा सोच समझ के करना। ध्यान से देखो, मैं तुम्हें चेन होल्डिंग का क्वेश्चन दिखाता हूं।
ये चेन होल्डिंग का क्वेश्चन है। यहां पर Sun limited, Moon limited, Light limited, ये एक अल्टीमेट पेरेंट कंपनी है, तुम्हें कंसोलिडेशन इसके पॉइंट ऑफ व्यू से करना है। अब यहां देखो share in light light limited कौन दिखा रहा है? मून। हालांकि लाइट लिमिटेड में सन ने भी डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किया है, नीचे परसेंटेज बता रहा होगा, तो हमने परसेंटेज निकाल ली है कि सन का 80% है मून में, मून का 60% है लाइट में, और सन का 30% है लाइट में। ठीक है, आपको क्या करना है, जब आप सीओसी बनाओगे यहां पर तो आप क्या करोगे, investment by Sun, investment by Sun किसमें, इन मून। तो भाई आपने मून में, सन ने मून में कितना इन्वेस्टमेंट किया, 90, तो आपने 90 दिखा दिया। इन लाइट, लाइट में सन ने कितना इन्वेस्टमेंट किया है, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कितना है, 40, तो आपने 40 दिखा दिया डायरेक्ट। डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में कोई दिक्कत नहीं है, पर जो इन्वेस्टमेंट मून ने लाइट में किया है वो कितना है, 50। अब मुझे बताओ, मून के जितने भी असेट्स लाइबिलिटीज हैं, चाहे ये वाला क्यों ना हो, इसमें सन का कितना हिस्सा है? सन का तो 80% हिस्सा है ना। मून लिमिटेड के सारे असेट लाइबिलिटी में सन का 80% शेयर है, तो इसीलिए इस 50,000 के दो हिस्से होंगे, 80% सन का और 20% एनसीआई ऑफ मून का, मून के एनसीआई का। तो हम क्या करेंगे, 50,000 का 80%, 50,000 का 80% हम यहां 40,000 ले जाएंगे, जो कि हमारा इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है। तो पहला चेंज, पहला चेंज ये कि सीओसी बनाते वक्त जो भी तुम्हारा इनडायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है तुम वो प्रोपोर्शनेटली लेके जाओगे। अब तुम कितना छोड़ दिए तुमने, तुमने 10,000 छोड़ दिया, तो जो 10,000 तुमने छोड़ दिया वो तुम रिस्पेक्टिव एनसीआई की वर्किंग में ले जाओगे। जब तुम रिस्पेक्टिव एनसीआई बनाओगे मून का, हाँ मून का, लाइट का एनसीआई भी बनाओगे, पर मून के एनसीआई में जो जो तुम रखते हो नीचे माइनस कर दोगे प्रोपोर्शनेट इन्वेस्टमेंट्स इन मून। तो मून के प्रोपोर्शनेट इन्वेस्टमेंट में तुम 10,000 माइनस कर दोगे। बहुत सारे बच्चे डाउट पूछते सर माइनस क्यों करेंगे सर? माइनस इसलिए करेंगे बिकॉज इन्वेस्टमेंट का अपने आप में एक डेबिट बैलेंस होता है और एनसीआई का बैलेंस क्रेडिट होता है। तो इन्वेस्टमेंट का जो डेबिट बैलेंस होता है, जब तुम इसको एनसीआई में लेके जाओगे तो वो नेट ऑफ हो जाएगा। वो ये ट्रीट करता है कि मून को हमें कुल मिला के एनसीआई एक तरीके से होल्डिंग कंपनी के अपनी एक लाइबिलिटी होती है। होल्डिंग कंपनी एनसीआई को अपना लाइबिलिटी मानता है, पर मून होल्डिंग कंपनी बोलेगा कि भाई टेन थाउजेंड का लाइबिलिटी मेरा नहीं है क्योंकि उन्होंने उनके खुद के इन्वेस्टमेंट से वो तो सेट ऑफ हो जाएंगे। तो जो टेन थाउजेंड तुमने यहां कम दिखाए वो तुम रिस्पेक्टिव प्रोपोर्शनेट शेयर उसी के सब्सिडरी कंपनी के, डायरेक्ट सब्सिडरी कंपनी के एनसीआई में माइनस करके दिखाते हो। सिर्फ ये एक छोटा सा एडजस्टमेंट तुम्हें करना पड़ता है चेन होल्डिंग में, और कोई चेंज नहीं है। ध्यान से देख लो। अब अगर मैं तुम्हें बताऊं तो देखो क्या बोल रहा है कि वाइल कैलकुलेटिंग गुडविल और capital reserve of sub subsidiary, sub subsidiary मतलब ये वाला सब सब्सिडरी का, तो तुम क्या करोगे, टेक प्रोपोर्शनेट इन्वेस्टमेंट्स ओनली। यहां पर हमने इनडायरेक्ट वाला प्रोपोर्शनेट इन्वेस्टमेंट लिया, investment by subsidiary in sub subsidiary, मतलब मून ने जो लाइट में किया मल्टीप्लाई बाय पेरेंट का शेयर, क्योंकि सब्सिडरी के असेट्स लायबिलिटीज में पेरेंट का प्रोपोर्शनेट शेयर होगा तो आप प्रोपोर्शनेट इन्वेस्टमेंट लोगे। जितना भी आपने छोड़ दिया नहीं लिया, while calculating NCI of direct subsidiary मतलब मून वाला, deduct the remaining investment which is not taken in goodwill capital reserve calculation from NCI value. आप बाकी का माइनस करोगे, डिडक्ट करोगे एनसीआई वैल्यू से। बस इतना छोटा सा चेन होल्डिंग का एडजस्टमेंट है। आप ये जब सन मून वाला क्वेश्चन करोगे आपसे आराम से बन जाएगा। बस इसमें यही एक एडजस्टमेंट है छोटा सा, बाकी सब, बाकी सब सिंपल है। ये हो गया आपका चेन होल्डिंग। सो ये हो गया आपका चेन होल्डिंग। चेन होल्डिंग के बाद acquirers share based payment awards exchange for awards held by acquiree's employee. कुल मिला के एक्वायरी कंपनी मतलब सब्सिडरी कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स के लिए ईसॉप अनाउंस किया बिफोर एक्विजिशन, बट अब एक्वायरर मतलब होल्डिंग कंपनी सब्सिडरी कंपनी को टेक ओवर कर रहा है और साथ ही साथ कह रहा है कि तुम अपना ईसॉप रहने दो, मैं तुम्हारे एम्प्लॉयज के लिए नया ईसॉप दूंगा, नया ईसॉप दूंगा। तो इसमें दो बातें होती हैं, एक होता है ओल्ड अवार्ड फेयर वैल्यू, एक होता है new award, new award fair value. Old award मतलब जो सब्सिडरी कंपनी ने अनाउंस किया था, न्यू अवार्ड मतलब जो अब होल्डिंग कंपनी अनाउंस कर रही है, होल्डिंग कंपनी जो अनाउंस कर रही है। बस इसमें आपको क्या करना है, ये जो न्यू अवार्ड फेयर वैल्यू है ना, इसके आपको दो हिस्से करने हैं। एक निकालना है pre combination period, pre combination expense, और एक आपको निकालना है पोस्ट कॉम्बिनेशन एक्सपेंस। क्या बोला मैंने? Pre combination expense, post combination expense निकालना है। न्यू अवार्ड जो होल्डिंग दे रहा है ना अपनी तरफ से सब्सिडरी के एम्प्लॉइज को, उसके वो दो हिस्से करेगा, एक प्री एक पोस्ट। अब ये प्री कॉम्बिनेशन एक्सपेंस निकालेंगे कैसे? तो प्री कॉम्बिनेशन एक्सपेंस निकालने का फॉर्मूला क्या होगा? जो ओल्ड अवार्ड की फेयर वैल्यू है, ओल्ड अवार्ड की फेयर वैल्यू है उसको लेना है। मेरे पास यहां पर जगह कम पड़ रही है। ओल्ड अवार्ड मैं वापस से लिख देता हूं यहां पर, जो आपका प्री एक्सपेंस है ना उसको आप करोगे old fair value, old award की फेयर वैल्यू मल्टीप्लाई बाय कितना वेस्टिंग पीरियड एक्सपायर हो चुका है डिवाइडेड बाय कितना वेस्टिंग पीरियड टोटल होगा। Total vesting period, total vesting period कौन से अवार्ड का, ओल्ड अवार्ड का कि न्यू अवार्ड का, whichever is higher. Total vesting period higher of old और न्यू, ठीक है ना, total vesting period higher of old और न्यू। तो अगर मैं आपको बोलूं कि मान लीजिए, मान लीजिए कि ओल्ड अवार्ड नहीं, आई थिंक शायद दिया हुआ है यहां पर क्वेश्चन, ईसॉप वाला क्वेश्चन, हाँ एक क्वेश्चन में दिया हुआ है, मैं बताता हूं कहां पर है। एक आपका क्वेश्चन है प्रोफेशनल एंड डायनामिक, ठीक है, यहां पर प्रोफेशनल एक्वायर कर रहा है डायनामिक के शेयर्स, तो आप ध्यान से देखिए, ये देखिए Dynamic limited certain equity settled options, ठीक है, as per the original term vesting period was 4, तो वेस्टिंग पीरियड ओल्ड वाले का कितना है 4, ठीक है, और उसमें से 2 इयर्स ऑलरेडी हो चुके हैं। As per the replace award the vesting period is reduced to 1 year, मतलब जो वेस्टिंग पीरियड न्यू वाले का है उसका है 3। अब आपको ओल्ड ओरिजिनल अवार्ड दिया हुआ है, रिप्लेसमेंट अवार्ड दिया है, तो आपको 8 लाख रिप्लेसमेंट अवार्ड के दो हिस्से करने हैं, एक प्री हो जाएगा एक पोस्ट हो जाएगा। प्री कितना होगा, ओल्ड अवार्ड की फेयर वैल्यू मतलब 5 लाख मल्टीप्लाई बाय कितना पीरियड हो चुका है, 2 साल हो चुके हैं, divided by whichever is higher, 4 और 3, तो डिवाइड बाय 4, कितना आया 2.5। 8 में से 2.5 गया तो कितना बचा 5.5। इस 2.5 का क्या हिस्सा होगा, 2.5 को आप पीसी में ऐड कर दोगे, और इस 5.5 को फर्दर जो रिमेनिंग ईयर्स बचे हैं, रिमेनिंग ईयर्स बचे हैं उसमें पी एंड एल में चार्ज किया जाएगा पोस्ट कॉम्बिनेशन पीरियड। तो इस 2.5 को हम पीसी की कॉस्ट में ऐड कर देंगे। आई मेरी बात समझ में? इस तरीके से होता है अवार्ड का। क्लियर? तो ये हो गया आपका एक्वायरर्स का शेयर बेस्ड पेमेंट अवार्ड। अब एक और आइटम है pre existing relationship between acquirer and acquiree. Important है पर बहुत ही छोटी सी बात है, बहुत ही छोटी सी बात है। इसमें ना दो बातें मैं आपको समझाऊंगा, एक नॉन कॉन्ट्रेक्चुअल रिलेशनशिप्स और एक कॉन्ट्रेक्चुअल रिलेशनशिप्स।
कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप्स पर हमारे पास क्वेश्चन भी है मस्ट डू क्वेश्चंस में, और इनके ऊपर मैंने नीचे एग्जांपल भी दे रखे हैं। देखो कुल मिला के ऐसा है, अक्वायरर अक्वायरी होल्डिंग सब्सिडरी, मान लो एक्विजिशन से पहले होल्डिंग ने सब्सिडरी के ऊपर कोई केस फाइल करके रखा था, होल्डिंग ने सब्सिडरी के ऊपर कोई केस फाइल करके रखा था कि मैंने तुम्हारे ऊपर केस फाइल करके रखा है और मुझे तुमसे कॉम्पनसेशन चाहिए दस लाख रुपए का, पहले से ही कोर्ट में केस चल रहा है, कॉम्पनसेशन चल, मुझे तुमसे कॉम्पनसेशन लेना है दस लाख रुपए का, टेन लाख का। अब कोर्ट का डिसीजन पेंडिंग है, पर अब एक्विजिशन मैं, अब मैं तुम्हें टेक ओवर कर रहा हूं, आज के दिन मैं तुम्हें टेक ओवर कर रहा हूं, आज के दिन मैं तुम्हें टेक ओवर कर रहा हूं। जब मैं आज के दिन तुम्हें टेक ओवर कर रहा हूं तो ये जो कोर्ट वाला केस है अब तो ये खत्म कर देंगे ना हम, हम तो इसको आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कर लेंगे। तो मैंने तुमसे कितने कॉम्पनसेशन की डिमांड की थी, टेन लाख की, पर आज मैं तुम्हारी कंपनी को टेक ओवर कर रहा हूं, तो मैं तुम्हारी कंपनी के नेट असेट्स लेके आ रहा हूं, तो उसके बदले मुझे देना चाहिए तुम्हें पीसी। तो मान लो मुझे पीसी तुम्हें देना चाहिए नाइंटी करोड़, नाइंटी लाख रुपीस का, पर मैंने तुम्हें बोला कि भाई देखो मैं तुम्हें नाइंटी लाख दूं और वो टेन लाख रुपीस, वो टेन लाख रुपीस मान लो आज उसकी फेयर वैल्यू टेन लाख ही है, वो टेन लाख रुपीस जो मुझे तुमसे लेने थे वो माइनस काट के मैं तुम्हें एटी लाख दे रहा हूं। अब आपको क्वेश्चन के अंदर वो उलझाएगा, वो बोलेगा कि हमने पेमेंट किया, हमने नेट असेट्स टेक ओवर की, हमने एक्विजिशन किया और हमने पेमेंट किया, नेट पेमेंट किया हमने, नेट, नेट पेमेंट किया हमने एटी। अब आप बताओ क्या करोगे? ऐसे केस में आपको बस ये ध्यान रखना है कि जो भी प्री एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप्स थे एक्विजिशन से पहले के, उनको पीसी के साथ सेट ऑफ नहीं करने का है, उनकी वैल्यूज को हमें अलग से दिखाना है, उनको पीसी के साथ सेट ऑफ नहीं करना है। हम बोलेंगे कि हाँ भाई ठीक है, भले हमने नेट दिया एटी का, पर एक्चुअल में बनता कितना है नाइंटी, तो पीसी वुड बी नाइंटी ऑलवेज, मतलब पीसी को हम ग्रॉस वैल्यू पे ही करेंगे और जो टेन मुझे तुमसे लेना था उसकी मैं सेपरेट एंट्री पास करूंगा, compensation receivable account debit to income, ऐसा मैं उसकी सेपरेट एंट्री पास करूंगा। सेटलमेंट भले नेट हो रहा है पर पीसी हम ग्रॉस पे ही दिखाएंगे। आई बात समझ में? उल्टा, अब मान लो सब्सिडरी कंपनी ने होल्डिंग के ऊपर केस करके रखा था टेन लाख रुपीस का, मतलब तुम्हें मुझसे पैसे लेने हैं और अब मैं तुम्हारी कंपनी को टेक ओवर कर रहा हूं। जब मैं तुम्हारी कंपनी को टेक ओवर कर रहा हूं तो मैं तुम्हें पीसी भी दूंगा। अब देखो मैं तुम्हें, मुझे तुम्हें दो दो चीजें देनी चाहिए, मुझे पीसी भी देना चाहिए नेट एसेट्स के बदले और वो कॉम्पनसेशन भी देना चाहिए। तो ये भी दूं वो भी दूं, मिलाकर टोटल मैंने तुम्हें दे दिया हंड्रेड। क्या हंड्रेड पूरा का पूरा पीसी होगा? नहीं, इसमें से मैंने तुम्हें वो टेन लाख रुपीस पिछले कॉम्पनसेशन के दिए थे वो हटा दो तो पीसी आज भी नाइंटी होगा। तो कुल मिला के प्री एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप का इंपैक्ट तुम्हारे पीसी में नहीं आना चाहिए, बस ये बात की गई है। आई मेरी बात समझ में? तो इस तरीके से आपको करना है। तो आपको एज अ होल्डिंग कंपनी या तो कॉम्पनसेशन आपको लेना है सामने वाले से तो एंट्री करोगे कॉम्पनसेशन रिसीवेबल टू गेन, या तो आपको कॉम्पनसेशन देना है तो एंट्री करोगे loss account debit P and L account debit to compensation payable.
और इस कॉम्पनसेशन रिसीवेबल पेबल को पीसी से अलग रखोगे। ठीक है, समझ में आया? एक होता है ये वाला फंडा। ठीक है, बोलो बेटा क्लियर? एग्जाम्पल देख लोगे समझ में आ जाएगा। एक और दूसरा है, अब है कॉन्ट्रेक्चुअल रिलेशनशिप्स। कॉन्ट्रेक्चुअल रिलेशनशिप मतलब मान लीजिए होल्डिंग कंपनी ने सब्सिडरी को टेक ओवर करने से पहले उसको पहले दो चार साल पहले कोई फ्रेंचाइजी देके रखी थी, फ्रेंचाइज देके रखी थी, मैंने अपनी कोई फ्रेंचाइजी आपको देके रखी है और उसके बदले मैंने आपसे फ्रेंचाइजी फीस ली थी। अब वो फ्रेंचाइजी मैंने आपको देके रखी है पांच साल दस साल के लिए, अभी पूरा पीरियड खत्म हुआ नहीं है और मैं आपको बीच में ही टेक ओवर कर रहा हूं। जब मैं आपको बीच में ही टेक ओवर कर रहा हूं, जब मैं आपको बीच में ही टेक ओवर कर रहा हूं, तो ऐसे केस में, ऐसे केस में वो जो फ्रेंचाइजी एग्रीमेंट की फीस आपने मुझे दे रखी थी, कहीं ना कहीं वो भी तो मुझे आपको रीपे करनी पड़ेगी एज अ कॉम्पनसेशन। आई बात समझ में कि नहीं? मैं आपसे इनिशियली मैंने आपसे दो चार साल पहले आपसे मैंने आपको मैंने फ्रेंचाइजी अलाउ किया था और मैंने आपसे फीस लिया था और मैंने आपको अलाउ किया था कि आप मेरी दस साल तक फ्रेंचाइजी चला सकते हो। अब तो मैंने आपकी कंपनी को ही टेक ओवर कर लिया, तो आपकी कंपनी को जब मैंने टेक ओवर कर लिया तो जो फ्रेंचाइजी मैंने आपको दी थी वो फ्रेंचाइजी भी मैंने वापस ले ली, उसको बोलते हैं रीअक्वायर्ड राइट्स। आपसे मैंने फ्रेंचाइजी वो वापस ले ली, ठीक है। उस जो जो रीअक्वायर्ड राइट मैंने आपसे वापस ले ली है, फ्रेंचाइजी मैंने आपसे वापस ले ली, उसको तो मैं सेपरेटली रिकॉर्ड करूंगा नेट असेट्स के अलावा फेयर वैल्यू पे। पर आप मुझे क्या बोलोगे कि सर फ्रेंचाइज तो आपने दस साल के लिए दी थी, मैंने आपको फीस भी भरी है, पर आप तो बीच में ही आके टेक ओवर कर रहे हो, तो मुझे कॉम्पनसेशन चाहिए, तो मुझे उल्टा आपको कॉम्पनसेशन देना पड़ेगा। तो ये भी वही कॉम्पनसेशन अगर मुझे देना पड़ेगा तो मुझे उसकी अलग से एंट्री पास करनी पड़ेगी, loss account debit to compensation payable, और उस कॉम्पनसेशन को मैं पीसी में नेट ऑफ नहीं करूंगा, मैं पीसी अलग एंट्री करूंगा और कॉम्पनसेशन की एंट्री अलग करूंगा। आइए मैं आपको दिखाता हूं कि इसको कैसे करेंगे और वो कॉम्पनसेशन पेबल जो होता है उसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट फंडा है, वही बहुत इंपॉर्टेंट फंडा है। मैं आपको दिखा रहा हूं क्वेश्चन नंबर 125, 125 आइए, ये वही है प्री एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप्स। यहां क्या बोल रहा है, ABC acquires PQR for a consideration of 1 crore. अब आपको 1 करोड़ का कंसिडरेशन तो दिख रहा है कि भाई पीसी प्राइमा फेसी आपको कितना दिख रहा है, 1 करोड़, पर जरूरी नहीं कि 1 करोड़ सही हो। Four years ago ABC has granted a 10 year licence. Holding company ने ही सब्सिडरी को 10 साल का लाइसेंस दिया था, 10 इयर्स का लाइसेंस दिया था to operate in Europe. Cost of the licence was 250। तो लाइसेंस लेने के बदले हमने सामने वाले से फीस कितनी दी थी, 250 की। Contract allows either party to terminate the franchisee at a cost of unexpired initial fees plus 20%. Contract के अंदर लिखा है कि 10 साल खत्म होने से पहले कोई भी पार्टी अगर इसको कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट करेगी तो उसको पेनल्टी पे करना पड़ेगा। पेनल्टी कितना?
पेनल्टी वो जो इनिशियल फीस पे की गई थी उसके प्रोपोर्शनेट वैल्यू प्लस ट्वेंटी परसेंट के बराबर। मतलब अगर फीस पे की गई थी two lakh fifty thousand for ten years, तो हर साल का कितना हुआ? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो अगर कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो रहा है एट ईयर्स के बाद, तो प्रोपोर्शनेट वैल्यू आज भी कितनी बची होगी? Twenty five, twenty five, fifty, fifty, fifty thousand बची होगी। फिफ्टी थाउजेंड प्लस ट्वेंटी परसेंट मतलब सिक्सटी थाउजेंड का पेनल्टी बनता है, ठीक है। As the date, at the date of acquisition the settlement amount is one eighty. अब ध्यान से देखिए, कितने साल पहले हमने फ्रेंचाइज दी थी? फोर इयर्स अगो। तो अभी भी कितने साल बचे होंगे? सिक्स इयर्स। तो पहले तो आप पेनल्टी का वैल्यू निकालो, two fifty divided by ten into six, छह साल अभी बचे होंगे, तो two fifty divide by ten into six, ये बचे आपके one fifty. One fifty plus twenty percent तो कितना आता है? वन एटी। तो वन एटी का पेनल्टी बनता है। क्या लिखा है? लॉस ऑन कैंसिलेशन आपको कितना रिकॉर्ड करना है? लॉस ऑन कैंसिलेशन आपको रिकॉर्ड करना है lower of penalty payable as per the contractual terms, जो भी पेनल्टी आपको पे करनी चाहिए मतलब वन एटी, या दूसरा, दूसरा क्या, difference between the fair value of reacquired right, जो फ्रेंचाइज मैंने आपसे वापस ले ली आज उसकी फेयर वैल्यू कितनी है, minus proportionate value of the contract. तो जो फ्रेंचाइज मैंने आपसे ले ली, calculate uh, under the current uh, economic conditions at the current price it would uh, grant a six year franchise four fifty। तो आज फ्रेंचाइज की फेयर वैल्यू है फोर फिफ्टी। तो फेयर वैल्यू कितनी है? फोर फिफ्टी। फोर फिफ्टी में से क्या माइनस करना है? Proportionate value of the contract. Proportionate value of the contract मतलब टू फिफ्टी थी कॉन्ट्रैक्ट की टोटल वैल्यू टेन इयर्स के हिसाब से, तो सिक्स इयर्स के हिसाब से कितनी बचनी चाहिए? वन फिफ्टी। तो proportionate value of the contract कितनी बचनी चाहिए? थ्री लाख। तो थ्री लाख और one eighty whichever is lower, आपको उतने का लॉस बुक करना पड़ेगा और वो पोर्शन आपको पीसी से अलग करना पड़ेगा। आप लॉस बुक करोगे loss account debit to penalty payable या कॉम्पनसेशन पेबल, मतलब हमारे केस में वन एटी। तो वन एटी की आप एंट्री अलग से पास करोगे, one eighty is your compensation payable, और आप उसको पीसी से अलग करोगे। पीसी आपका जो टोटल मिला के आप जो वन करोड़ पे कर रहे हो ना, आप मान लोगे कि उस वन करोड़ में आप one, one lakh eighty thousand का तो कॉम्पनसेशन पे कर रहे हो, जिसको आपको यहां से हटाना है। तो आपका नेट पीसी आपका बचा नाइनटी एट पॉइंट टू का, नाइनटी एट पॉइंट टू का आपका नेट पीसी बचा। कुछ आया बात समझ में कि नहीं? कॉम्पनसेशन पेबल की जो एंट्री होगी वन पॉइंट एट की, वो होगी loss account debit to compensation payable, loss चला जाएगा होल्डिंग के पी एंड एल में, और नाइनटी एट पॉइंट टू आपका पीसी होगा, जिससे आप goodwill gain from bargain purchase निकालोगे सीओसी की वर्किंग में। ठीक है, तो ये होते हैं आपके प्री एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप्स। एक और छोटा सा टर्म है बेटा, डी मर्जर। डी मर्जर बहुत कम पूछा गया है, क्या पता एमसीक्यू वगैरह में पूछा लिया जाए। डी मर्जर मतलब जहां पर एक एग्जिस्टिंग कंपनी होती है वो अपने दो चार सेगमेंट्स को अलग कर रही है और वो न्यू कंपनी बनाकर उसको अलग से ऑपरेट करेगी, या फिर वो दो भाइयों का झगड़ा हो रहा है और वो बंटवारा कर रहे हैं। तो कुल मिला के डी मर्जर में क्या होता है कि एक ही कंपनी के दो हिस्से हो जाते हैं, कुछ portion of the business transfer हो जाता है न्यू कंपनी में। जो न्यू कंपनी होती है उसको बोलते हैं रिजल्टेंट कंपनी।
और जो एग्जिस्टिंग कंपनी के हिस्से हो रहे हैं उसको बोलते हैं डीमर्ज्ड कंपनी। उसको क्या बोलते हैं? डीमर्ज कंपनी। अब यहां फंडा क्या है, जो डीमर्ज कंपनी होगी वो जर्नल एंट्री क्या पास करेगी, वो बेसिकली उसकी असेट लायबिलिटी जा रही है और उसके बदले उसको कुछ नहीं मिल रहा है, उसकी लायबिलिटी अकाउंट डेबिट हो रहा है, टू असेट हो रहा है, टू असेट अकाउंट हो रहा है, और जो भी यहां पर उसका डिफरेंस आएगा वो उसका लॉस बुक हो जाएगा। डिफरेंस जो होगा वो लॉस बुक हो जाएगा, क्योंकि डीमर्ज कंपनी को एज अ कंसिडरेशन कुछ नहीं मिलता। ये कंपनी अपने कुछ यूनिट्स को ट्रांसफर कर रही है अदर कंपनी में, other company will be treated as the acquirer company और वो नेट असेट्स खरीदेगी और उसके बदले वो पीसी देगी शेयर होल्डर्स को, ना कि डीमर्ज कंपनी को। तो डीमर्ज कंपनी को कुछ नहीं मिलेगा। जो अदर कंपनी है, रिजल्टेंट कंपनी, वो एक तरीके से एक्वायरर कंपनी है, वो 103 एक्विजिशन मेथड फॉलो करेगी और वो एंट्री करेगी, वो एंट्री करेगी असेट्स को वो फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करेगी, लाइबिलिटीज को वो फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करेगी, पीसी से वो कंपेयर करेगी और goodwill gain from bargain purchase, gain from bargain purchase भी वो रिकॉर्ड करेगी। इस तरीके से नॉर्मल एंट्री होती है। तो ये होता है आपका डी मर्जर। डी मर्जर में कुछ खास नहीं है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन अगर आएगा तो सिंपल सा आएगा कि आप इन दोनों की अकाउंटिंग बताइए, इसके बुक्स में से जो असेट जा रही है उसको हटा दो, लाइबिलिटी जा रही है हटा दो, जो डिफरेंस आया वो उसके रिजर्व एंड सरप्लस में डाल दो। इसकी बुक्स में असेट फेयर वैल्यू पे लेके आओ, लाइबिलिटीज फेयर वैल्यू पे लेके आओ, इसने जो भी पीसी दिया है शेयर्स के फॉर्म में वो इक्विटी शेयर कैपिटल और सिक्योरिटी प्रीमियम में चला जाएगा। अगर पीसी इसने कैश के फॉर्म में दिया तो कैश में चला जाएगा और बाकी इसकी न्यू बैलेंस शीट बन जाएगी, goodwill gain from bargain purchase निकल जाएगा। बहुत ही ईजी टास्क है। बताइए यहां तक समझ में आया कि नहीं? नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है आपका common control business combination, CCBC. Common control business combination, CCBC, common control business combination, CCBC. Common control business combination basically जहां पर control does not transfer, it exist with the same entity. मतलब ऐसा ट्रांजिशन जहां पर कंट्रोल, जहां पर अगर मैंने अपने इन्वेस्टमेंट बेच भी दिए तो भी मेरे पास कंट्रोल आज भी मेरे पास ही है, पहले भी मेरे पास था, आज भी मेरे पास है, तो इसको बोलते हैं common control transition, common control business combination. या फिर, या फिर मिस्टर ए है और मिस्टर ए के पास दो अलग अलग कंपनीज में इन्वेस्टमेंट है, दोनों कंपनीज में उसका 50-50% से ऊपर इन्वेस्टमेंट है, एक ए लिमिटेड में एक बी लिमिटेड में, तो ये बेसिकली आपस में बच जाएगी common control entities, common control through A.
तो कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन में होता क्या है? कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन में हम basically acquisition method accounting follow नहीं करते, मतलब हम बुक वैल्यूज पे ही असेट एंड लायबिलिटीज को रिकॉर्ड करते हैं, हम कभी भी फेयर वैल्यू पे असेट्स लायबिलिटीज को रिकॉर्ड नहीं करते हैं। और यहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको यह समझना पड़ेगा कि हमें पीसी कैसे निकालना होता है। तो कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन के कई सारे डिफरेंट डिफरेंट केसेस हैं। Two companies merge and form a new company. आपकी दो कंपनीज मर्ज हो गई, A limited plus B limited is equal to A B limited, और दोनों दोनों मेंबर्स, दोनों के शेयर होल्डर्स का कॉमनली ए बी में कंट्रोल है। ऐसे केस में यहां पर इसको बोला जाएगा कॉमन कंट्रोल, अगर दोनों ए बी के अंदर दोनों का कॉमन कंट्रोल है तो। When the subsidiary of a group acquires control of another existing subsidiary of the same group. मान लीजिए ए लिमिटेड जो है वो 90% शेयर कैपिटल होल्ड करता है बी लिमिटेड के और 80% शेयर होल्ड करता है सी लिमिटेड के। अब ए लिमिटेड ने क्या किया, अपने 80% शेयर जो होल्ड कर रहा है वो सी लिमिटेड में, उसने वो बी को बेच दिए। तो अब बन गई ए से बी, बी से सी। पहले था ये बन गई, पहले था ए का बी और सी में, अब अपना ये चेंज हो गया, ठीक है, इसको हो गया कॉमन कंट्रोल। यहां पर आज भी कंट्रोल किसके पास है, ए के पास है। Existing company transfers one division to a newly incorporated company. एक एग्जिस्टिंग कंपनी है जो अपने डिवीजन को ट्रांसफर करके नई कंपनी में शिफ्ट कर रही है और नई कंपनी का भी कंट्रोल अपने पास ही रख रही है। बेटा ये डी मर्जर से अलग हो जाएगा, बिकॉज डी मर्जर में हमने देखा कि जो न्यू कंपनी है वो पीसी देगी। अगर डी मर्जर होगा तो वो definitely new company PC shares के फॉर्म में नहीं देगी। अगर उसने पीसी शेयर्स के फॉर्म में दे दिया एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को तो, तो फिर तो कॉमन कंट्रोल हो जाएगा। तो डी मर्जर में और कॉमन कंट्रोल में बस फर्क इतना है कि कॉमन कंट्रोल में हम एक जो रिजल्टेंट कंपनी बना रहे हैं उससे पीसी भी हम शेयर्स के फॉर्म में ले रहे हैं ताकि सेम शेयर होल्डर्स के पास कॉमन कंट्रोल रहे। डी मर्जर में सेम शेयर होल्डर्स के पास कॉमन कंट्रोल नहीं रहता। आई बात समझ में, क्लियर हुआ? तो existing company transfers one division to newly incorporate company, इस तरीके से आप करोगे। तो मतलब ये तीन होते हैं कॉमन कंट्रोल के इंपॉर्टेंट फंडे। इसके अलावा कॉमन कंट्रोल के अंदर ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स भी आ सकता है। A group of individuals are regarded as controlling entity when as a result of contractual agreement they collectively have the power to govern the financial and operating policies. तो ये पॉइंट आपका एमसीक्यू के रिगार्डिंग आ सकता है कि क्या group of individuals, mister A, mister B, mister C, mister C, क्या ये लोग भी कलेक्टिवली कॉमन कंट्रोल हो सकता है कि नहीं? बिल्कुल कॉमन कंट्रोल हो सकता है अगर उन्होंने एग्रीमेंट के थ्रू कंट्रोल को शेयर किया है तो। कॉमन कंट्रोल की अकाउंटिंग में क्या होता है? कॉमन कंट्रोल की अकाउंटिंग में assets and liabilities transferor company, जिस कंपनी की असेट्स लायबिलिटीज जा रही है वो डीरिकॉग्नाइज करेगी और जो कंपनी लेके आ रही है उसको वो बुक वैल्यू पे ही रिकॉर्ड करेगी। तो कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन में जो टेक ओवर करती है वो असेट्स लायबिलिटीज को बुक वैल्यू पे ही रिकॉर्ड करेगी, वो उसके सारे रिजर्व्स एंड सरप्लस को भी रिकॉर्ड करेगी, ठीक है। जो भी पीसी आपने दिया है उसको साथ उसके साथ अपन कंपेयर करेंगे और पीसी के साथ कंपेयर करके हम जो भी डिफरेंस निकलेगा उसको कैपिटल रिजर्व में लेके जाते हैं। तो कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन में असेट लायबिलिटी हम लेके आएंगे बुक वैल्यू पर, रिजर्व्स एंड सरप्लस भी सामने वाली कंपनी के लेके आएंगे, जो भी हम उसको पीसी देंगे वो हम कैपिटल रिजर्व में सेट ऑफ कर देंगे, ठीक है। ये होता है कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैंने अलग से की हैं पीसी के regarding. How to calculate the PC in common control business combination transaction if the PC is not given in the question. मान लीजिए क्वेश्चन में पीसी गिवन नहीं है, एक क्वेश्चन मैं अभी आपको करवाने वाला हूं। मान लो कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन है और ये वाला क्वेश्चन है, ए और बी मिलकर ए बी बन गई और पीसी गिवन ही नहीं है, तो फिर आप पीसी क्या मानोगे? ऐसे केस में आपको शॉर्टकट ये है, पीसी आप क्या मानोगे? बेसिकली यहां पर जो पीसी होगा, we should make sure that right of the shareholders of both the companies remain unaltered in the future profits of the company. In that case, the PC is equal to the sum of equity capital of both the companies. मतलब A limited का इक्विटी कैपिटल और B लिमिटेड का इक्विटी कैपिटल मिलाकर will be treated as the PC, क्योंकि कॉमन कंट्रोल का मतलब ही होता है कि ए के सारे शेयर होल्डर्स बी में चले गए, बी के भी सारे शेयर होल्डर्स ए, ए भी इसमें चले गए, और इस न्यू कंपनी में दोनों के दोनों शेयर होल्डर्स का कॉमनली कंट्रोल है, कोई नीचे नहीं है कोई ऊपर नहीं है, दोनों इक्वल पोजीशन पर है। तो डेफिनेटली इक्वल पोजीशन पे तो पीसी भी दोनों का कहीं ना कहीं इन दोनों के शेयर कैपिटल के बराबर होगा। तो ऐसे केस में अगर कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन में पीसी मिसिंग है तो दोनों पुरानी कंपनीज के इक्विटी कैपिटल की वैल्यू के बराबर का पीसी हो जाएगा। मैं अभी आपको ये दिखा देता हूं कि कैसे होगा। आपको कॉमन कंट्रोल वाले क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूं कैसे होगा। ये है, ये क्वेश्चन में कॉमन कंट्रोल भी है, रिवर्स एक्विजिशन भी है, दो क्वेश्चंस हैं। देखो यहाँ पर ए एक्स और बी एक्स मिलकर आपकी न्यू कंपनी बन रही है ए बी एक्स, और नीचे आपको वो पहला पॉइंट बोल रहा है assuming that both the entities are under common control. तो जो both the entities under common control है तो ऐसे केस में न्यू कंपनी जो ए बी एक्स है वो दोनों के असेट्स को, दोनों के असेट्स को, दोनों के असेट्स को बुक वैल्यू पे लेके आएगी, वो दोनों के लाइबिलिटीज को, दोनों के लाइबिलिटीज को बुक वैल्यू पे लेके आएगी, इवन वो उसके रिजर्व्स को भी बुक वैल्यू पे लेके आएगी। और पीसी क्वेश्चन में पीसी कहीं नहीं दिया हुआ है, इसलिए हम पीसी मानेंगे sum of equity capital of both the companies, मतलब सिक्स और सेवन मिलाकर थर्टीन, थर्टीन थाउजेंड पीसी हो जाएगा। पर अब ये थर्टीन थाउजेंड पीसी ए एक्स के शेयर होल्डर्स को कितना मिलेगा और बी एक्स के शेयर होल्डर्स को कितना मिलेगा, इन दोनों की नेट असेट के प्रपोर्शन में, इन दोनों की नेट असेट के प्रपोर्शन में। तो कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन में पीसी अगर नहीं दिया है तो दोनों कंपनीज का share capital will be the PC. अब वो पीसी अलोकेट कैसे किया जाएगा? पीसी को अलोकेट किया जाएगा दोनों कंपनीज के नेट असेट्स के प्रपोर्शन में, book value of net assets के प्रपोर्शन में। तो इस क्वेश्चन में जो पहला वाला केस है कॉमन कंट्रोल, उसमें आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत ही नहीं है बेटा, आपको सीधा सीधा सारे असेट्स लायबिलिटीज बुक वैल्यू पे लेके आने, इवन जो जो रिजर्व्स दिख रहे हैं वो सारे के सारे रिजर्व्स एज इट इज लेके आने, और पीसी भी कहीं ना कहीं हमने बता दिया कि अगर गिवन नहीं था तो आपने वो सम मान लिया इक्वल टू एक शेयर कैपिटल। अगर मान लो पीसी दिया होता, फॉर एग्जांपल थर्टीन के बजाय कुछ पीसी फिफ्टीन दिया होता, तो डेफिनेटली आप इस पीसी को कंपेयर करते सारे असेट्स लायबिलिटीज और रिजर्व्स के साथ, और जो डिफरेंस आता आप उसको कैपिटल रिजर्व में लेके जाते, जो कि मैंने आपको ऊपर बताया है कि कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन में जब पीसी के साथ नेट असेट्स और रिजर्व को कंपेयर करोगे तो कैपिटल रिजर्व में लेके जाओगे। Overall moral of the story, आपकी एंट्री कुछ ऐसी होती है, आपकी एंट्री कुछ ऐसी होती है जब आप सीसीबीसी की अकाउंटिंग करते हो, सीसीबीसी की अकाउंटिंग करते हो तो जो ट्रांसफरी कंपनी होती है, ट्रांसफरी कंपनी, तो ट्रांसफरी कंपनी करती है net assets account debit book value to bank, bank मतलब यहां से पीसी, ठीक है, या जो भी आपका पीसी है, टू पीसी पेबल, जो भी आपका पीसी है, ठीक है, और to reserves and surplus of transferor company, ये भी आप बुक वैल्यू, और इसमें अगर कोई भी डिफरेंस आता है तो इस डिफरेंस में आपका कैपिटल रिजर्व जाता है, इस तरीके से होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका कॉमन कंट्रोल बिजनेस कॉम्बिनेशन। बहुत इजी क्वेश्चन अगर आया तो इसी टाइप का आएगा। दूसरा, अब आते हैं अपन रिवर्स एक्विजिशन। रिवर्स एक्विजिशन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, रिवर्स एक्विजिशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रिवर्स एक्विजिशन में बेसिकली फंडा ये होता है कि जो कंपनी दिख रहा है कि वो अक्वायर कर रही है, जो कंपनी दिख रहा है कि वो बिजनेस एक्वायर कर रही है और शेयर इशू कर रही है, सचमुच में वो कंपनी अक्वायरर नहीं होती है, वो सिर्फ एक लीगल एक्वायरर होती है जो कि शेयर इशू कर रही है। हमें निकालना पड़ता है यहां पर अकाउंटिंग एक्वायरर। तो इसीलिए सबसे पहले रिवर्स एक्विजिशन के केस को समझते हैं कि रिवर्स एक्विजिशन का केस बेसिकली होता कैसे है, रिवर्स एक्विजिशन का केस होता कैसे है। Sometimes acquirer may be different from legal acquirer. Reverse acquisition, in such case accounting acquirer is identified. हमें अकाउंटिंग एक्वायरर निकालना पड़ता है क्योंकि हमारा जो एक्विजिशन मेथड है, जो मैंने शुरू शुरू में बताया था कि एक्विजिशन मेथड की चार स्टेप्स होती है, उसका पहला होता है आइडेंटिफाई एक्वायरर। हमें एक्वायरर आइडेंटिफाई करना होता है कि एक्चुअल में कंट्रोल किसको मिला। जो प्राइमा फेसी दिखता है कि उसने शेयर इशू किए हैं, देखना पड़ता है कि उसको सचमुच में कंट्रोल मिला कि नहीं। तो यहां पर एक्स लिमिटेड ने वाई लिमिटेड के बिजनेस को टेक ओवर किया, दिख रहा है कि X limited prima facie acquirer है। एक्स ने इशू किए पांच शेयर्स फॉर एवरी टू हेल्ड। अब देखें तो वाई के शेयर्स हैं कितने, सेवन थाउजेंड, तो सेवन थाउजेंड शेयर्स हैं, फॉर एवरी टू हेल्ड मैं उसको पांच शेयर्स अपने दूंगा, तो कितने मुझे देने पड़ेंगे, seven thousand divide by two into five, तो मुझे कितने देने पड़ेंगे, मुझे देने पड़ेंगे सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड शेयर्स। अब ये शेयर्स किसने इशू किए, ये शेयर्स किसने इशू किए, एक्स ने इशू किए, और एक्स के शेयर्स पहले से ही कितने रखे, एटीन थाउजेंड। एक्स के शेयर्स पहले से ही कितने रखे हुए, एट थाउजेंड सॉरी। तो अब मुझे बताओ टोटल एक्स के शेयर्स कितने हो गए, टोटल एक्स के शेयर्स कितने हो गए, seventeen thousand five hundred plus eight thousand, ये हो गए टोटल twenty five thousand five hundred. X का इशूड शेयर्स हो गया twenty five thousand five hundred, जिसमें कहीं ना कहीं एक्स ने इतने शेयर ज्यादा इशू करके उसने अपनी कंपनी का कंट्रोल वाई लिमिटेड के शेयर होल्डर्स को दे दिया। अगर आप वाई के शेयर होल्डर्स का देखो परसेंटेज, तो उनके पास सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड शेयर्स आ गए एक्स कंपनी के total twenty two, twenty five five hundred में से, ट्वेंटी फाइव फाइव हंड्रेड में से। तो वाई के पास, वाई के पास लगभग लगभग एक second, seventeen five hundred divide by twenty two five five hundred, उसके पास आ गया sixty eight percent, sixty eight point six three percent आ गया। ये sixty eight point six three percentage Y के पास कंट्रोल आ गया एक्स में। देखा जाए तो लीगल एक्वायरर एक्स है जो कि कहीं ना कहीं वाई लिमिटेड के शेयर्स को, वाई लिमिटेड की कंपनी को अक्वायर कर रहा है और उसको अपने शेयर दे रहा है, पर उसने उसको अपने इतने सारे शेयर दे दिए कि अल्टीमेटली कंट्रोल वाई के शेयर होल्डर्स के पास चला गया। तो Y will be treated as the accounting acquirer. Accounting acquirer ही 103 की अकाउंटिंग करेगा। अकाउंटिंग अक्वायरर जो होगा वो 103 की अकाउंटिंग करेगा। आया समझ में? तो यहां पर 103 की अकाउंटिंग कौन करेगा? अकाउंटिंग अक्वायरर। तो जो अकाउंटिंग अक्वायरर मतलब वाई, वाई जब कंसोलिडेशन करेगा तो वो एक्स कंपनी के असेट्स को फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करेगा, लायबिलिटीज को फेयर वैल्यू पे रिकॉर्ड करेगा, और वाई के पॉइंट ऑफ व्यू से एक नोशनल पीसी निकाला जाएगा, बिकॉज सचमुच में इस ट्रांजेक्शन में कोई पीसी नहीं है। वाई के पास कंट्रोल तो आ गया, पर वो कंट्रोल प्राप्त करने के लिए वाई ने कितना पीसी दिया वो सचमुच में नहीं है, इसीलिए हम एक नोशनल पीसी निकालते हैं और उस नोशनल पीसी को कंपेयर करते हैं नेट असेट्स के साथ, ताकि गुडविल और गेन फ्रॉम बार्गेन परचेज आ सके। आई बात समझ में? तो जब, जब, अ, बेसिकली अकाउंटिंग अक्वायरर होगा तो अकाउंटिंग अक्वायरर, अकाउंटिंग अक्वायरर जब कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाएगा तो बैलेंस शीट के अंदर वो असेट्स, असेट्स अकाउंटिंग अक्वायरर अपनी बुक वैल्यू पर रिकॉर्ड करेगा, पर लीगल अक्वायरर की असेट्स को वो फेयर वैल्यू पर रिकॉर्ड करेगा। और जब वो goodwill gain from bargain purchase निकालेगा तो वो नोशनल पीसी निकालेगा। नोशनल पीसी मैं अभी आपको बताऊंगा कैसे निकालेंगे, उसको वो कंपेयर करेगा नेट असेट्स के साथ, नेट असेट्स के साथ of legal acquirer. Legal acquirer की net assets, fair value of net assets का कंपेयर करेगा तो goodwill gain from bargain purchase आएगा। ये होता है। आया आपको समझ में रिवर्स एक्विजिशन? अब रिवर्स एक्विजिशन में कुल मिला के ना दो फंडे हैं। रिवर्स एक्विजिशन में आपके दो फंडे हैं। Most important question is how to calculate the consideration under reverse acquisition that should be discharged by accounting acquirer against control. मतलब कुल मिला के यहां पर पॉइंट है कि हम नोशनल पीसी कैसे निकालेंगे, नोशनल पीसी कैसे निकालेंगे, अकाउंटिंग अक्वायरर के पॉइंट ऑफ व्यू से नोशनल पीसी कैसे निकालेंगे। इसमें मैं आपको दो सिचुएशन बता रहा हूं क्योंकि क्वेश्चंस में भी आईसीएआई ने दो टाइप के क्वेश्चंस देके रखे हैं। पहला है take over by one company of another, एक कंपनी दूसरी कंपनी को टेक ओवर कर रही है। जैसे ऊपर वाला एग्जांपल था कि कहीं ना कहीं एक्स जो है वो वाई को टेक ओवर कर रही है, पर वाई के पास कंट्रोल आ गया। दूसरा केस है मर्जर ऑफ टू और मोर कंपनीज, मतलब ए लिमिटेड और बी लिमिटेड मर्ज होके ए बी लिमिटेड बन गए।
दोनों केसेस में थोड़ा थोड़ा फर्क आ जाता है पीसी निकालने के तरीके में, दोनों केसेस में थोड़ा थोड़ा फर्क आ जाता है, तो उसको, उसको हम अपन समझने की कोशिश करेंगे कि क्या क्या रहेगा। एक तो अपन ये एक वाला, एक जो, अ, एक्विजिशन वाला है, इसका अपन एग्जांपल्स यहां पर देख लेते हैं। दो कंपनी है आपके सामने, ए और बी, दोनों के शेयर्स आपको दिख रहे हैं 30 और 60। यहां पर वो बोल रहा है A issues 2.5 shares in exchange for each share of B. A क्या कर रहा है, ए उसको पहले शेयर इशू कर रहा है, तो पहले देखना पड़ेगा कि ये रिवर्स एक्विजिशन है कि नहीं। तो ए कितने इशू कर रहा है, ए इश्यूज, ए कितने इशू कर रहा है in exchange for each share of B. तो बी के शेयर कितने, सिक्स पॉइंट सिक्सटी थाउजेंड, तो 60,000 मल्टीप्लाई बाय 2.5। ए कितने इशू कर रहा है, 60 मल्टीप्लाई बाय 2.5, ए इशू कर रहा है 1,50,000 शेयर्स। और ए के एग्जिस्टिंग शेयर्स कितने हैं, ए के एग्जिस्टिंग शेयर्स है 30,000, तो 150 और 30 मिलाकर कितना होता है, 180। ए का टोटल इशू हो गया, ए का टोटल इशू हो गया 180। ए बोलेगा यार गलती से तो मैंने अपनी तो कंट्रोल नहीं दे दिया बी को। देखें बीज शेयर होल्डर्स, बी के शेयर होल्डर के पास इन ए में कितना है, <coughs> उनके पास चला गया 150 shares of A out of 180 shares of A, उनके पास चला गया 83.33 परसेंटेज। बी के शेयर होल्डर्स के पास 83.33 परसेंटेज हिस्सा चला गया। आई मेरी बात समझ में कि नहीं? तो ये माना जाएगा कि एंटिटी ए एक लीगल अक्वायरर है और एंटिटी बी एक अकाउंटिंग अक्वायरर है। बी लिमिटेड ने ए लिमिटेड को टेक ओवर कर लिया, बी ने ए को टेक ओवर कर लिया। तो ऐसे केस में ये आ गया आपका पहला केस। इस केस में हम पीसी कैसे निकालते हैं, इसमें हम पीसी कैसे निकालते हैं। अब बी के पास ए के अंदर कितना परसेंटेज एक्विजिशन आ गया, 83.33। तो अब इसमें नोशनल पीसी कैसे निकलेगा? नोशनल पीसी निकालने के लिए हम बोलेंगे कि भाई अकाउंटिंग अक्वायरर बी है, तो बी का बेस कैपिटल कितना, बेस शेयर्स कितने हैं, सिक्सटी, सिक्सटी। बी के शेयर्स कितने हैं, 60, और बी के पास परसेंटेज ऑफ एक्विजिशन कितना है, 83.33। तो हम बोलेंगे अगर बी का खुद का शेयर्स 60 है और आज बी का कंट्रोल ए में 83.33 है, शेयर 83.33 है, तो 100% शेयर्स कितने होने चाहिए? अगर बी अपने तरफ से नोशनल पीसी देता, अगर बी अपनी तरफ से नोशनल पीसी देता तो वो डेफिनेटली ये मेक श्योर करता कि मेरे पास 83.33 परसेंटेज की होल्डिंग बनी रहे। अगर बी अपनी तरफ से नोशनल पीसी देगा शेयर्स के फॉर्म में, तो वो इतना मेक श्योर करेगा कि बी शेयर इशू भी कर ले तो भी उसके पास 83.33 परसेंटेज होल्डिंग बनी रहे। तो आज उसके पास एग्जिस्टिंग शेयर्स जितने हैं वो 83.33 परसेंटेज के हिसाब से अगर हैं तो बताओ 100% कितने होंगे।
हंड्रेड परसेंट होंगे सेवेंटी टू थाउजेंड नंबर। मतलब आज बी सिर्फ बारह हजार शेयर इशू कर सकता है, सो दैट अगर बी ने ट्वेल्व थाउजेंड शेयर इशू किए और बी के पास पहले से ही सिक्सटी है तो बी का टोटल इशू हो जाएगा सेवेंटी टू, जिसमें बी का eighty three point three three percent आज मेंटेन्ड रहेगा। तो B should issue twelve thousand shares और बी के शेयर की फेयर वैल्यू अगर कहीं दी होगी, the quoted market price of entity B share is one zero five rupees per share. तो twelve thousand multiply by one zero five, twelve thousand multiply by one zero five, ये आ जाएगा, पीसी आ जाएगा one two six zero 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 zero, twelve lakh sixty thousand. तो twelve lakh sixty thousand will be the PC. ये पॉइंट मैंने आपको पीसी का बताया टेक ओवर के केस में कि मेरे पास एक्विजिशन आ गया, मेरे पास कितना शेयर आ गया eighty three point three three उस कंपनी में। तो अगर मुझे कंट्रोल मिला है तो मुझे पीसी देना चाहिए, मैं एक्चुअल में पीसी दे तो नहीं रहा हूं, तो मैं निकालूंगा नोशनल पीसी ताकि मैं एक्विजिशन मेथड फॉलो कर सकूं, ताकि मैं goodwill gain from bargain purchase निकालने के लिए और नोशनल पीसी को कंपेयर कर सकूं नेट असेट से। तो नोशनल पीसी के लिए मैंने बोला यार मेरा शेयर उसमें कितना आ गया एटी थ्री, तो मैं अगर पीसी दूंगा तो मैं शेयर के फॉर्म में दूंगा, मैं उतना शेयर दूं ताकि मेरा शेयरिंग eighty three point three three maintained रहे। तो जो मेरे एग्जिस्टिंग शेयर है सिक्सटी, मैं उसी को eighty three point three three के बराबर मान लेता हूं ताकि वो मेरा मेंटेन रहेगा। तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट सेवेंटी टू होता है, मतलब मुझे एडिशनली ट्वेल्व थाउजेंड शेयर इशू करने चाहिए और आज मेरे शेयर की वैल्यू है वन जीरो फाइव, मतलब मैं ट्वेल्व लाख सिक्सटी थाउजेंड का पीसी दूंगा। ये मिल गया बेटा आपको नोशनल पीसी। इस नोशनल पीसी को हम कंपेयर करेंगे ए लिमिटेड के net assets, fair value of net assets के साथ। ए लिमिटेड की fair value of net assets, assume fair value of entities identifiable net asset are same as carrying value, are same as carrying value, मतलब कैरिंग वैल्यू के बराबर है। तो इसका मतलब कितनी है भाई, करंट नॉन करंट मिला के एटीन, लाइबिलिटी सेवन हंड्रेड माइनस कर दो तो एटीन माइनस सेवन कितना बचा इलेवन हंड्रेड। तो बताओ ट्वेल्व सिक्सटी में से ट्वेल्व सिक्सटी का पीसी अगर मैं दूंगा जिसके बदले मुझे इलेवन हंड्रेड, जिसके बदले मुझे इलेवन हंड्रेड के नेट असेट्स मिलेंगे, तो मुझे बताइए मुझे गुडविल कितना रिकॉर्ड करना पड़ेगा? गुडविल रिकॉर्ड करना पड़ेगा वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। गुडविल मुझे रिकॉर्ड करना पड़ेगा वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। आया समझ में कि नहीं? मुझे गुडविल रिकॉर्ड करना पड़ेगा वन लाख सिक्सटी थाउजेंड का। क्लियर हुआ? ये था पीसी बेस्ड ऑन दिस चक्कर, take over by one company of another company. अब मैं आपको एक दूसरा एक और केस बता रहा हूं जहां merger of two और मोर कंपनीज होता है। वही क्वेश्चन जो मैं अभी आपको ये एबी वाला करवा रहा था, इसमें ए एक्स और बी एक्स मिलकर ए बी एक्स बन रहे हैं और दूसरा केस दिया हुआ है कि assuming B X is a larger entity and their management will take the control. यहां पर बी एक्स का यहां पर जो बी एक्स है उसका कंट्रोल, बी एक्स जो है वो न्यू कंपनी का कंट्रोल ले रही है। जो बी एक्स है वो न्यू कंपनी का कंट्रोल ले रही है। The fair value of net assets of A X and B X limited are as follows. अब आप ध्यान से पहले सुन लो कि फंडा क्या है। ए और बी मिलाकर ए बी हो रही है। ए बी के अंदर दोनों के शेयर होल्डर आ रहे हैं, पर ए बी में जो बी के शेयर होल्डर हैं वो कंट्रोल करेंगे। अब हमें यह देखना है कि बी के शेयर होल्डर अगर ज्यादा कंट्रोल कर रहे हैं तो ऐसा तो नहीं कि ये रिवर्स एक्विजिशन है जहां बी एक तरीके से पहले भी कंट्रोल कर रहा था, वो आज भी कंट्रोल कर रहा है। उसने तो टेक्निकली न्यू कंपनी बना के ए को खरीद लिया। प्राइमा फेसी क्या दिख रहा है कि ये ए बी कंपनी न्यू कंपनी है। प्राइमा फेसी क्या दिख रहा है, A B is a legal acquirer. Prima facie A B is a legal acquirer, पर ऐसा तो नहीं है कि ए बी एक मुखौटा है, उसके पीछे बी एक रियल एक्वायरर है। कैसे मालूम पड़ेगा? आइए हम देखेंगे कि ए एक्स की फेयर वैल्यू कितनी है, इलेवन थाउजेंड, बी एक्स की फेयर वैल्यू कितनी है, फोर्टीन थाउजेंड। मतलब बी एक्स कंपैरेटिवली नेटवर्थ के मामले में बड़ी कंपनी है। ऑब्वियसली जो कंपनी नेटवर्थ के मामले में बहुत बड़ी कंपनी होगी वो तो अपनी चलाएगी। फिर भी हम देख लेते हैं कि परसेंटेज में नेटवर्थ में किसका फिफ्टी से ज्यादा है, तो बी का फोर्टीन थाउजेंड। अगर ये दोनों कंपनी मर्ज हो जाएंगी तो टोटल नेटवर्थ कितनी हो जाएगी कंपनी की, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो उसमें बी का हिस्सा कितना रहेगा, fourteen divided by twenty five multiply by hundred, fifty six. क्या ये फिफ्टी परसेंट से ज्यादा है? हाँ, क्योंकि बी की नेटवर्थ एब्सोल्यूट टर्म्स में भी ज्यादा है और परसेंटेज के मामले में फिफ्टी परसेंट से ज्यादा है, तो B X will be considered as the real acquirer, मतलब अकाउंटिंग एक्वायरर। और ये जो ए बी है वो सिर्फ एक मुखौटा है, ए बी के नाम पर बी ने ए को लूट लिया, ए बी के नाम पर बी ने ए को लूट लिया। बी ने ए को बोला चल साथ में मिलकर नई कंपनी बनाते हैं, पर अल्टीमेटली बी उसको तरीके से कंट्रोल कर रहा है। ये एक रिवर्स एक्विजिशन है। अब ए बी के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे आपको निकाल के देना है पीसी। यहां पर पीसी क्या होगा? बिल्कुल आसान है। ऐसे केस में जब दो कंपनी मर्ज हो रही हैं तो बी लिमिटेड को कितना पीसी देना चाहिए? बी किसको पीसी देगा? ए को। तो ए को कितना पीसी देगा? ए की औकात के बराबर। ए की आज औकात कितनी है? Eleven thousand. In that case the PC from B's point of view to be payable to A's shareholder will be the fair value of A. तो PC would be the fair value of A, मतलब इलेवन थाउजेंड। इलेवन थाउजेंड हम बोलेंगे कि ये हमारा पीसी आ गया।
ठीक है, 11,000 हम बोलेंगे कि ये हमारा पीसी आ गया 11,000। अब ये पीसी 11,000 हम डिस्चार्ज कैसे करेंगे? बी बोलेगा मैं अपनी कंपनी का शेयर दूंगा। अब उसकी खुद की कंपनी के शेयर की वैल्यू कितनी है? देखिए उसके बिजनेस की वैल्यू है 14,000 और उसके नंबर ऑफ शेयर्स हैं 7,000 डिवाइड बाय 10 मतलब 700। तो बी के अपनी कंपनी के शेयर की वैल्यू है 14,000 डिवाइड बाय 700 मतलब 20 रुपए। तो बी बोलेगा कि मैं तुझे पीसी दूंगा 11,000 20 रुपीस के शेयर के हिसाब से, तो मुझे तुम्हें देना चाहिए notional PC 550 number of shares. मैं तुम्हें 550 नंबर ऑफ शेयर्स का पीसी दूंगा, 550 नंबर ऑफ शेयर्स का मैं तुम्हें पीसी दूंगा 20 रुपीस के हिसाब से, जो कि होगा 11,000। तो कुल मिला के पीसी कितना हो गया 11,000। और मैं तुम्हारी असेट लायबिलिटी रिकॉर्ड करूंगा फेयर वैल्यू पे। एक ही असेट लायबिलिटी में फिक्स असेट्स 9500 है और इन्वेंट्री 1300 है। तो जब आप देखिए सेकंड वाले केस में जब हम इसकी असेट लायबिलिटी निकालेंगे, जब हम इसकी असेट लायबिलिटी निकालेंगे तो असेट्स को हम 9500 पर ले रहे हैं, इन्वेंट्री को भी हम 1300 पे ले रहे हैं, बाकी हम सबको बुक वैल्यू पे ले रहे हैं, और पीसी हम दे रहे हैं 11,000, जिससे हमारा गुडविल निकल आएगा 900, और वो गुडविल हम अपनी कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में दिखाएंगे 900। आई बात समझ में? और हम असेट्स लायबिलिटीज अपने वाले तो बुक वैल्यू पे रिकॉर्ड करेंगे। इसके अलावा हमने पीसी में कितने शेयर इशू किए? 550, नोशनल पीसी में 550, और हमारे खुद के शेयर्स कितने रखे? 700। तो 700 और 550 मिला के कितने हो जाएंगे? 1250। 1250 मल्टीप्लाई बाय 10, तो शेयर कैपिटल न्यू कंपनी में कितना हो जाएगा? 1250। 1250 न्यू कंपनी में शेयर कैपिटल हो जाएगा। और 550 मल्टीप्लाई बाय 20 is equal to PC है, जिसको हमने फेस वैल्यू पर इक्विटी कैपिटल ले गए, बाकी का सिक्योरिटी प्रीमियम सेम अमाउंट से 5500 का शेयर सिक्योरिटी प्रीमियम आपका दिखेगा इतना। आया समझ में कि नहीं? आया समझ में कि नहीं? बोलिए। तो कुल मिला के अगर आप मुझसे इसकी एंट्री पूछो, अगर कुल मिला के आप मुझसे इसकी एंट्री पूछो तो ये एंट्री क्या कर रहा है? ये एंट्री बेसिकली ये पीसी इसने क्या माना, पीसी मैंने आपको यहां पर क्या बताया, based on the fair value ratios of percentage PC आ जाएगा, PC is equal to the fair value of the business of the legal acquirer. तो अब इसने एंट्री क्या की, इसने बेसिकली यहां पर हमने नोशनल पीसी मान लिया था 11, जो कि 550 नंबर्स थे 20 रुपीस के हिसाब से। 20 में 10 रुपी आपका फेस वैल्यू है, 10 रुपी आपका सिक्योरिटी प्रीमियम है। तो उसने एंट्री क्या की, उसने एंट्री की नेट असेट्स अकाउंट डेबिट, उसने एंट्री की गुडविल अकाउंट डेबिट, जो कि उसका गुडविल 900 निकला। उसने पीसी की एंट्री की इक्विटी शेयर कैपिटल और सिक्योरिटी प्रीमियम 5500 5500, ऐसा नेट असेट्स जो भी वो वैल्यू हमने निकाली होगी फेयर वैल्यू के हिसाब से, यहां पर फेयर वैल्यू के हिसाब से ऐसा। तो रिवर्स एक्विजिशन में आपको ये करना है। मुझे बताइएगा जरूर कि रिवर्स एक्विजिशन आपको समझ में आया कि नहीं। तो ये रिवर्स एक्विजिशन हो गया, ठीक है।
रिवर्स एक्विजिशन के बाद आपका लास्ट कॉन्सेप्ट बिजनेस कॉम्बिनेशन का बचता है, सॉरी, आपका लास्ट कॉन्सेप्ट बिजनेस कॉम्बिनेशन का बचता है business acquisition versus asset acquisition. आपको याद होगा आपके 103 के अंदर एक कॉन्सेप्ट है कि जब हम एक्विजिशन करते हैं तो हमें ये आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि ये रियली में असेट एक्विजिशन हो रहा है सिर्फ कि बिजनेस एक्विजिशन हो रहा है। बिजनेस एक्विजिशन कब माना जाएगा और बिजनेस एक्विजिशन कब नहीं माना जाएगा। तो ये वाला पॉइंट तो क्या है, थ्योरेटिकल पॉइंट है जो मैंने आपको चार्ट में दिया है, आपका एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से हो सकता है वो आपसे कुछ बातें करे। मुझे नहीं लगता कि इसका कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन बनेगा, बनेगा तो कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट पर बन सकता है। सबसे पहले वो बोला गया है it is very necessary to assess whether the acquisition is a business acquisition और जस्ट एन असेट एक्विजिशन। अब ये कैसे असेस करेंगे, कैसे असेस करेंगे? दो तरीके हैं, without concentration test, with concentration test. पहले विदाउट कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट जो प्योरली थ्योरी है, आपको इसमें चेक करना है कि बिजनेस जब हम एक्वायर करते हैं तो बिजनेस के अंदर आता है मिनिमम से मिनिमम इनपुट्स, इनपुट्स मतलब हम असेट्स वसेट्स लेके आए कि नहीं, प्लस प्रोसेस, प्रोसेस, प्रोसेस मतलब सब्सटेंशियल प्रोसेस हम लेके आए कि नहीं, मतलब हम उनके एम्प्लॉइज को लेके आए कि नहीं, हम उनके स्किल्ड वर्कर्स को लेके आए कि नहीं, हम उनके डिसीजन मेकिंग को लेके आए कि नहीं, है ना, कि खाली खाली बस इनपुट लेके आ गए। तो इनपुट और प्रोसेस को साथ में लेके आना जरूरी है, जो कि मिलकर कहीं ना कहीं हमें आउटपुट बना के दें। तो आपको यह देखना है कि क्या बिजनेस एक्विजिशन हुआ है, वो होने के लिए आपको यहां पर देखना पड़ेगा कि does the set of activities मतलब इनपुट प्रोसेस हैव आउटपुट, क्या जो बिजनेस में लेके आ रहा हूं उसमें ऑलरेडी आउटपुट अवेलेबल है, मतलब जो मैं कोई रनिंग कंपनी को लेके आया हूं क्या, आउटपुट मतलब कोई रनिंग कंपनी जो पहले से ही रेवेन्यू जनरेट कर रही है, सेल कर रही है, द आंसर इज यस, हम एक रनिंग कंपनी को लेके आया हूं। तो मुझे देखना है is the process either critical to the ability to produce output plus input includes workforce. जो मैं बिजनेस लेके आया हूं, जो मैं प्रोसेस जो मैं आज लेके आया हूं उसमें मुझे इनपुट मिल रहा है, और जो जो प्रोसेस है क्या उस प्रोसेस में इतनी क्षमता है कि वो आउटपुट जनरेट कर सकती है। मैं एक रनिंग बिजनेस को लेके आया हूं ना, तो वो क्या आउटपुट कंटिन्यूअसली रन करती रहेगी, और इनपुट के अंदर क्या मुझे स्किल्ड वर्कफोर्स आया है? अगर हाँ तो डेफिनेटली ये मेरा बिजनेस एक्विजिशन है। या फिर process significantly contribute to the ability to produce output और सच प्रोसेस इज यूनिक, स्केयर और हार्ड टू रिप्लेस। और अगर मान लो मैं वर्कफोर्स नहीं भी लाया हूं तो जो मेरे को प्रोसेस मिली है क्या वो क्या वो यूनिक प्रोसेस मिली है, क्या वो स्केयर है, हार्ड टू रिप्लेस है, क्या वो यूनिक है, किसी और के पास वो प्रोसेस नहीं है, तो भले वो आउटपुट मतलब उसकी वो इतनी यूनिक है कि वो फ्यूचर में इतने उसकी एबिलिटी है कि वो वो आउटपुट जनरेट कर पाएगी, तो भी वो बिजनेस है। और अगर मान लो वो प्रोसेस कोई यूनिक नहीं है या प्रोसेस में इतनी एबिलिटी नहीं है कि वो आउटपुट जनरेट कर सके, या फिर मेरे पास स्किल्ड वर्कफोर्स नहीं आया, तो मतलब ये सिर्फ मैं इनपुट लेके आया हूं, मतलब असेट एक्विजिशन है।
दूसरा, क्या मैंने किसी बंद कंपनी को टेक ओवर किया है, बंद पड़ी हुई फैक्ट्री को टेक ओवर किया है? Does the set of activities and assets have output, मतलब कंपनी कोई रनिंग कंपनी नहीं है, कोई आउटपुट नहीं दे रही है, नहीं दे रही है। तो जो मैं चीजें लेके आ रहा हूं, क्या उनमें इतनी क्षमता है कि वो वापस से आउटपुट शुरू कर सके? क्या उनमें इतनी क्षमता है कि वो आउटपुट शुरू कर सके? और साथ ही साथ मैं उनके साथ स्किल्ड वर्कफोर्स भी साथ में लेके आया हूं कि नहीं? अगर हां तो बिजनेस एक्विजिशन है, अदरवाइज बिजनेस एक्विजिशन नहीं है। ये आपको देखना पड़ेगा। दूसरा एक और तरीका है बिजनेस एक्विजिशन और एसेट एक्विजिशन में आइडेंटिफाई करने का कि बिजनेस एक्विजिशन है कि एसेट एक्विजिशन है, आपको कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट करना पड़ेगा। कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट मैं भी अभी बाद में बताऊंगा। आपको देखना है कि कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट आपका पास हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट आपका पास हो रहा है तो मतलब ये बिजनेस एक्विजिशन नहीं है। अगर कॉन्सेंट्रेशन पास हो रहा है तो बिजनेस एक्विजिशन नहीं है, ये श्योर शॉर्ट असेट एक्विजिशन है। और अगर कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट पास नहीं हो रहा है तो डाउटफुल है स्टिल, फिर आपको देखना पड़ेगा कि बिजनेस एक्विजिशन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। अब ये कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट, ये कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट क्या होता है वो ये आपके सामने है। Just give me two minutes for a washroom break, और दो मिनट में आप इसको पढ़िए, बाकी मैं आपको समझाता हूं। हेलो।
ऑलराइट, तो कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट क्या बोलता है? कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट का पहले तो बेसिक फंडा समझ लो। कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट बोलता है कि जो आपने बिजनेस खरीदा है उसमें आपने असेट्स भी खरीदी है, लाइबिलिटी भी खरीदी है। ये चेक कर लो कि आपने बिजनेस खरीदा मान लो वन करोड़ रुपीस में, आपने वन करोड़ रुपीस पे किए, उस वन करोड़ रुपीस में आपको क्या क्या मिला। आपको एक सिचुएशन देता हूं, मैंने वन करोड़ रुपीस में बिजनेस खरीदा, उसमें मुझे डेटर्स मिले, इन्वेंट्री मिला, अदर असेट्स मिली, और मुझे उसमें मिली एक फैक्ट्री। फैक्ट्री की वैल्यू है नाइंटी लैक्स, फैक्ट्री की वैल्यू नाइंटी लैक्स है। वन करोड़ का पीसी दिया है जिसमें खाली खाली फैक्ट्री की वैल्यू नाइंटी लाख है। आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं मैंने ये बिजनेस नहीं खरीदा है, या जो मैंने ये बिजनेस खरीदा है ये मैंने कोई अदर असेट्स मेरे लिए कोई अट्रैक्टिव नहीं है, मैंने फैक्ट्री को ध्यान में रखते हुए बिजनेस खरीदा है। वो तो क्या है, सामने वाले की कंडीशन थी कि वो बेचूंगा तो सब बेचूंगा, इकट्ठा बेचूंगा, खाली खाली फैक्ट्री नहीं बेचूंगा, इसलिए मुझे बाकी चीजें भी लेनी पड़ी। पर इसमें ओवरऑल देखा जाए तो मैंने मेजरली फैक्ट्री में इन्वेस्टमेंट किया है। तो कॉन्सेंट्रेशन ये बोलता है टेस्ट कि जितना भी आपके पास टोटल असेट्स आई हैं, ग्रॉस असेट्स, उसमें किसी इंडिविजुअल असेट का कॉन्सेंट्रेशन कितना है। आपके पास जितनी भी ग्रॉस असेट्स आई हैं, टोटल असेट्स आई हैं, उसमें किसी एक सिंगल असेट का या ग्रुप ऑफ सिमिलर असेट्स का उस टोटल असेट में कितना परसेंटेज है, कितना कॉन्सेंट्रेशन है। अगर ये नाइंटी परसेंट या उससे ज्यादा है तो माना जाएगा कि ये बिजनेस एक्विजिशन नहीं है, ये हमने उन असेट्स को स्पेसिफिकली खरीदा है, ये असेट एक्विजिशन है अगर ऐसा नाइंटी परसेंट से ऊपर आ रहा है तो। आई बात समझ में कि नहीं? आई बात समझ में कि नहीं? क्लियर? जो बच्चा पूछ रहा है इंटर की क्लास है कि नहीं, वो मैं आपको बता दूं, मैंने ग्रुप पे मैसेज कर दिया है, मैं शाम को लूंगा, लेट इवनिंग में लूंगा। चलिए, तो कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट में मैंने आपको क्या बोला, आपको ये देखना है कि हमने ग्रॉस असेट्स कितनी टेक ओवर किए और उसके अंदर सिंगल असेट का कितना कॉन्सेंट्रेशन है। तो हमें यहां पर कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट में निकालना पड़ता है ग्रॉस असेट की वैल्यू। क्या वैल्यू निकालनी पड़ती है? ग्रॉस असेट। फॉर्मूला सिंपल है, सिंगल असेट या group of similar asset gross asset के प्रपोर्शन में कितनी है। अगर नाइंटी परसेंट या उससे ज्यादा है तो माना जाएगा टेस्ट पास है, और अगर टेस्ट पास है तो ये असेट एक्विजिशन है। अब पूरा का पूरा दारोमदार है कि सर ये ग्रॉस असेट कैसे निकलती है, सर ये ग्रॉस असेट कैसे निकलती है। तो ग्रॉस असेट निकालने के दो तरीके हैं, एक ऑल्टरनेट वन, एक ऑल्टरनेट टू। ऑल्टरनेट वन फॉर्मूला है, आप याद कर सकते हो, लॉजिकली भी आराम से समझ सकते हो। पहला formula fair value of consideration paid, मतलब PC plus fair value of NCI, ठीक है, plus fair value of previous investment held, ठीक है, plus fair value of liabilities assumed excluding DTL, ये भी प्लस कर दिया, minus cash and cash equivalent DTA and goodwill arising from DTL, ये आपको माइनस करना है, तो ये आपकी ग्रॉस असेट्स निकल जाएंगी। अब आप बोलोगे सर ये ग्रॉस असेट्स कैसे आ रही है, असेट तो नामो निशान नहीं है, असेट का तो सर नामो निशान नहीं है। कोई बात नहीं, अपन पहले ऑल्टरनेट टू देखते हैं, फिर मैं आपको इसको भी बताऊंगा कि ये कैसे आया। Sum of all gross assets, जिसमें आप कैश मत लो, कैश इक्विवेलेंट और कैश इक्विवेलेंट और डीटीए मत लो, आप जितनी भी सामने वाले से असेट लेके आए, जितनी भी सामने वाले से असेट लेके आए वो सब प्लस कर दो, उसमें cash and cash equivalent DTA हटा दो, क्योंकि डीटीए को आप एक्चुअल में कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट में कंसीडर नहीं करते हो। रही बात कैश को क्यों नहीं करते हो, तो कैश तो कहीं ना कहीं आपने पीसी भी तो पे किया ना, तो एक कैश लिया, पीसी पे किया, तो वो तो नेट ऑफ हो जाएगा ना, इसीलिए। Plus fair value of consideration paid reduce by fair value of net assets acquired. Sir अब ये क्या है sir, fair value of consideration paid मतलब PC reduce by net assets acquired मतलब गुडविल, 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 ये गुडविल आ गया। मैं आपको बोलूंगा अगर इस मेथड से भी करोगे तो आपको आ जाएगा। कैसे, देखिए मैं आपको फॉर्मूला बताता हूं, आप मुझे बताओ क्या मैं कह सकता हूं कि PC plus NCI, PC plus NCI plus goodwill, PC plus NCI plus goodwill, क्या यार, PC plus NCI plus goodwill is equal to net assets होते हैं, बोलो हाँ। अब मुझे बताओ PC plus NCI plus goodwill is equal to asset minus liability होते हैं, PC plus NCI plus goodwill plus liability is equal to total assets होते हैं, PC plus NCI plus goodwill plus liability is equal to is equal to कह सकता हूं कि cash plus DTA plus other assets हो सकते हैं। क्या मैं बोल सकता हूं PC plus NCI plus goodwill plus liability, और ये कैश डीटीए माइनस कर दो, minus cash minus DTA is equal to other assets हो सकते हैं। तो बस मिल गया आपको अदर असेट्स, ये हो गया आपका ग्रॉस असेट। तो इसी, यही इसीलिए फॉर्मूला था। आया समझ में कि नहीं? और डेफिनेटली जब मैं पीसी की बात करता हूं तो पीसी में दोनों आते हैं, including previous investment, previous investment का फेयर वैल्यू। सो गाइस ये होता है आपका अदर असेट्स का फॉर्मूला लॉजिकली। तो अदर असेट्स में ये आता है, ठीक है।
और यहां क्या आ रहा है, यहां क्या आ रहा है बेसिकली, यहां आपका बेसिकली आ रहा है कि आप सारे के सारे असेट ले लो, कैश हटा दो, गुडविल हटा, कैश हटा दो, डीटी हटा दो, गुडविल ऐड कर दो, ये आपका मिल गया आपको ग्रॉस असेट्स। तो इस तरीके से आप अपनी ग्रॉस असेट निकालोगे। आपको देखना है कि उसमें कोई सिंगल असेट है क्या जो ज्यादा वैल्यू क्रिएट करती है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। यही चीज आपको इस एग्जाम्पल में सुनने को मिलेगी। इस एग्जाम्पल में आप ध्यान से देखो, हम एक फैक्ट्री परचेज कर रहे हैं, उस फैक्ट्री के अंदर वो, वो जो मालिक है फैक्ट्री का वो बोल रहा है पूरा बिजनेस खरीदना पड़ेगा, हमें तो फैक्ट्री परचेज करनी है। फैक्ट्री अपने आप में थर्टी लाख की है, अलग से प्लांट एंड मशीनरी भी है, डीटीए भी है, इन्वेंट्री भी है, कैश भी है, वगैरह वगैरह। Fair value of the factory building is thirty one lakh. All other assets in the factory balance sheet are stated at the same fair value. Myntra pays five lakh rupees for the factory in its entirety. हमने फाइव लाख रुपीस पे किया, तो पीसी क्या है, फाइव लाख रुपीस। तो पीसी क्या है, फाइव लाख रुपीस आ गया। पर क्या बोलते हैं हम, PC plus NCI is equal to net assets, यही बोलते हैं ना। अब आप नेट असेट का फेयर वैल्यू करोगे ना, नेट असेट का फेयर वैल्यू करोगे ना, फेयर वैल्यू में आपकी फैक्ट्री कितनी है, थर्टी वन, तो thirty one, twelve, one fifty, two fifty, one lakh minus liability forty four lakh, यही करना पड़ेगा ना आपको। क्या है, thirty one, twelve, one fifty, two fifty, one lakh minus forty four lakh. तो बेसिकली क्या है, पीसी, और ये आप जब फॉर्मूला लगाओगे तो फोर लाख के बराबर है। जब आप इसको खोलना शुरू करोगे तो अब अपन धीरे धीरे शुरू करें, क्या फॉर्मूला है, पीसी मतलब फाइव लाख प्लस लाइबिलिटीज मतलब forty four lakhs plus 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 cash मतलब वन लाख प्लस डीटीए मतलब टू फिफ्टी। करो कितना आया, फाइव, फोर्टी फोर और थ्री फिफ्टी, ये आया fifty two lakh fifty thousand, fifty two lakh fifty thousand, fifty two lakh fifty thousand आया समझ में कि नहीं? Five lakh, forty four lakh, one lakh, oh sorry minus नहीं, सॉरी माइनस करना था, सॉरी सॉरी मैंने मैंने प्लस कर दिया, इतनी देर से पढ़ा रहा है इंसान, माइनस करना था, मेरी गलती है। तो ये माइनस करने पर आपका आ गया forty six lakh fifty thousand, forty six lakh fifty thousand, ठीक है, क्लियर हुआ। माइनस करना था और मैंने इन्वेंट्री माइनस कर दिया कुल मिला के। मैं अगर वापस से निकालूं तो क्या, पीसी फाइव लाख plus liability 44 lakhs minus cash minus DTA. तो कैश और डीटीए 1 और 250, 2.5, तो कितना आ रहा है 544 माइनस 2.5, ये आ गया 46.5, ये आ गया ग्रॉस असेट। अब उस ग्रॉस असेट में फैक्ट्री कितने की है, 30, चेक करो। अच्छा, फैक्ट्री और प्लांट एंड मशीनरी सिमिलर हो सकती है? नहीं, मैं सिर्फ खाली खाली फैक्ट्री चाहिए मुझे, मुझे उसकी प्लांट एंड मशीनरी भी नहीं चाहिए। तो 30 डिवाइड बाय 46.5, ये हो गया 64, 90% से कम है, मतलब ये बिजनेस एक्विजिशन है। Nine, uh, sorry, concentration test fail हो गया, मतलब हमें वापस से वो पूरा प्रोसेस चेक करना पड़ेगा क्या है। ऐसा कुल मिला के कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट फेल हो गया। The Mintra can conclude that it acquired, it acquired assets not a business. वो आपको बाद में पूरा एग्जांपल मालूम पड़ेगा कि उसने क्या-क्या एक्वायर किया, क्या-क्या कॉन्सेंट्रेशन टेस्ट फेल होने के बावजूद भी वो एसेट एक्विजिशन क्यों बोल रहा है, क्योंकि वो इनपुट प्रोसेस आउटपुट का फॉलो करना पड़ेगा। सो ये था आपका गाइस पूरा का पूरा बिजनेस कॉम्बिनेशन, ये था आपका पूरा का पूरा बिजनेस कॉम्बिनेशन। टेल मी समझ में आया कि नहीं? अब इसमें एक मेजर क्वेश्चन है, मैंने ही बनाया हुआ है, master problem on consolidation and business combination. इस क्वेश्चन के अंदर मैंने मैक्सिमम एडजस्टमेंट्स डाल दिए हैं, मैक्सिमम एडजस्टमेंट्स। मैं आपको पहले पूरा क्वेश्चन करवाऊंगा, अभी क्वेश्चन करवाऊंगा इन द सेंस कि क्वेश्चन पहले समझाऊंगा, पहले मैं आपको इसमें क्वेश्चन समझाऊंगा और फिर मैं आपको बताऊंगा कि बेसिकली उसमें जो मेजर मेजर एडजस्टमेंट्स हैं उनका इंपैक्ट कहां कहां जाएगा। पूरा question word to word solve करवाना तो पॉसिबल नहीं है, पर मैं आपको इसके मेजर मेजर एडजस्टमेंट बता दूंगा क्योंकि इसका सॉल्यूशन ऑलरेडी अवेलेबल है। तो आप ये मास्टर प्रॉब्लम अगर चाहो तो इसको एक बार देख सकते हो, मास्टर प्रॉब्लम एक बार देख लो and give me just 5 to 7 minutes. वो इसीलिए आप 5 से सात, 7 मिनट्स के अंदर आप मास्टर प्रॉब्लम खुद देख लीजिए कि उसमें कौन-कौन से एडजस्टमेंट्स आपको नए नए लग रहे हैं या फिर पूरे पूरे एडजस्टमेंट्स कौन-कौन से हैं, तो आपको मैं समझा दूंगा कि उसका इंपैक्ट कहां कहां क्या क्या जाएगा। ठीक है, सो मैं 7 मिनट्स का आपको टाइम दे रहा हूं, एक बार आप देख लीजिए। This is going to be the last question, last, uh, discussion, और उसके बाद हमारा पूरा बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन खत्म हो जाएगा। बचेगा ज्वाइंट वेंचर एसोसिएट, उसका मैं आपको अलग से एक डेढ़ घंटे, एक घंटे के सेशन में बता दूंगा सब चीजें। तो इसको एक बार देख लो, इस बहाने ब्रेक भी ले लो 7 मिनट्स का, और पूरा फिर कंसोलिडेशन का अपन क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ठीक है गाइस, चलिए आप इसको एज अ ब्रेक की तरह लो।
ऑलराइट गाइस, मैं आपके साथ एक क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहा हूँ और वो क्वेश्चन कोई एरा गैरा नत्थू गैरा क्वेश्चन नहीं है। ये क्वेश्चन को मैंने मास्टर प्रॉब्लम नाम दिया है। अब आप बोलोगे सर क्या है ऐसा इस मास्टर प्रॉब्लम में? पहली बात तो ये पीडीएफ वीडीएफ सब आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन से, कोई बार बार मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है। बट अब सर ये मास्टर प्रॉब्लम क्यों है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले बैलेंस शीट दिया हुआ है होल्डिंग का, सब्सिडरी का। बैलेंस शीट में इक्विटी कैपिटल, अच्छा प्रिंटिंग मिस्टेक हो सकती है, स्पेलिंग मिस्टेक हो सकती है, क्योंकि मेरा ये हैंड रिटन था, मैंने अपने अपने एम्प्लॉयज़ को बोला, और मेरी राइटिंग बहुत गंदी होती है, मैंने अपने एम्प्लॉय को बोला कि मुझे टाइप करके दे, तो मुझे उसने जल्दबाजी में टाइप करके दिया, फिर मैंने कुछ कुछ करेक्शन कर पाया, कुछ कुछ नहीं कर पाया। Equity capital, other equity, other equity में प्रॉफिट एंड लॉस बैलेंस है, profit and loss balance. Non current liability में डिबेंचर है, करंट लाइबिलिटी है, और ये टोटल हो गया। पीपी है इन्वेस्टमेंट। अब देखो पहली न्यू चीज क्या है, इन्वेस्टमेंट 80% इक्विटी, 25% डिबेंचर। आपको याद होगा नवंबर 23 वाले एग्जाम में भी यही हुआ था कि होल्डिंग कंपनी ने सब्सिडी के डिबेंचर में इन्वेस्टमेंट करके रखा है। बहुत पता है इजी चीज होती है, मैं आपको बता रहा हूं क्या। इसके डिबेंचर कितने हैं, 48 लाख। 48 लाख कितने परसेंट डिबेंचर में इन्वेस्टमेंट किया, 25%, तो 48 का 25% कितना हुआ, 12। तो लाइबिलिटीज में, में 12 लाख, असेट साइड में 15 लाख, ये क्या होगा आपस में सेट ऑफ हो जाएगा। बेसिकली कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में डिबेंचर लाइबिलिटी आपकी 12 लाख से माइनस हो जाएगी, आपकी 12 लाख से माइनस हो जाएगी, आपका इन्वेस्टमेंट ये पूरा 15 लाख से खत्म हो जाएगा। जो 3 लाख रुपीस का डिफरेंस आएगा वो कंसोलिडेटेड रिजर्व्स एंड सरप्लस में, होल्डिंग के कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस में चला जाएगा। तो पहला एडजस्टमेंट आपका डिबेंचर का आपको मिला, इसीलिए मैं इसको मास्टर प्रॉब्लम बोल रहा हूं। अभी बहुत सारी चीजें आएंगी, ठीक है। आगे date of acquisition of investment is 1 July 2024। तो ये बात करने के लिए मैं यहां पर बनाऊंगा एक छोटा सा टाइमलाइन, फर्स्ट अप्रैल, थर्टी फर्स्ट मार्च, और ये है आपका 1 जुलाई डेट ऑफ एक्विजिशन। यहां पर डेट ऑफ एक्विजिशन है, ठीक है ना। चलिए, ओपनिंग बैलेंस पी एंड एल का दिया हुआ है 15 लाख है, ओपनिंग बैलेंस पी एंड एल का 15 लाख है, ठीक है, चलेगा। In the month of May there was abnormal loss of 54,000। तो दूसरी बात आ गई इस क्वेश्चन में, एबनॉर्मल आइटम।
मई मंथ में एबनॉर्मल लॉस हुआ है 54,000 का, तो यहां पर कहीं मई मंथ में एबनॉर्मल लॉस आ गया। तो मैंने आपको बताया था कि एबनॉर्मल लॉस वाला जो कॉन्सेप्ट होता है, एबनॉर्मल लॉस को हम जब ये बड़ा वाला स्टेटमेंट बनाएंगे, statement of changes in net assets, abnormal loss को मैं सबसे पहले यहां पर एड बैक करूंगा, क्योंकि मुझे टाइम एडजस्टमेंट करना है। टाइम एडजस्टमेंट करने के लिए मेरे को पी एंड एल के बैलेंसेस कितने दिए हुए हैं, पी एंड एल के बैलेंसेस मेरे पास क्लोजिंग है 27 और ओपनिंग पी एंड एल का बैलेंस मेरे को दिया हुआ है 15 लाख, शेयर कैपिटल है मेरा 30 लाख। तो आप ध्यान से देखिए, जब मैं स्टेटमेंट बना रहा हूं तो उसमें शेयर कैपिटल मैंने 30 लाख लिख दिया, पी एंड एल मैंने 15 लाख ओपनिंग लिख दिया 1 4 का, और क्लोजिंग मैंने 27 लिख दिया। मतलब मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि मेरा during the year profit 12 lakh है। क्या सच में मेरा during the year profit दो लाख, 12 लाख है? नहीं, ये प्रॉफिट सही नहीं है, ये प्रॉफिट आफ्टर डिविडेंड होगा, इसमें एबनॉर्मल आइटम्स होंगे। तो मैं पहले सबसे पहले एबनॉर्मल आइटम्स का इफेक्ट यहां से हटा रहा हूं। मैंने एबनॉर्मल आइटम्स का इफेक्ट हटा दिया। वापस से मैंने टाइम एडजस्टमेंट कहीं पर किया होगा, ध्यान से देखिए, मैंने ये टाइम एडजस्टमेंट कहीं पर किया और फिर मैंने एबनॉर्मल आइटम जो मैंने हटाया था उसको मैं वापस से एबनॉर्मल आइटम को यहां पर लेस कर रहा हूं। सर यहां पर क्यों कर रहे हो? क्योंकि एबनॉर्मल आइटम की डेट देखो कब हुई है, एबनॉर्मल आइटम आपका डेट ऑफ एक्विजिशन से पहले हुआ है, इसीलिए माइनस मैंने फिर वापस से यहां से किया, क्योंकि डेट ऑफ एक्विजिशन ये होगा आपका अप टू 1 जुलाई, ठीक है। उसके बाद ये आपका एबनॉर्मल आइटम आ गया। और क्या है, डेप्रिसिएशन रेट पीपी का 20% है डब्ल्यूडीवी पर, पीपी की फेयर वैल्यू है 92 लाख। आपको पता है कि पीपी का रिवैल्यूएशन गेन लॉस बुक होगा, तो पीपी की वैल्यू जो है वो दी हुई है 75 लाख। आपको पता है कि 75 लाख क्लोजिंग है, डेप्रिसिएशन है, तो हमें रिवैल्यूएशन गेन लॉस निकालना पड़ेगा। मैं डायरेक्टली आ रहा हूं, रिवैल्यूएशन गेन लॉस इस तरीके से जब हम निकालेंगे तो हमारा रिवैल्यूएशन गेन आएगा, हमारा फेयर वैल्यू गेन आएगा 293,750, जो हमारा डेट ऑफ एक्विजिशन पर आया उसको जाके हम अपने प्री कॉलम में 293,750 यहां पर रख देंगे, 293,750। और इसके कारण हमारा जो पीपी का वैल्यू बढ़ रहा है, पीपी के वैल्यू बढ़ने से डीटीएल बनेगा, डीटीएल बनेगा 88,125 का। तो कंप्लीट डीटीएल का जो कैलकुलेशन है वो 88,125 का हमारा, हमारा कैलकुलेशन बहुत सारे असेट्स लायबिलिटीज के कारण होगा, जिसमें से एक हो गया पीपी वैल्यूएशन डीटीएल वाला। अब साथ ही साथ उसमें आपका डेप्रिसिएशन का भी इफेक्ट आएगा, बिकॉज 1 जुलाई आपकी एक्विजिशन डेट है और उसके बाद के 9 मंथ्स का डेप्रिसिएशन का भी इफेक्ट आएगा। डेप्रिसिएशन कितना लगाना चाहिए और डेप्रिसिएशन कितना लग चुका है उसका भी इफेक्ट आएगा। तो डेप्रिसिएशन आपका फेयर वैल्यू पे लगाना चाहिए 9 मंथ्स का 92 लाख पे 13 लाख 80,000, और डेप्रिसिएशन आपका कितना लग चुका है 1406, तो आपकी डेप्रिसिएशन की सेविंग हो रही है। डेप्रिसिएशन की सेविंग मतलब हमें पीपी की वैल्यू वापस से बढ़ानी पड़ेगी, डेप्रिसिएशन की सेविंग हो रही है मतलब प्रॉफिट बढ़ेगा। तो ये आपका जो 26,250 है ये आपका चेंज कॉलम में या आपका यहाँ पर चेंजेस कॉलम में देखो डेप्रिसिएशन की वैल्यू बढ़ रही है तो आपका ये प्रॉफिट बढ़ जाएगा। ये प्रॉफिट बढ़ने से आपका डीटीएल का रिवर्सल भी आएगा, डीटीएल का रिवर्सल भी आएगा। ध्यान से देखिए आपका डीटीएल का रिवर्सल 1875 आएगा। यहां पर अगर आप देखोगे डीटीएल की वर्किंग में ये डीटीएल की वर्किंग में आपका डेप्रीसिएशन वाला 7875, ये 7875 आपका डीटीएल वाला आ गया, ठीक है। पर इसमें भी बहुत सारी चीजें हैं, ये प्री वाला है, ये पोस्ट वाला है, है ना, ये प्री वाला है, ये पोस्ट वाला है, तो डेप्रिसिएशन वाला आ गया। उसके बाद current assets includes inventory 20 lakh whose NRV is 1850। जैसे आप पीपी का रिवैल्यूएशन कर रहे हो वैसे इन्वेंट्री का भी तो रिवैल्यूएशन कर, रिवैल्यूएशन कर सकते हो। तो 20 लाख का इन्वेंट्री है जबकि एनआरवी 1850 है, इसका मतलब 1,50,000 का नेट असेट कम हो जाएगा। तो नेट असेट 150 का कम हो जाएगा, तो हमने 150 से नेट असेट अपने यहाँ पर कम कर दिए। अब हमने नेट असेट यहाँ पर कम कर दिए तो डीटीए का भी इंपैक्ट आएगा। तो आप ध्यान से देखिए कैलकुलेशन ऑफ डीटीए में आपका इन्वेंट्री के ऊपर भी ये भी प्री वाले कॉलम में आपका डीटीए बनेगा, क्योंकि आप आपका टैक्स बेस ज्यादा है और आप बुक वैल्यू कम रिकॉर्ड कर रहे हो 1850 पे। उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद there are contingent liability for subsidiary. Subsidiary की कुछ कॉन्टिजेंट लायबिलिटी है, मैंने आप भी अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि ड्यू टू प्रेजेंट ऑब्लिगेशन होंगी तो हम उसको रिकॉर्ड करेंगे, ड्यू टू पॉसिबल ऑब्लिगेशन होगी तो हम उसको रिकॉर्ड नहीं करेंगे, सिर्फ डिस्क्लोज करेंगे। तो प्रेजेंट ऑब्लिगेशन की लायबिलिटी हम बढ़ाएंगे, लेके आएंगे तो नेट असेट गिर जाएगी, नेट असेट आपकी 5 लाख से गिर जाएगी। तो डेट ऑफ एक्विजिशन पर ये आपका जो स्टेटमेंट हम बना रहे हैं, डेट ऑफ एक्विजिशन पर आपका 5 लाख रुपीज से नेट असेट गिर जाएगा। ये कॉन्टिजेंट लायबिलिटी, थोड़ी स्पेलिंग करेक्शन मैंने की हुई है, ये आपका गिर जाएगा। अब आप क्योंकि ये लायबिलिटी अपने बुक्स में रिकॉर्ड कर रहे हो पर टैक्स बेस आपका जीरो होगा, तो उसका भी तो इफेक्ट आपके डेफर्ड टैक्स में आएगा। तो ध्यान से देखिए ये कॉन्टिजेंट लायबिलिटी, इसका इफेक्ट आपका प्री वाले का, ये आपका डेफर्ड टैक्स असेट आएगा। आई बात समझ में, ठीक है, क्योंकि लायबिलिटी आपकी बुक्स में दिख रही है पर उसका टैक्स बेस जीरो है, टैक्स बेस जीरो है, तो इसका मतलब आपकी लायबिलिटी तो दिख रही है, टैक्स बेस जीरो, तो लायबिलिटी को कम करेंगे मतलब डीटीए बनेगा। चलिए, तो इसमें हमने तीसरा एक और आइटम क्या डाल दिया, हमने डाल दिया कॉन्टिजेंट लायबिलिटी वाला पॉइंट भी आ गया। मैं आपको बताना चाहता हूं कि मास्टर प्रॉब्लम ये क्यों है ट्रीटमेंट करवाते करवाते, ठीक है। अच्छा, डिबेंचर का मैंने जब आपको ट्रीटमेंट बताया था तो आपको याद होगा मैंने 3 लाख रुपीस का बोला था, डिफरेंस आपका कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस में जाएगा। तो आइए अपन चेक करें, कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस में आपका ये देखो loss on cancellation of debenture आपका 3 लाख रुपीस इसमें चला गया, ठीक है। उसके बाद आपकी एक एक करके और बातें समझते जाते हैं। Subsidiary has indemnified to parent for above liabilities 2 lakh and 1 lakh respectively. हमने ऊपर की लायबिलिटीज ली है तो उसके लिए सब्सिडरी हमें इंडेमनीफाई किया है। इंडेमनिफिकेशन असेट लिया जाता है अगर हम रिस्पेक्टिव लायबिलिटी ले रहे हैं। लायबिलिटी हम कौन सी ले रहे हैं, 5 लाख वाली, तो असेट भी हम 2 लाख लेंगे। तो 2 लाख की असेट लेने से नेट असेट्स हमारे डेट ऑफ एक्विजिशन पर बढ़ जाएंगे। देखिए 2 लाख की असेट्स हमारी ऐड होगी, यहां पर ऐड होगी, गलती से ब्रैकेट लग गया है पर वो ऐड होगी बेटा, ठीक है। तो 2 लाख की असेट्स यहां पर हमारी ऐड होंगी और इस 2 लाख की असेट्स के कारण भी हमारा डेफर्ड टैक्स का इंपैक्ट आएगा। यहाँ ध्यान से देखिए, ये देखो इंडेमनीफाइड असेट, ये हमारा लायबिलिटी बढ़ जाएगी क्योंकि हमने अपनी असेट बुक्स में रिकॉर्ड की है, टैक्स बेस उसका जीरो है, तो असेट को भी कम करना पड़ेगा, मतलब लायबिलिटी, ठीक है।
उसके बाद, उसके बाद 111 को subsidiary has paid interim dividend of 150। भाई साहब सब्सिडरी ने 150 का इंटरिम डिविडेंड दिया तो 111 को दिया, एंट्री भी पास हो गई होगी, तो ड्यूरिंग द ईयर डिविडेंड जब पे किया गया होगा तो ड्यूरिंग द ईयर के प्रॉफिट से लेस हुआ होगा, तो करंट ईयर के प्रॉफिट से लेस हुआ होगा, तो मुझे डिविडेंड वापस से यहाँ पर एड बैक करना पड़ेगा। सबसे पहले सबसे पहले मैं यहाँ पर एड बैक करूंगा करंट ईयर के प्रॉफिट्स को, और फिर मैं उन प्रॉफिट्स का टाइम एडजस्टमेंट करूंगा, और फिर लेस मैं कहां से करूंगा, मैंने आपको बोला था कि डिविडेंड, अ, लेस करेंगे डायरेक्टली प्रपोर्शनेट एनसीआई से और प्रपोर्शनेट डिविडेंड होल्डिंग के कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस से। तो 150 का है, अगर हम परसेंटेज देखें तो परसेंटेज होल्डिंग सब्सिडरी का कितना है भाई, 80%, तो 150 का 80% मतलब 120। चाहिए कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस में आपको डिविडेंड का दिखेगा 120 डिविडेंड रिसीव बाय होल्डिंग, और एनसीआई की वर्किंग में आपको दिखेगा इंटरिम डिविडेंड रिसीव 30,000, ये आपको दिख गया। तो यहां पर इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में आपका डिविडेंड भी आ गया, इस क्वेश्चन में आपका डिविडेंड आया। आपको अब समझ में आ गया होगा कि why this is called master question. फिर उसके बाद एक ट्वेल्व को, वन ट्वेल्व को सब्सिडरी ने सेल किए goods costing rupees two lakh at two fifty, subsidiary ने सेल किए और ये गुड्स जो है 40% ऑफ द गुड्स अभी भी अनसोल्ड है, मतलब होल्डिंग के पास रखे होंगे, तो इसका मतलब अनरियलाइज प्रॉफिट निकलेगा। तो 50,000 कुल मिला के प्रॉफिट है, उसका 40% अगर अनसोल्ड है तो 50 का 40% हुआ 20,000। 20,000 का प्रॉफिट किसने कमाया, सब्सिडरी ने। बेसिक सा गोल्डन रूल है, जिसने प्रॉफिट कमाया उसके प्रॉफिट से हटाओ, तो सब्सिडी ने कमाया, सब्सिडी के प्रॉफिट से हटाओ, सब्सिडी के प्रॉफिट आपको ये वाले दिख रहे हैं, सब्सिडी के प्रॉफिट आपके ड्यूरिंग द ईयर के 12 लाख ये दिख रहे हैं। तो आप देखो, आप 20,000 हटाओगे, ये देखो अनरियलाइज प्रॉफिट एलिमिनेशन 20,000, और इसका दूसरा इफेक्ट 20,000 का आपका हटेगा स्टॉक से, आपका दूसरा इफेक्ट आपका स्टॉक से हटेगा, तो स्टॉक में जब जाओगे तो 20,000 आपका इन्वेंट्री से आपका यहां पर आपका हट जाएगा। आया मेरे बात समझ में कुछ कि नहीं? बोलो बेटा, समझ में आया कि नहीं आया? और इसका इंपैक्ट आपके डेफर्ड टैक्स पर भी पड़ेगा, क्योंकि आप अपना स्टॉक की वैल्यू कम कर रहे हो आज, आज आप अपने स्टॉक की वैल्यू कम कर रहे हो, तो स्टॉक की वैल्यू अगर आप कम कर रहे हो तो, अ, उसका टैक्स बेस तो बना रहेगा, तो उसका 20,000 के ऊपर आपका डेफर्ड टैक्स का असेट का इफेक्ट बनेगा। बट ये जो इफेक्ट है ये पोस्ट है, क्योंकि आपने ध्यान से देखिए, आपने चेंजेस कॉलम में आपने 20 हटाए, मतलब ये पोस्ट एक्विजिशन पीरियड में आपके असेट की वैल्यू गिरी हुई है, ठीक है। तो मैं प्री पोस्ट प्री पोस्ट इसलिए खेल रहा हूं क्योंकि जो जो पोस्ट वाले हैं, डेप्रीसिएशन पोस्ट और स्टॉक वाला पोस्ट, जो जो पोस्ट वाले डीटीएल और डीटीए है वो आपके अल्टीमेट डीटीए कितना अफेक्ट हो रहा है, 7875 माइनस 6000, मतलब नेट डीटीएल आपका 1875 का क्रिएट हो रहा है, जो कि वो डीटीएल आपका यहां पर रिवर्सल होता हुआ दिख रहा है 1875। बाकी आपके जितने भी प्री प्री का प्री प्री वाले थे जो बच गए येलो पोर्शन को छोड़कर, उसका इफेक्ट आ रहा है आपका 46875। आपने डेट ऑफ एक्विजिशन पर डीटी क्या बनाया, ये वाला डीटीए बनाया, डीटीए बनाया, और यहां पर आपका ये क्रिएट हो गया 46,875। गाइस अंडरस्टूड और नॉट? बोलो जी, क्लियर हुआ कि नहीं? तो ये इफेक्ट हमारा यहां पर आया।
तो डीटीए बढ़ने से नेट असेट्स बढ़ती है, इसलिए हमने ऐड किया। और ये जो था आपका, ये आपका डीटीएल, ये आपका डीटीएल था, इसीलिए डीटीएल था, ये ये डीटीएल था, तो डीटीएल आपका चला गया इस वाले कॉलम में। तो इस क्वेश्चन में क्योंकि डेफर्ड टैक्स का भी इफेक्ट आ रहा है, डेफर्ड टैक्स डीटी का इफेक्ट आ रहा है, इसीलिए मास्टर क्वेश्चन है। After DOA, parent has announced share based payment award for the employees of subsidiary to replace the original awards. ये वही ईसॉप वाले, तो देखो ओरिजिनल अवार्ड आपके 12 लाख के, रिप्लेस अवार्ड आपके 15 लाख के, तो 15 लाख के आपको दो हिस्से करने पड़ेंगे। इसका मैंने वर्किंग नोट बनाया हुआ है। देखिए 15 लाख आपका है, 15 लाख के दो हिस्से करने पड़ेंगे, प्री कॉम्बिनेशन और पोस्ट कॉम्बिनेशन। प्री कॉम्बिनेशन निकालने के लिए आप ओल्ड अवार्ड देखते हो, ओल्ड अवार्ड आपके 12 लाख के हैं, तो 12 लाख, 12 लाख मल्टीप्लाई बाय 2, क्योंकि वेस्टिंग पीरियड ऑलरेडी लैप्स हो गया, और whichever is higher divide by 5, तो आप 12 लाख, 12 लाख इंटू 2 डिवाइड बाय 5, ये आपका 480 हो जाएगा। तो 480, 480, 480 आपके प्री कॉम्बिनेशन पीरियड हो गया, ये आपका पार्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। 480 आपका पार्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट हो जाएगा, आपके इन्वेस्टमेंट में चला जाएगा, आपका पीसी का हो जाएगा। तो ये क्या बोल रहा है कि इसकी एंट्री अभी तक पेरेंट कंपनी ने नहीं की। इसका मतलब पेरेंट कंपनी की बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जो इन्वेस्टमेंट दिख रहे हैं 52 लाख में, अभी उसके अलावा वो 480 के इन्वेस्टमेंट बढ़ जाएंगे। मतलब कुल मिला के जो इन्वेस्टमेंट्स हो जाएंगे, कुल मिला के जो इन्वेस्टमेंट्स हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे, वो हो जाएंगे 56,80,000 के, 56,80,000 के। मतलब ऑब्वियसली 52 लाख तो पहले से ही दिख रहा है ना, 52 लाख पहले से दिख रहा है, और 480 का आपने प्री कॉम्बिनेशन पीरियड अभी आपने डाला, प्री कॉम्बिनेशन पीरियड कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, प्री कॉम्बिनेशन पीरियड अपन ने अभी डाला ना 480 का, ये वाला, तो वो होके अब आपके इन्वेस्टमेंट्स हो जाएंगे 56,80,000 के। गाइस अंडरस्टूड और नॉट? ठीक है, 56,80,000 के हो जाएंगे। थोड़ा सा करेक्शन है यहाँ पर, 52 लाख है प्लस 480 हो गया। तो इसमें क्वेश्चन में <clears throat> और क्या आ गया, इस क्वेश्चन में आपका आ, क्या हो गया, ईसॉप भी आ गया। उसके बाद, उसके बाद आपका रेट ऑफ टैक्स आ गया 30%, वो तो डीटीए का इफेक्ट हो गया। Acquisition of 80% was as under, अरे भाई साहब इसमें आपकी स्टेप एक्विजिशन आ गई, स्टेप एक्विजिशन आ गई, मतलब इस क्वेश्चन में आपका स्टेप एक्विजिशन भी आ रहा है। स्टेप एक्विजिशन अगर आ रहा है तो स्टेप एक्विजिशन आपने फर्स्ट टाइम जब एक्वायर किया था 30% तो 10 लाख रुपीस में एक्वायर किए थे, फिर आपने एक्वायर किया था 50% तो 42 लाख में एक्वायर किए थे। ओ माय गॉड, 42 लाख में एक्वायर किए थे, ठीक है। तो आप अपने प्रीवियस इन्वेस्टमेंट को फेयर वैल्यू करोगे, ठीक है, ठीक है, आप अपने प्रीवियस इन्वेस्टमेंट को, आप अपने प्रीवियस इन्वेस्टमेंट को फेयर वैल्यू करोगे। फेयर वैल्यू करने के लिए क्या करोगे, फेयर वैल्यू की या तो कोई ना कोई वैल्यू दी हुई या तो देखेंगे क्या होगा। NCI to be measured initially at fair value, हम एनसीआई भी फेयर वैल्यू का निकाल लेंगे, don't worry. Goodwill if any shall be impaired by 25%। Oh my god, इसने गुडविल का भी इंपेयरमेंट करवा लिया, इसने गुडविल का भी इंपेयरमेंट करवा लिया। एंड यही रीजन है कि मैं आपको बोल रहा था कि ये भाई देखो इतने सारे रीजन है कि इसकी ये मास्टर क्वेश्चन क्यों है। और गुडविल को इंपेयरमेंट करवा रहे हैं, तो इंपेयरमेंट करते हुए मैंने आपको बोला था कि गुडविल आपको देखना है कि फुल गुडविल मेथड है कि पार्शियल गुडविल मेथड है। यहां पर फुल गुडविल मेथड है क्योंकि आपने एनसीआई को निकाला है फेयर वैल्यू पर, तो गुडविल का जो भी वैल्यूएशन आएगा, लॉस आएगा इंपेयरमेंट का, वो एनसीआई और होल्डिंग के कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस में अपोर्शन होगा। ये लास्ट पॉइंट एक बहुत इंपॉर्टेंट बचा है, बोनस भी आ रहा है, बोनस ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लास्ट पॉइंट बचा है बिफोर 1724, मतलब pre existing relationships, parent filed a law suit against subsidiary for a claim of 12 lakh. Parent ने सब्सिडरी के अगेंस्ट 12 लाख का क्लेम फाइल किया था। पेरेंट ने क्लेम की, पेरेंट बोल रहा था मुझे चाहिए तुझसे, मुझे तुझसे पैसे चाहिए। आगे चल के S limited had already made a provision in the balance sheet. S limited ने उसका प्रोविजन 7 लाख रुपीस का बना के रखा है। देखिए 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 बैलेंस शीट में कोई प्रोविजन है क्या? हाँ, करंट लायबिलिटी में शामिल होगा, 25 लाख की करंट लायबिलिटी में शामिल होगा, ठीक है ना। On DOA the fair value of the claim is 10 lakh. आज भी हम जब ये सेटलमेंट कर रहे हैं, सेटलमेंट मतलब आज पेरेंट बोल रहा है मैं तो तेरे को टेक ओवर कर रहा हूं, जब मैं तेरे को टेक ओवर कर रहा हूं, जब मैं तेरे को टेक ओवर कर रहा हूं तो अब ठीक है ना, आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कर लेते हैं, मैंने तेरे ऊपर 12 लाख का क्लेम किया था, तू मुझे 10 लाख रुपीस दे दे। फिर सब्सिडरी बोल रहा है कि देखो भाई मैं आपको 10 लाख रुपीस दूं और आप तो मेरा बिजनेस टेक ओवर करके ले जा रहे हो, तो आप भी मुझे पीसी दोगे तो नेट करके दे दो, नेट कर, काट दो। मैंने बोला हाँ यार ये भी बात सही है। तो देखो क्या लिखा है कि entire consideration paid by H on 1/7/24 was net settled after adjusting above claim. भाई साहब इस कारण, इस कारण से बहुत बड़ा चेंज हो गया। इसका मतलब जो ये हमने 42 लाख रुपीस, ये जो 42 लाख रुपीस है ये नेट, ये नेट पीसी है। और मैंने आपको बोला था कि प्री एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप के अंदर आपको पीसी को ग्रॉस पे ही दिखाना होता है, पीसी के अंदर आप प्री एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप का फंडा नहीं करते हो। तो होल्डिंग ने क्या बोला कि मैं तेरे को नेट नेट 42 लाख रुपीस दे देता हूं, जबकि क्योंकि मैं 10 लाख रुपीस तेरे से मुझे मिलने चाहिए कॉम्पनसेशन रिसीवेबल, तो होल्डिंग 10 लाख रुपीस की अलग से एंट्री करेगा कॉम्पनसेशन रिसीवेबल अकाउंट डेबिट, और, अ, पीसी उसका हो जाएगा कहीं ना कहीं यहां पर पीसी हो जाएगा 52 लाख रुपीस। आया समझ में कि नहीं? तो पीसी हमने एक्चुअली जो 50% के लिए देना चाहिए वो कितना होना चाहिए, 52 लाख रुपीस, और 10 लाख रुपीस की कॉम्पनसेशन रिसीवेबल की एंट्री अलग से बुक होगी, उसकी एंट्री होगी compensation receivable account debit to gain, और गेन चला जाएगा होल्डिंग के पी एंड एल में, गेन चला जाएगा होल्डिंग के कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस में। ये, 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 एक सेकंड, एक सेकंड, ये देखो law suit settlement 10 lakh rupees, 10 lakh rupees उसके होल्डिंग के कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस में चला जाएगा। इस क्वेश्चन में मतलब एक प्री एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप, इस क्वेश्चन में प्री एग्जिस्टिंग रिलेशंस, रिलेशंस भी आ गया। अब स्टेप एक्विजिशन पे वापस चलते हैं। स्टेप एक्विजिशन में आपको प्रीवियस इन्वेस्टमेंट की फेयर वैल्यू करनी होती है बेस्ड ऑन न्यू इन्वेस्टमेंट, क्योंकि होल्डिंग कंपनी के पर शेयर वैल्यू नहीं दिया हुआ है। तो आपका न्यू इन्वेस्टमेंट कितना था, 50%, not 42, it was 52, it was 52। तो देखो आपने प्री, अ, कैसे किया था, ये एंट्री भी अपन ने करवा दी। फिर आपका ओवरऑल कंसिडरेशन 52 लाख हो गया, पीसी फॉर द 50% एक्विजिशन। अब आप स्टेप एक्विजिशन में 52 लाख अगर 50% का था तो 30% का कितना होना चाहिए, 31 लाख 20,000। मतलब आपका प्रीवियस इन्वेस्टमेंट का जो फेयर वैल्यू लेना चाहिए आपको वो 31 लाख 20,000 लेना चाहिए, जबकि उसकी कैरिंग अमाउंट आपकी 10 लाख है, तो इसका मतलब आपको एडिशनल गेन हो गया 21 लाख 20,000 का, जो कि चला जाएगा होल्डिंग के पी एंड एल में। ध्यान से देखिए, होल्डिंग के पी एंड एल में 21 लाख 20,000 चला जाएगा। अब जब आप कॉस्ट ऑफ कंट्रोल बनाओगे तो कॉस्ट ऑफ कंट्रोल में आपके टोटल इन्वेस्टमेंट्स एक तो 3120 ये दिखेंगे, 3120 ये दिखेंगे, और 3120 के अलावा आपका 52 लाख का प्रीवियस जो अभी आपने करंट इन्वेस्टमेंट परचेज किया था 52 लाख वो दिखेगा, प्लस जो प्री कॉम्बिनेशन पीरियड का आपका 480 था वो दिखेगा, मतलब 56, मतलब आपका दिखेगा 5680। तो इसमें क्या क्या आ गया इन्वेस्टमेंट में? अभी हमने 52 लाख में इन्वेस्टमेंट खरीदे gross PC, 3120 is the fair value of old PC, ठीक है, और four lakh sixty eighty thousand is the pre combination period का एक्सपेंस जो कि पीसी का पार्ट है। कुल मिला के आपका पीसी हो गया 88 लाख, पीसी हो गया 88 लाख। अब एनसीआई भी हमें फेयर वैल्यू के हिसाब से निकालना है। एनसीआई कितना है, 20%। तो आज हमने जब इन्वेस्टमेंट खरीदा था तो कितने का खरीदा था, 52 लाख रुपीस का ग्रॉस पीसी, तो एनसीआई इसका ही 20% प्रोपोर्शनेटली आएगा, मतलब 52 लाख डिवाइड बाय 50 इंटू 20, तो एनसीआई आएगा 20 लाख 80,000। तो जब तुम एनसीआई के कैलकुलेशन करोगे तो वो आ जाएगा 20 लाख 80,000, जो कि एक्चुअली में, जो कि एक्चुअली में तुम्हारा इस तरीके से आ रहा है, 52 डिवाइड बाय 50% इंटू 20%, तो तुम्हारा ये एनसीआई भी आ जाएगा। गाइस अंडरस्टूड और नॉट? ये तुम्हारा एनसीआई आ जाएगा। इसी के साथ हमने ये सारे एडजस्टमेंट्स अभी डिस्कस किए। लास्ट एडजस्टमेंट बजाय आपका bonus, bonus, bonus issue by subsidiary one is to two, entry not yet pass. अगर एंट्री पास नहीं किए तो इसका मतलब सब्सिडरी कंपनी का जो इक्विटी शेयर कैपिटल है, जो इक्विटी शेयर कैपिटल है वो विदाउट बोनस है, वन इज टू टू है, मतलब 15 लाख रुपीस का बोनस जाएगा। और बोनस के मैं आपको एक केस में बात बता दूं कि बोनस हमेशा प्री एक्विजिशन प्रॉफिट से दिया जाता है, अगर pre acquisition profit sufficiently available है तो। अगर आप वो जो बड़ा वाला स्टेटमेंट है उसमें देखोगे तो प्री एक्विजिशन प्रॉफिट्स आपके पास डेफिनेटली 15 लाख रुपीस रखे थे, तो बोनस उसी में से जाएगा। इससे होगा क्या, इससे आपका एक तो बोनस आपके पी एंड एल से माइनस हो जाएगा, उससे आपका इक्विटी कैपिटल बढ़ जाएगा। तो जो इक्विटी कैपिटल मैंने यहां पर 30 लाख विदाउट बोनस लिखा था उसमें आपका इक्विटी कैपिटल 15 लाख बढ़ जाएगा। अल्टीमेटली बोनस का इफेक्ट जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं आपने बोनस की एंट्री पास नहीं की थी, तो अल्टीमेटली आप बोनस को अब बोनस की एंट्री पास नहीं की थी, तो बोनस की एंट्री होती है reserve and surplus debit to equity, तो इक्विटी बढ़ जाएगा तो आपका नेट असेट, इक्विटी बढ़ेगा तो आपका नेट असेट बढ़ जाएगा अल्टीमेटली। पर उस साइड से आपका प्रॉफिट एंड लॉस गिरना चाहिए, तो हमने प्रॉफिट एंड लॉस को गिरा दिया, ठीक है। तो प्रॉफिट एंड लॉस को गिराया इसीलिए माइनस, और इक्विटी को बढ़ाया इसलिए प्लस। तो ये पहला वाला इक्विटी और दूसरा वाला पी एंड एल का इफेक्ट, अल्टीमेटली इफेक्ट आपका जीरो हो गया। बस एक बात याद रखनी है, बोनस हमेशा प्री एक्विजिशन प्रॉफिट से दिया जाता है अगर pre acquisition profit sufficient available हो तो। तो इस तरीके से आपने अपना पूरा एडजस्टमेंट किया। अब आप जब इस बैलेंस को करोगे, यहां पर टाइम एडजस्टमेंट करने के बाद आपने लॉस भी माइनस कर, कर दिया, ये सारे एडजस्टमेंट्स आपने कर दिए, ठीक है। और हाँ ये क्या है, elimination of law suit. Sir ये सेवन लाख रुपीस का लॉ सूट क्या है? हाँ आपको याद है प्री एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप के अंदर दिखाया था, दिखाया गया था कि सब्सिडरी कंपनी ने उसका प्रोविजन बना के रखा है सेवन लाख रुपीस का। बेटा सेवन लाख रुपीस का प्रोविजन बना के रखा है तो वो उसकी लाइबिलिटी में शामिल होगा, लाइबिलिटी में शामिल होगा मतलब नेट एसेट में शामिल होगा। पर अब तो वो प्रोविजन हमारे किसी काम का नहीं है, हम तो टेक ओवर नहीं करेंगे, वो वाली चीज नहीं करेंगे ना, अब तो हम सेटलमेंट कर रहे हैं ना बेटा। तो जब हमने कंप्लीट सेटलमेंट कर लिया तो उसकी वो लाइबिलिटी मैं टेक ओवर नहीं करके लाऊंगा। जब मैं उसकी वो लाइबिलिटी टेक ओवर नहीं करके लाऊंगा तो करंट लाइबिलिटी में वो जो सेवन लाख रुपीस शामिल है मैं उसको हटाऊंगा। तो करंट लाइबिलिटी में से मतलब मैं लाइबिलिटी वो सेवन लाख रुपीस वाली लाइबिलिटी टेक ओवर नहीं करूंगा तो मेरा नेट असेट्स बढ़ जाएगा उतने से। तो इसीलिए मैंने ये सेवन लाख को ऐड कर दिया। इस हिसाब से मेरा अल्टीमेट आप बोलोगे तो मेरा अल्टीमेट यहां पर नेट असेट्स का वैल्यू आ गया 5387,625, 100% नेट असेट्स फेयर वैल्यू, जिसको मैं कॉस्ट ऑफ कंट्रोल की वर्किंग में रखूंगा और मेरा गुडविल आ जाएगा। गुडविल आया मेरा 5492 और उस गुडविल का 25% मैंने अमोटाइज किया, मतलब अमोटाइज गलत है, मैंने वर्ड यूज किया है, इंपेयर किया, इंपेयर किया और वो आया 1373। क्योंकि हमने एनसीआई फेयर वैल्यू के हिसाब से निकाला था तो इंपेयरमेंट का भी लॉस का भी दो हिस्से होंगे, होल्डिंग का 80%, एनसीआई का 20%। तो होल्डिंग वाला चला जाएगा उसके पी एंड एल में 1098,475, 1098,475 और पी एंड एल एनसीआई में चला चला जाएगा 274,619, 274,619। और जो change column post acquisition period का जो हमारा आंसर आया, वो पोस्ट एक्विजिशन पीरियड का हमारा आंसर जो आया वो ये आंसर आया। उसके हिस्से होल्डिंग को पोस्ट एक्विजिशन पीरियड का हिस्सा मिलेगा और एनसीआई को मिलेगा, दोनों की वर्किंग में जाएगा। 845,900, तो होल्डिंग को मिल रहा है 845,900 और सब्सिडरी को मिल रहा है, सब्सिडी को कितना मिल रहा है 211,475, तो 211,475। इससे आपका एनसीआई भी कंप्लीटली आ गया, ठीक है, एनसीआई भी कंप्लीटली आ गया। आया मेरी बात समझ में कि नहीं? इसके बाद, इसके बाद जो पोस्ट कॉम्बिनेशन पीरियड था आपका, जो ये पोस्ट कॉम्बिनेशन पीरियड था, ये पोस्ट कॉम्बिनेशन पीरियड का एक्सपेंस कितना था? 10,20,000। पोस्ट कॉम्बिनेशन पीरियड का एक्सपेंस कितना था? 10,20,000। और हमने ये कब, हमारी डेट ऑफ एक्विजिशन कितनी थी? फर्स्ट जुलाई की हमारी डेट ऑफ एक्विजिशन थी, जबकि हमारी बैलेंस शीट बन रही है थर्टी फर्स्ट मार्च की, तो नाइन मंथ्स का एक्सपेंस भी तो बुक होगा। मैंने आपको बोला था पोस्ट एक्विजिशन पीरियड का एक्सपेंस बुक होता है, तो ten twenty is a is a basically expense for the three years, है ना, एक्सपेंस फॉर द थ्री इयर्स, तो उसमें से नाइन मंथ्स का एक्सपेंस होगा आपका टू लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड, तो वो एक्सपेंस हमारा बुक होगा। तो एक्सपेंस टू फिफ्टी फाइव बुक होके आपका होल्डिंग के उसमें चला जाएगा 255। आया समझ में कि नहीं? 255। और इसके अलावा बाकी हम 255 का एस, आ, आ, इसके अलावा हम एसबीपी रिजर्व बनाएंगे। तो आप एसबीपी रिजर्व कैसे बनाओगे? आइए, आप एसबीपी रिजर्व कैसे बनाओगे? मतलब आपने क्या किया, आपने 480 बुक किया और आपने 255 बुक किया। 480 आपने पीसी में जोड़ दिया और 255 आपने अलग से एक्सपेंस बुक किया। तो आपने इसकी एंट्री कहीं ना कहीं क्या की होगी, आपने 480 इन्वेस्टमेंट में जोड़ दिया, आपने 255 पी एंड एल में बुक किया, तो बाकी का 2 एसबीपी रिजर्व भी तो आपको इसका क्रेडिट इफेक्ट देना पड़ेगा, 480 प्लस 255, मतलब 735। तो 735 आपका एसबीपी रिजर्व, 735 आपका एसबीपी रिजर्व होल्डिंग के कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस में अलग से दिखेगा 735। तो आपका होल्डिंग का consolidated reserve and surplus other equity का बैलेंस आ जाएगा 74 27 425। आई होप आपको समझ में आ गया कि नहीं, समझ में आया कि नहीं। तो ये सारे एडजस्टमेंट्स मैंने आपको करवाए और इसी के साथ आपका ये कंसोलिडेशन का मास्टर लेवल प्रॉब्लम हो गया। बैलेंस शीट में कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्या? ये हमने निकाल रखा, ये हमने निकाल रखा। यहां से हमने डिबेंचर हमने नेट कर दिए थे तो 36 लाख लिख दिए, डिबेंचर हमारे 12 लाख के चले गए। इसके अलावा कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी, काउंट लाइबिलिटी नहीं है वो कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी है। कॉन्टिंजेंट, कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी हमने जो रिकॉर्ड की थी 5 लाख की वो आ गई। और आपका फेयर वैल्यू गेन आ गया, डेप्रिसिएशन का सेविंग आ गया, गुडविल आपका राइट ऑफ होने के बाद बाकी का बचा हुआ आ गया, डेफर्ड टैक्स एसेट लाइबिलिटी का नेट नेट इफेक्ट आ गया, इन्वेंट्री, इन्वेंट्री आपने पहले तो वैल्यू कम की थी और यहां पर आपने स्टॉक रिजर्व भी कम किया था और इंडेमनिफिकेशन असेट भी आपको जोड़नी थी तो ये आपका जुड़ गया। तो बेटा इतना सारा इंपैक्ट आपके एक क्वेश्चन में मैंने दिया है with the help of all these adjustments. I believe कि ऐसा क्वेश्चन अभी तक आप लोगों ने कभी नहीं देखा होगा। अगर आप मेरे रेगुलर बैच के, लास्ट रेगुलर बैच के स्टूडेंट हैं तो आपने तो देखा होगा, पर जितने बच्चों ने, मैं चैलेंज से बोल सकता हूं, जितने बच्चों ने कहीं और से क्लासेस ली हैं, कितनी भी अच्छी क्लासेस ले ली हो, इस टाइप का क्वेश्चन आपको नहीं करवाया गया होगा। So this was a master problem जिसके अंदर मैंने सारे एडजस्टमेंट डाल दिए, वो आपको कवर हो गए हैं। तो guys this was your consolidation. Consolidation में बाकी के बचे हुए क्वेश्चंस भी आप एक बार देख लीजिएगा। बाकी के जो बचे हुए क्वेश्चंस आपको मैंने मास्टर प्रॉब्लम दिए है, एलडीआर दिया है, ज्यादा क्वेश्चंस नहीं है, आप आराम से कर लीजिएगा। बड़ी बड़ी चीजें मैंने बड़े बड़े क्वेश्चंस के थ्रू भी करवाई हैं, तो अभी जो चीजें बच गई हैं वो आपको खुद करनी चाहिए। अगर आप ढंग से दो घंटा भी दोगे क्वेश्चंस के लिए तो आपका पूरा बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन खत्म हो जाएगा। ज्वाइंट वेंचर एसोसिएट बचा हुआ है, वो मैं आपको आ, दूसरे लेक्चर में आपको करवाऊंगा। इसके अलावा 110 का थ्योरी मैं आपको जरूर कहूंगा कि 110 का थ्योरी हो सके तो प्लीज एक बार ओवरव्यू करके जाना। और अगर थ्योरी को देखने का टाइम नहीं मिल रहा या सब समझ में नहीं आ रहा कि थ्योरी कैसे देखें, तो 110 के कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख के जाना, मस्ट डू क्वेश्चंस देख के जाना जो मैंने भी दिए हुए हैं। मैं, मैंने कहा दिए हुए हैं मैं आपको दिखा देता हूं, मैंने कहा दिए हुए हैं मैं आपको दिखा देता हूं। मैंने मस्ट डू क्वेश्चंस की लिस्ट में मस्ट डू क्वेश्चंस की लिस्ट में मैंने दिया हुआ है वन वन जीरो की थ्योरी, सॉरी इसमें हाँ ये रहा one one zero consolidated one thirty five number. तो वन वन जीरो की थ्योरी आप एटलीस्ट ये क्वेश्चंस थ्योरी क्वेश्चंस करके जाना। गाइस इसी के साथ हमारा आज का बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन का चैप्टर होता है खत्म। और यही बोलना चाहूंगा कि भाई बहुत सारा मेहनत किया मैंने आपके ऊपर आज, आप इसको अच्छे से, अगर आपने अभी तक मेरे साथ लेक्चर देखा है तो लेक्चर को जरूर मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा, अप्रिशिएट जरूर करिएगा, और अगर आपको इसमें कोई कमी पेशी लगी हो तो जरूर वो भी बता सकते हो, फीडबैक जरूर बताइएगा। ये लेक्चर अगर आप बाद में देख रहे हैं, रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं, तो मुझे जरूर बताइएगा कि आपको लेक्चर ओवरऑल कैसा लगा, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिल सके, मेरे को भी बूस्टिंग हो सके। और सुबह से यहाँ पर मुझे बहुत दर्द है, माउथ अल्सर्स हैं एक्चुअली, कल रात को हो गए थे और सुबह मैंने इसलिए लेक्चर थोड़ा सा पोस्टपोन किया। अब मैं समझ सकता हूँ कि मेरे मुंह की क्या बैंड बज चुकी है, बट मुझे एक चीज़ का बहुत अच्छा लग रहा है कि मैंने पूरा लेक्चर आपको, पूरा बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन आपको बहुत ही तरीके से आपको करके दिया है। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। Guys thank you so much, bye bye. लगभग लगभग हमने तीन से साढ़े तीन घंटे के अंदर, अगर ब्रेक्स भी बीच में से हटा दें तो तीन सवा तीन घंटे के अंदर हमने पूरा बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन दे मारा, खत्म कर दिया। Thanks a lot guys, thank you so much. अगर आपको कुछ और पूछना है तो बताइए, नहीं तो हालत तो वैसे ही मेरी मुंह की खराब चल रही है अब बस। सो, इसी के साथ लेक्चर को मैं ओवर करना चाहूंगा। आप मुझे अपना ज़रूर फीडबैक दीजिएगा कि लेक्चर कैसा लगा, और मिलते हैं अगले मैराथन सेशन में। अगला मैराथन सेशन मैंने ज्वाइंट वेंचर एसोसिएट का रखा हुआ था आज ही के दिन शाम को, उसका मैं अपडेट आपको थोड़ी देर में दे दूंगा, बिकॉज थोड़ा सा अल्सर के चक्कर में हालत खराब है। ठीक है, चलिए guys, thank you so much, thank you so much guys, bye bye.